हेलो फ्रेंट्स मैं मुक्तार अंसारी आपका सौध करता हूँ हमारे आज के इस न्यू वीडियो में पिछले वीडियो में बहुत से स्टूडेंट ने हमें रिक्वेस्ट किया था कि हमें AutoCAD में 3D ताजमेहल का प्रोजेक्ट का टुटोरियल चाहिए तो आपकी रिक्वेस् सकते हो कि यहाँ पर हमारा complete ताजमेहल बना हुआ है यह AutoCAD 3D में हमने बनाया है और यहाँ पर आप चारो तरफ से इसे देख सकते हो कि यह बिलकुल realistic ताजमेहल की तरह नजर आ रहा है बहुत ही खुबसूरत यहाँ पर हमारा ताजमेहल बना है इसमें हमने advanced technique, advanced texturing और advanced rendering क use किया है तो इस tutorial में आपको बहुत सारी चीज़े सिखने को मिलेंगी बहुत से students समझते हैं कि AutoCAD में हम advanced 3D नहीं कर सकते मगर ऐसा नहीं है अगर आपको AutoCAD 2D 3D अच्छे से आता है तो बहुत सारी advanced चीज़े आप AutoCAD में बना सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हम हमें यहाँ पर ताज महल बिल्कुल रियल नजर आ रहा है तो अगर आप इस tutorial को पूरा देखते हो तो आप भी same project अपने computer में बना सकते हो तो इस project को बनाने से पहले मैं आपको recommend करूंगा कि आपको AutoCAD 2D and 3D basic आना चाहिए अगर आपको नहीं आता है तो आप हमारे चैनल पर जा सकते हो जिसमें बहुत सारे basic 2D, 3D के वीडियो हैं आप उन्हें पहले देख लिजिए उसके बाद आप इस project को easily बना सकते हो इस पूरे project में हमने बहुत सारे advanced method और advanced techniques का use किया है तो इस tutorial का अगर आप complete देखते हो तो आपको बहुत सारी चीज़े यहाँ पर सीखने को मिलेंगी अगर आपको इस project को complete बनाना है तो इस project के files मैंने यहाँ पर description में upload कर दिये हैं आप वहाँ से जाकर उसे download कर सकते हो या फिर यह सारा project हमारे CAD एप में available है जिसे आप Google Play Store से download कर सकते हो उसमें बहुत से complete courses भी available है तो वहाँ पर आप complete courses भी देख सकते हो और इन projects क files भी download कर सकते हो तो चलिए इस video को start करते हैं तो यहाँ पर मैंने AutoCAD को open कर लिया है यहाँ पर सबसे पहले हमें workspace को change करना होगा क्योंकि हम इसमें 3D work करने वाले हैं तो workspace हम यहाँ से change कर सकते हैं यहाँ पर click करना है आपको और 3D modeling में चले आना है तो यहाँ पर हमारा 3D modeling open ह हो गया है अब कुछ settings कर सकते हैं जैसे के यहाँ पर जो हमारा toggle keys है इसमें से हमें क्या करना है grids को रहने देना है ortho mode हम on off कर दे रहेंगे ortho mode को f8 shortcut है f8 से यह on भी होगा f8 से off भी होगा आप click करके भी on off कर सकते हैं तो f8 में shortcut बता देता हूँ क्यूंकि बार बार हमें इस snap tracking इसको भी on कर लीजिए यहाँ पर object snap f3 से on off होता है और इसके अंदर आपको arrow पे click करना है और इन सभी button को on कर देना है ठीक है click करके इन सारे buttons को आपको on कर देना है यहाँ पर कुछ buttons on होते हैं default में हमें सारे buttons यहाँ पर जरूरत है तो हम इसे on कर देंगे और भी कुछ च देंगे जैसे कि यहाँ पर आपको dynamic UCS लगेगा तो इन सब का इस्तमाल क्यों होगा मैं वक्त आने पर आपको बता दूंगा dynamic UCS यह arrow आपको नजर आ रहा है आपने अगर पिछले videos 3D के देखे होंगे तो आपको पता होगा 3D object snap 3D के लिए भी अलग से object snap आता है इसे भी य वीडियो में किया हुआ है यह भी आपको पता होगा और उसके बाद line weight line weight को भी मैं on रखने वाला हूं ताके हमें line की thickness यहाँ पर अगर हम बढ़ाते हैं तो हमें नजर आए तो line weight भी हम यहाँ पर on करेंगे dynamic input भी on रखते हैं और बाकि कोई चीज की जरुरत नहीं है तो इ बढ़ा कर लेंगे right click options या फिर op direct type कीजिए यहाँ से याद रखिए कि dynamic input को भी आपको on रखना है इससे क्या होगा आप display में type कर सकोगे आसानी से कोई भी shortcut यहाँ पर type होगा command line की हमें कोई जरुरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी तो op enter options और यहाँ पर जाएंगे हम selection में selection में यहाँ पर pick box को यहाँ पर थोड़ा सा increase कर देंगे display में जाएंगे display में यहाँ पर cross hair की size को भी मैं कर देता हूँ 20 okay तो हमारी cursor और pick box दोनों भी यहाँ पर बड़ी हो गई है तो 3D में छोटा बड़ा करना पड़ता है हम बाद में अगर छोटा हमें करने की जरुरत पड़ती है तो हम उसे भी कर देंगे तो cursor फिलाल मैंने यहाँ पर बड़ा कर लिया है unit जो हमारे set है un enter mm ही हम रहने देंगे कोई भी changes यहाँ पर नहीं करेंगे बागी की कोई भी changes हम नहीं करने वाले हैं क्योंकि हम जो ताज महल बनाने वाले हैं उसे exact dimension के साथ नहीं बनाने वाले हम proportion का इस्तमाल करेंगे और अपने mind के इसाप से अपने dimensions को हम लोग use करेंगे हमारे पास ताज महल के कोई भी dimension तो है नहीं तो हमें अंदाजे ही इसे बनाना पड़ेगा तो चलिए कुछ images देखते हैं जिसे हमें reference यहाँ पर मिल पाए तो यह जो folder है मैंने इस वीडियो के साथ आपको दे दिया है description से आप इन files को download कर सकते हो ताकि आप अपने computer में इस एक open करता हूँ यह वाली image यह clear image है इसे मैं use कर सकता हूँ reference के लिए इनकी height इनकी width वगेरे देखने के लिए और इनके जो designs है उन्हें हम इसमें easily देख पाएंगे और इसका जो plan है जो base है bottom plan bottom का जो है इसका foundation इसका plan मैंने internet से डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पर हमें foundation औ और ताज महल का जो main building है उसका भी हमें यहाँ पर dimension मिल जाएगा तो यहाँ से हम उसका reference ले सकते तो यह एक image मुझे internet से मिली है तो मैं इसे autocad में import कर लेता हूँ इस image को ताकि हम इसके reference से अपने यहाँ पर bottom जो है इसका base बना पाएं तो यहाँ पर अब हम इस file को import कर लेत इसको मैं drag करूंगा image को और drag करने के बाद directly autocad में आ जाऊंगा और उसको यहाँ पर import कर लूँगा तो windows 11 में alt plus tap से यह drag होता है alt plus tap से इस तरह से autocad में आना होगा उसके बाद यहाँ पर यह import हो जाएगा अब इसको आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद इसका size scale आपको इंटर करने के बाद यहाँ पर orientation यहाँ पर हमें दे देना है horizontal ठीक है तो one scale as it is यह हमारा image जो है यहाँ पर import हो चुगा है second method में बता देता हूँ आपको किस तरह से आप images को import कर सकते हो आपको यहाँ पर जाना है insert में insert में आपको यहाँ पर मिलेगा attach attach पर click करना है जो भी image आपको चाहिए वो आपको select करना है यह सारी images मैंने इस video के साथ provide कर दी है आप download कर सकते हो description से तो यहाँ पर मैं इसके ले लेता हूँ open और okay करना है यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी one scale में यहाँ पर हमारा आ गया है one scale डाला है one click करने के बाद one enter one enter करने के बाद यह देखिए हमारा फिर से आ गया तो यह हमने यह base जो है वो हमने import कर लिया है इसका elevation जो है उसे भी import कर सकते हो आप तो पहले हम लोग को foundation बनाना है तो इसकी help से हम इसकी foundation बना लेते हैं और उसके बाद हम इसका elevation पर काम करेंगे elevation को भी import करेंगे तो इसमे सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसके थ्रू हमें इसका bottom rectangle और यह octagon आपको नजर आ रहे हैं इसे हमें बना लेना है तो इसके लिए मैं एक rectangle लूँगा मगर उससे पहले मैं यह layers में कुछ setting करना चाहूंगा layer properties layer properties में color को मैं थोड़ा red कर दूँगा यहां पर ताकि हमेरे lines जो है वह सारी red आएं बाद में हम वापस इसे white कर देंगे और line weight का मतलब होता है line की thickness को मैं increase करना चाहूंगा ताकि आपको अच्छे से नजर आए यहां पर 0.3 mm का line thickness मैंने कर दिया है color को change कर दिया है और close करेंगे अब यहां पर जो भी हम लोग lines या फिर 2D objects ड्रॉ करेंगे यह red में आपको नजर आएंगी और इसकी thickness हमें शो नहीं हो रही है तो यहां पर आपको क्या करना है line weight को on कर देना है जिसे हमने यहां पर toggle key को show किया था line weight इसको on करना यह on होगा तभी इसकी थिकनेस हमें नजर आएगी देखिए यह on कर दिया मैंने तो अब हमारी line की थिकनेस भी अच्छी खासी नजर आ रही है तो आपको यहां पर नजर आएगी अच्छे से तो अब हमे एक अंदाज एक rectangle बनाते हैं देखिए ओके इस तरह से एक rectangle बना दिया और यहां पर एक octagon भी है तो octagon भी हम लोग बना सकते हैं तो octagon मैं क्या करता हूँ कि octagon बाद में बनाते हैं इसको पहले rectangle को यहांपर side में कर लेता हूँ Select m4 move, click और side में कर लेता है तो यहांपर मैं इस rectangle को use नहीं करूंगा Actually मैं इसे पहले naap लूँगा यहांपर, यहां रहा है 127 mm, तो 127.4 आ रहा है तो 127.5 and 127.4 तो 127.5 का हम rectangle बनाते हैं, REC, exact same dimension का, 127.5, tab, 127.5, ओके, यह exact rectangle हमने बना लिया है, अब यहाँ पर, यह जो side में आपको नजर आ रहा है, octagon, इसे हमें बनाना है, octagon, polygon, polygon की help से हम बना सकते हैं, octagon का मतलब होता है, जिस polygon के sides, 8 sides हों, उसे हम octagon बोलते हैं, तो octagon बनाने के लिए आपको P, O, L, type करना है, polygon, enter, यहाँ पर number of sides डालने, 8, enter, अब center of polygon आपको देना है, यहाँ पर circle का center, अंदाजे, अब यहाँ पर दो options आपको मिलेंगी, इसमें select करना है, circumscribed about circle आपको select करना है, और इस तरह से एक hexagon, octagon, sorry, आपको draw करना है, ओके, now, यह हमें मुझे ठीक लग रहा है, ठीक, यह octagon मैंने draw कर दिया है, अब इससी तरह के 4 octagons है, तो हम लोग एक से ही copy कर लेंगे, तो यह जो draw की है मैंने, इसे मैं select कर लेता हूँ, और co enter, copy है, फिर move ही कर लेंगे, sorry, copy कर लेते हैं, 4 रखने हमें, co enter, select करना है, इसका center हमें नजर आएगा, देखिए, यहाँ पर center नजर आ रहा है, अगर नजर नहीं आ रहा है, तो आपको इसे on करना होगा, यह सारे buttons on करने होगे, object snap के, तभी नजर आएगा, select, co enter, और इसका center ले लेते हैं, यहाँ पर center आ रहा है, अब इसे रख देना है, इसके corner पे, इसके trim कर देंगे हम, tr double enter, tr double enter, in lines को हम trim करेंगे, उसे delete करना पड़ेगा, यह हमने trim कर दिया है, इस line को आप delete कर देते हैं, तो यह हमारा base का 2D shape है, वो हमारा बन चुका है, अब इसे 3D में convert करने के लिए, इसकी height चाहिए, तो height हमें elevation से मिलेगी, तो हम इसके elevation को भी autocad में import कर लेते हैं, तो elevation मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर इस elevation को मैं use करने वाला हूँ, इसमें थोड़ा perspective-ness यहाँ प कर दिया है, ताके आप भी इसका use कर पाएं, मैंने यह सारी files इस वीडियो के साथ description में दे दी हैं, आप वहाँ हज़र download कर सकते हो, तो इसे हम import करेंगे, कैसे import करना है, एक तो drag करके, इस तरह से आप directly आ सकते है, autocad में, और इसे रख सकते हो, यहाँ पर corner पर रख देते हैं और scale 1, enter, इस तरह से आप रख सकते हो, यहाँ पर insert, attach में जाना है, attach में जाने के बाद यहाँ पर ढूनना है आपका जो भी image आपको चाहिए, यहाँ पर मैं image ले लेता हूँ, यह वाली, open, ok, यहाँ पर click करेंगे, scale रख देंगे 1, enter, यह 1 scale के बावजूद यह थोड़ा ब इस image के size में क्या करेंगे, scale करके छोटा करेंगे, कैसे करेंगे, select करना image को, यहाँ पर 2D scale है, scale का use करेंगे, scale पर click करना है, base point आपको पूछेगा, base point दे देना यहाँ पर, base point देने के बाद, एक तो अंदाजे भी कर सकते हैं, अंदाजे भी कर सकते हैं, यहाँ ऐसे reference लेकि यहाँ पर देखे, click कर सकते हैं, अंदाजे, यहाँ पर reference पर click कर किजिए, और enter shortcut, reference पर click, again, base point, second point, और यह आपको यहाँ पर, exactly यहाँ पर रख देना है, यह देखे, हो चुका है हमारा, दोनों images अब equal आ गई है, और मुझे देखना है, यह line जो है, equal होनी चाहिए, यह जो bottom है, यह इसके equal, और यहाँ से जो bottom है, यह हमारे, इसके equal, देखे, जो ताज महल है, मैंने अच्छे से image crop की वे, जिसके वे जिसके इसका bottom और यहाँ elevation का bottom, बिल्कुल सहम है, तो हमें अच्छे से scale यहाँ पर मिल जाएगी, तो इसी image का आप use कीजिए, import करने के लिए, अब इसको हमें height देना है, यह देखे, यहाँ पर height नजर आ रही है, तो हम di for distance measure कर लेते हैं, यहाँ पर height कुछ यहाँ से देख लेते हैं, height है, इसकी 8.6 दिखा रहा है यहाँ पर, तो 8.5 में यहाँ पर ले लेता हूँ, height, bottom की, तो इसे अब हमें 3D में convert करना है, 8.5 units पर, इसे extrude या फिर press pull करना है, तो 3D में convert करने के लिए, हम अभी top view में हैं, फिलाल, तो top view से थे हम 3D में convert नहीं करेंगे इसे, इसे हम पहले isometric view या फिर 3D view में जा सकते हैं, यहाँ से जाएंगे देखिए, यह view cube भी है, corner पे click किजिए, corner पे click करते ही देखिए, यह isometric view आ गया, या फिर आप shift plus middle mouse, shift plus middle mouse से इस तरह से drag कर सकते हो, mouse को, इस तरह से इसे orbit करके देख सकते हो, 3D में easily, ठीक है, तो यहाँ पर आप हमें नजर आ रहा है, तो हम extrude या फिर press pull करके इस से 3D में convert कर सकते हैं, extrude के लिए सभी lines joint चाहिए, तो यह joint नहीं है वैसे, यह joint नहीं है, तो हम extrude नहीं, press pull करेंगे आपर, तो यह देखिए, press pull, इस तरह से, तो press pull करेंगे इसे, इसे हम copy करके रख लेते हैं, बाद में अगर हो सके तो हम इसका use करेंगे, अगर कहीं use होता है, तो हम इसका use कर सकते हैं, side में copy कर लेता हूँ, उसके बाद इसे press pull कर देता हूँ, press pull, 8.5, 8.5, enter, okay, दूसरी images भी देख लेते हैं, यह 8.5 हमारा जो है, आपने तो कर दिया है, मगर यह 3D में अच्छे से नजर आ भी रहा है, यहाँ पर 2D में नजर आ रहा है, views में, यहाँ पर 2D wireframe की जगह, आप conceptual या फिर अलग-अलग चीज़े हैं, यहाँ पर, conceptual, hidden, realistic view, red में नजर आ रहा है, क्योंकि layer red है, shaded view, shaded with edges, and shades of gray, generally मैं यूज करता हूँ, shades of gray का, तो shades of gray यहाँ से भी change कर सकते हो, views में जाके, sorry, यहाँ पर, views के बाजू में यहाँ पर shades of gray, अलग-अलग चीज़ें यहाँ पर भी है, shades with edges, and shades of gray, तो यहाँ पर हमने कर दिया इसे, तो यह हमने 8.5 meter लिया है, तो हम 3D में जाके देख लेते हैं, कि यह हमारा 8.5 सही लग भी रहा है, अगर छोटा लगेगा, तो बाद में हम उसे बड़ा भी कर सकते हैं, वैसे अभी मुझे सही लग रहा है, थोड़ी से height की कमी है, तो ठीक है, यह base हमने ready कर लिया है, अब इसके pillars हम लोग सबसे पहले बनाएंगे, यह जो side के pillars हमें नज़र आ रहे हैं, pillars एक बार ready हो गए, तो हम beach का portion बनाएंगे उसके बाद, तो pillars कैसे बनाना है, मैं यहाँ पर अब top view में आ जाता हूँ, यहाँ से top view कर देते हैं, यह देखें, यहाँ पर हमारा pillar है, इसी view में बनाके हम इसे rotate करके, क्योंकि यह हमें front view में बनाना चाहिए, यह जो pillars है, यह हमें front view में बनाने चाहिए, मगर हम top view में भी बनाते हैं, तो बाद में उसे rotate कर सकते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर बना लेते हैं pillars को, उसके बाद हम यहाँ पर इसे rotate कर देंगे, तो pillars देखें करने के बाद उसे हम बाद में revolve कर सकते हैं तो यहां पर मैं ले लेता हूं यहां पर देखते हैं किस तरह से तो एक line लेता हूं L4 line या फिर polyline भी ले सकते हो ताके connected इसका half जो होगा हम एक line लाइन ड्रॉ करते हैं यहां पर bottom में यहां पर मिड़ का मिड है देखिए इस line का midpoint तो मिड़ पॉइंट से हमें vertical एक line बनानी है तो यह थोड़ा सा tilted है आप देख सकते हो कि यह जो pillar है यह थोड़ा सा tilted है एंगल में यहां पर थोड़ा सा इसको line को हम इसके height तक ड्रॉ करेंगे चलो यहां तक ले लेता हूं अब नीचे का bottom तो सही है हमारा बिल्कुल center में उपर थोड़ा सा हमें यहां पर change करना होगा तो मैं इस line को पहले side में कर लेता हूं copy कर लेता हूं इस line को co enter इस side में copy कर लिया अब यहां पर मैं एक line draw करता हूं यह हमारा pillar का diameter है तो हम इस line को अब move करेंगे select m for move midpoint से move करेंगे और यहां पर रख देंगे top में तो यह हमें upper and lower part मिल चुका है इन दोनों को एक angular line से यहां पर joint कर देंगे तो यह angle है देखिए slope TR double enter यह trim यह trim half portion बनाना है हमें तो यहां से हमने half line ली आप ऐसे भी half line draw कर सकते हूं इस तरह से ले सकते हो या फिर इधर side draw कर सकते हो यहां से यहां तक चलेगा इतना कोई issue नहीं है sorry तो यह हो गया हमारा अब यह जो बना है हमने line से बनाया है अब इसे इसमें कुछ और details add कर देंगे ताके हम revolve के में हमें वो सारी चीज़े मिल सके जैसे कि यहां पर railings है railings है इसमें नजर नहीं आ रहे ठीक से है यहां पर balcony टाइप का कुछ है तो हम उससे भी बना लेते हैं कुछ इस तरह से यहां पर भी बना सकते या फिर आप directly sketch में बना सकते हैं co for copy इसको copy करके मैं रख लूँगा यहां पर कि मैं इस तरह से रख देता हूं तो मैं देख लेता हूं कि मैंने यह side में तो लिया है एक्सेक्ट ओके सही है तो side में हमने इसे कर दिया है अब थोड़ा सा इसे मैं move कर देता हूं side में और ओके यह balcony टाइप का हमने wall यहां पर बना ली है हो सकते हैं थोड़ा wall हम यहां पर line को थोड़ा सा move कर लेंगे इस तरह थोड़ा ट्रिम कर देंगे shift प्रेस करके extend यह balcony के लिए हमारा बन गया है उपर भी बना देंगे इसको select co enter इस c को यहां से copy कर लेंगे यहां पर रख देंगे और एक है यहां पर ओके इसके line में होना चाहिए थोड़ा सा उपर कर देते हैं एम फर मूव उपर की तरफ यह हो गया हमारा टी आर डबल इंटर यह बीच के line stream कर देने है और यहां पर थोड़ा सा lines extend करने एक्स डबल इंटर एक्सटेंड कर दिया यहां पर भी टी आर डबल इंटर इट ओके तो तीन बालकनी यहां पर हमारे रेडी हो गया है एक ही पिलर बनाना है हमें सारे पिलर नहीं बनाने तो एक पिलर हम बनाएंगे हमारा काम हो जाएगा इसमें भी यहां पर कुछ डिजाइन है मैं थोड़ा सा hd आपको दिखा देता हूं image यह देख सकते हैं आप आप इसमें कुछ ज्यादा आपको नजर आएंगे पिलर्स के तो यहां पर भी कुछ उबरा हुआ पोर्शन है तो इसे भी हम बना लेते हैं तो हम क्या करेंगे एक सर्कल ड्रा करेंगे सी एंटर ओके यह जो डिजाइन है यह इस पोजिशन पे है तो हम ट्राइ करेंगे कि उसी पोजिशन पे ड्रा हो यह उपर हमने कर दिया इसको थोड़ा सा मूव कर लेते हैं एम एंटर नीचे ठीक है थोड़ा सा और कर देते हैं नीचे अगये डिलेट है होगे यह हो गया हमारा इसको थोड़ा सा बाहर ले लेते हैं सर्कल को यह हो गया, trim कर सकते हैं, tr double enter, यह trim, यह half portion, इसको copy कर लेते हैं, और उपर की तरफ भी हम इससे रख देते हैं, तो कैसे copy करेंगे, देखिए, select, c o enter, base point देंगे, यहाँ पर base point, यहाँ पर रख देंगे, और यहाँ पर रख देंगे, जिस point को हमने base point लिया, tr double enter, यह portion trim, यहाँ पर भी trim, यह तो already trim है, तो यह ready हो चुका है हमारा pillar, और भी कुछ, इसमें design, ऐसे तो और कुछ नजर नहीं आ रहा, बाकी की चीज़ें हम बाद में बना लेंगे, तो अब revolve करना है, revolve करने से पहले हमें क्या करना होगा, इसे join करना होगा, जो सारे lines हैं, सारे join करना जुरूरी है, यह सारे lines joint रहने चाहिए, तभी यह revolve होगा, याद रखिए, तो इसे join करने के लिए सभी को आपको select करना है, j for join, j enter, तो अब click करके देखिए, सारी lines join हुए भी है या नहीं, यहाँ पर कुछ problem आई है, यह lines और यह lines join नहीं हुए, तो हमें देखना प देखिए, यह join हो चुगा है, join नहीं रहेगा, तो आपका surface में आएगा और आपको problem create करेगे, तो पूरी तरह से joint होना चाहिए, कहीं से भी portion open नहीं होना चाहिए, तो यह हो गया हमारा, अब हम इसे revolve करते, select करेंगे, यहाँ से करेंगे, revolve, axis देदेंगे, यहाँ पर midline, यहाँ से तो यहाँ तो, enter, यह हमारा pillar देखिए, आ गया है, ओके, थोड़ा सा I think balcony का जो railings हैं, हमने थोड़ी बड़ी बना दी, तो मैं control Z करता हूँ यहाँ पर, थोड़ी से छोटी ले ले लेते हैं, select x for explode, x for explode, अलग-अलग करने के लिए, यह अलग-अलग हो गया, explode, इस line को जो है, मुझे थोड़ा नीचे लेना चाहिए, ओके, तो मैं यहाँ पर कुछ distance से इसे move कर देता हूँ, m for move, वहाँ से नीचे, 0.3, okay, tr double enter, यहाँ पर भी same, select m for move, click, नीचे की तरब 0.3, enter, tr double enter, trim, और यहाँ पर भी, select m for move, नीचे 0.3, enter, अब join कर दिजिया, again, select, j enter, थोड़ा proportion हमें सही देखना पड़ेगा, select, revolve, axis, enter, तो यह हमारा pillar जो है, radio हो चुका है, देख सकते हो, actually, vertical होना चाहिए था, हमने top view से काम किया है, तो vertical नहीं है, तो इसे हम बाद में rotate कर सकते हैं, कोई problem नहीं है, select करके just हमें क्या करना होगा, select करके यहाँ पर इसे, यह जखिए rotate, 3D rotate, red axis पे click और उपर click, red axis पे click, उपर click, यह vertical आ गया, तो यह pillar हमारा यहाँ पर vertical हो गया, इस तरह से हम कर सकते हैं, अब तो हमाएं सारा जो काम करना है, वो हमें front view से ही करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, इन images को ही front view plane में ही ले लेते हैं, सारी यह delete हो गया हमारा pillar, ओके, तो यह lines में delete कर देता हूँ, तो अब सारी चीज़े तो front view में करनी है हमें, तो मैं इसे front view में ही कर लेता हूँ, यहाँ से मैं front इस तरह से, और इन images को, यह जो images है मेरे, इनको भी rotate कर दूँगा, 3D rotate, इसको मैं क्या करता हूँ, और बिट करके select, इन images को select करता हूँ, और यहाँ पर 3D rotate, red axis उपर की तरफ क्लिक, यह देखिए हमारा 3D rotate हो गया, यह जो plane है, वो vertical हो गई है, आप देख सकते हैं, हमने front view यहाँ पर किया, plane जो है, वो vertical हो गई, अब जो भी हम यहाँ पर drawing बनाएंगे, वो हमारी vertical आएगी, यह देखिए, vertical आ रही है, क्योंकि हमारा plane जो है, वो vertical है, अब यहाँ पर, अगर हम top view करते हैं, तो top view में plane जो है, वो नीचे bottom में चली जाती, देखिए, तो यह जैसा हमारा land होता है, उस तरह का plane हो गया, फ्रेंट करेंगे, तो यह vertical plane हो जाएगा, तो इन दोनों में difference आपको पता होना चाहिए, तो थोड़ा सा हमारा front plane में यह सारे drawings जो है, पीछे चली गए हैं, तो मैं एक काम करता हूँ, यह एक line, just draw किया, इन सब को select, M for move, यह जो image है, इसका एक point ले लेता हूँ मैं, ओके पहले मैं मुझे इससे इस तरह से आगे लेना होगा, arrow की मदद से, अब यह select करके move, M for move, plane के आगे ले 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 जिए इन है, और फिर यहाँ पर कोई भी एक point पिक करके यहाँ पर रख दीज़े, तो हमारा क्या होगा, यह जो image है, वो plane में आ जाएगे, अब देखिए, image और plane equal, same, तो आगे पिछे हो सकता है, कि image आगे पिछे हो जाए, तो आप इस तरह से line draw करके move कर सकते हो अपने object को, pillar जो है यहाँ पर, इसे भी आप आगे कर लीजे, और यह हमारा bottom जो है, वो भी ready है, इन सब को select करके इस तरह से arrow है, 3D arrows, इनकी मदद से आप इने move कर सकते हो, आपको पता ही होगा, 3D में work किया होगा तो, इस pillar को मैं थोड़ा पिछे कर लेता हूँ, हमारे plane के आसपास ही रखेंगे, ठीक है, अब इसके top का portion हमें बनाना है, तो यहाँ से मैं front view सबसे पहले कर लेता हूँ, और यहाँ पर top का यह जो है, उपर का portion वो हमें बनाना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो यह जो है hexagon, sorry, octagon से बना हुआ है, तो octagon हमें यहाँ पर draw करना होगा, octagon उपर की जो छत्री है वो भी octagonal है, उसके बाद यहाँ पर एक dome shape का यहाँ पर portion दिया हुआ है, तो आपको octagon shape में दिखा देता हूँ image में, यह देख सकते हो, यह octagonal shape का यहाँ पर बनाया गया है, तो हम भी इस क्या करता हूँ, इसी के top से हम लोग बनाते हैं, यह जो हमारा pillar है, इसी के top में हम लोग work करेंगे, तो इसके top में work करने के लिए आपको यहाँ से dynamic UCS को on करना होगा, इस plane पर work करना है हमें, अभी तक हम जो काम कर रहे थे, यह जो grid है, इस plane पर कर रहे थे, जो भी sketch हम draw कर र polygon लिजे, po for polygon, enter, अब number of sides 8 डालना है, enter, center of polygon यहाँ पर इस face पर देखिया, highlight हो रहा है यह surface, तो इसका center हमें चाहिए, तो इस circle पर जाहिए, यहाँ पर center आपको नजर आएगा, click किजिए, circumscribed about circle, और यहाँ पर octagon एक बना दीजे, यहाँ पर हम अंदाजे यहाँ बना करेंगे, click, तो यह हमरा octagon यहाँ पर आ गया है, ठीक है, तो अब हम इसे octagon को select करेंगे, इस octagon को, देखिए, यहाँ पर अच्छे select करना है, selection में problem आ रहे है, तो selection cycling का use करेंगे, click करेंगे, selection cycling को on करेंगे, और यहाँ पर अगर इस sketch पर click करते हो, तो दो option मिलेंगे, आपको 3D solid and polyline, तो polyline select करना है, तो यहाँ पर polyline पर click कर दीज़, तो selection cycling का यह फायदा होता है, एक साथ दो चीज़े हैं, आपको selection में दिक्कत आ रही है, तो click किज़े, आपकी जो भी चीज़े होंगे, यहाँ पर list आ जाएगे, आप select कर लीज़े, polyline, ठीक है, इसे मैं off कर देता मैं अंदाजे रख देता हूँ इसके height, इसके height रखेंगे हम लगभग 6, 6 रख देता हूँ, 6, enter, चीज़ है 6, और 6 के बाद उपर भी एक hexagonal portion है, octagonal portion है, sorry, octagonal plate type का, छत्री type का है, तो उसे भी draw करेंगे, उसके उपर भी एक octagonal shape है, यहाँ पर आप देख सकते हो, octagon, again oct again dome, उसके बाद फिर यह design है, तो यहाँ पर octagon हम draw करेंगे, इसके उपर भी, तो again इस face पर हमें काम करना है, तो again मैं यहाँ पर ले लूँगा, pol for polygon, 8 sides, enter, surface, इसका center हमें चाहिए, इस polygon का, अब इसका center show नहीं कर रहा है, क्योंकि यह 3D है, इसलिए इसका center show नहीं कर रहा है, तो 3D का center कैसे show करेगा, तो यहाँ पर आपको मैंने यहाँ पर बताया था, 3D object snap को आपको यहाँ पर on करना है, 3D object snap, यह 2D object snap है, जिससे आपको 2D के points मिलेंगे, 3D object snap जिससे आपको 3D के points मिलेंगे, ठीक है, तो यहाँ आप से देखे, क्या-क्या on करना है, vertex, midpoint, ठीक है, ज्यादा on मत किजे इसमें, पर center and vertex on किजे, center of face, एक ही रहेगा तब ही चलेगा, फिलाल तो हमें एक ही की जरुरत है, बाद में जरुरत पड़ेगी, तो हम on कर लेंगे, तो यहाँ पर देखिए, center आपको नज़र आएगा blue में, जो 3D के snap point नज़र आएगे, वो blue में नज़र तो उसको हमने शायद 3 डाला था, अंदाजे डाला था उसको, अब यहाँ पर कितना बड़ा है देखते हैं, बड़ा ही लग रहा ही है, तो इसे मैं 4.2 आ रहा है, 4.2, 4.2, enter, अंदाजे मैंने 4.2 यहाँ पर डाल दिया है, अब इसको भी extrude कर देंगे, select, extrude, इसकी जो thickness र 5, enter, अंदाजे 0.15, अब इसके उपर का जो है, वो portion हमें बनाएंगे, उपर भी एक octagon है, यहाँ पर आप देख सकते हो, उपर भी एक octagon है, उसके बाद फिर dome है, तो अगेन हम इसमें एक polygon, pol for polygon, 8 sides, center of face, circumscribed, and then हम लोग इस तरह से अंदाजे, okay, click, sorry, click कर देंगे, click से नहीं हो रहा है, तो आपको dimension डालना पड़े गए, यहाँ पर, okay हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर 4.2 है, तो 4.2, तो यहाँ पर 3, enter, okay, 3 हमें डाल दिया हैं आपर, इसकी value, select करेंगे, extrude, इसकी भी thickness हमें डालनी है, तो अंदाजे, मैं यहाँ पर देख लेता हूँ, thickness, अच्छी घासी thickness है, height, कुछ, 1.1.2, ओके, 1.2 की यहाँ पर height, ओके, देख लेते हैं, image में भी, ठीक है, थोड़ा सा कम ज्यादा होगा, तो कोई problem, 1.2 से थोड़ा सा ज्यादा ही लग रहा है, मुझे, 1.1, और थोड़ा बढ़ा देते हैं, प्रेस पूल करके, 0.1 से बढ़ा देते हैं, मतलब 1.3 हो गया, 1.3, ठीक है, अब इसके उपर का dome हमें निकालना है, यह सबसे complicated portion है, और उसके बाद यह जो, बीच का portion है, इसमें, ओपनिंग भी हमें करनी है, इसमें, तो वाल टाइप का है, तो इसमें ओपनिंग होगी, तो कैसे करेंगे, देखिए, हमें वाल पहले ही बना ले नहीं चाहिए थे, अब यह बंद हो चुका है, तो थोड़ा सा मुश्किल है, तो मैं इन्हें hide कर देता हूँ, कुछ देर के लिए इन दोनों को right click, select, right click, isolate, hide object कर देता हूँ, इन दोनों को hide करके, यहाँ पर मैं इनकी walls को पहले create करूँगा, एक और octagon मुझे यहाँ पर बनाना पड़ेगा, P.O.L. for polygon, number of sides, 8, center दे देंगे, circumscribed about circle, और wall के लिए हम यहाँ पर देखिए, इस तरह से, wall draw करेंगे, देखते हैं, ठीक है, ओके click करने से काम नहीं होगा, आपर हम 2.7 डाल देते हैं, तो यह कुछ ज़्यादा ही लग रहा है, 2.7 नहीं, octagon को select करना है, selection cycling on, polygon को select कर लिया, इसको फिर से draw करते हैं, 2.6 ले लेते हैं, P.O.L. for polygon, center of polygon, 2.6 ले लेते हैं, 2.6 परफेक्ट, अब इसे मैं press pull करूँगा, देखिए, press pull, इस region को capture करेंगे, और इसके base तक, यहाँ तक, octagon के bottom तक हम लोग यहाँ पर press pull कर देखिए, यह हमारा हो गया, देखिए, false की तरह बन गया, अब हम जो hide किया हुआ था हमने portion, उसे हम लोग वापस लाएंगे, कैसे लाएंगे, right click, isolate, end object isolation, यह वापस आ गया हमारा, अब dome हमें बनाना है, front view में चले जाते हैं यहाँ पर, तो front view में आ गए हम यहाँ पर, अब इसका dome हमें बनाना है, अब इसका dome बनाना है उपर का, और यहाँ पर openings भी करनी है, कुछ इस shape की, चली openings simple है, तो पहले मैं openings बना लेता हूँ, उसके बाद उपर का portion दिखाऊंगा, क्योंकि उपर का complicated है, तो यहाँ पर यह जो shape है, यह openings का, शेप दिखा देता हूँ, यह देखिए, मैं बना की दिखा देता हूँ आपको, इस face पे हमें बनाना है, हम side में बना सकते हैं, उसके बाद move करके, इस face पे रख देंगे, कोई problem नहीं है, मैं क्या करूंगा, यहाँ पर एक rectangle ले लेता हूँ, यहाँ से तो नीचे, यहाँ तक एक rectangle draw करूँगा, ओके, अब यह जो rectangle है हमें select करके side में ले लेना है, यह देखिए rectangle आ गया, अब इस rectangle में हम वो पहले 2D shape draw करेंगे, उसके बाद हम आगे काम करेंगे, तो इस rectangle पे अगर हमें यहाँ पर 2D sketch बनाना है, तो हम अभी तो नहीं बना पाएंगे, क्योंकि हमारा जो plane है, वो यहाँ पर दिखाए दे रह तो कैसे करेंगे, यहाँ पर Z axis का use हता है, Z axis vector, कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ आपको, पहले मैं visualize में काम कर लेता हूँ, exposure को थोड़ा सा, बढ़ा लेता हूँ तो यहाँ पर करना क्या है, Z axis को, देखी, Z axis लेना है आपको, Z axis vector, अब यहाँ पर, इस sketch पर click करना है, आपको, और इस direction में Z axis कर देना है क्या होगा, वो बू और आपकी sketch में यह plane आ جाएगा, जहाँ पर भी आपका sketch होगा, यह plane है जो है, वो आपके sketch में आ जाएगा तो sketch में आ गया तो आप जो भी draw करेंगे sketch के यहीं draw होगा आपका जो भी sketch आप draw करेंगे देखें अगर पहले हम draw करते पहले plane पीछे था तो पीछे draw होता Ctrl Z करके दिखा देता हूँ मैं आपको पहले जो plane था वो पीछे था अगर मैं यहाँ पर circle draw करता हूँ C4 circle यह जो draw करूँगा मैं यह plane में draw होगा देखें पीछे draw हो रहा है क्योंकि plane पीछे है हमें plane अपने sketch पे लेके आना है क्योंकि हमें यहाँ पर draw करना है तो हमें Z axis vector लेना है sketch पे click और Z axis को इस direction में कर देना है perpendicular to sketch Z axis perpendicular to sketch करना है आपको से अब हम यहाँ यहाँ पर हम draw कर लेंगे इस तरह का shape तो देखता हूँ मैं तो मैं सबसे पहले तो इसका center line draw करता हूँ उसके बाद A for arc आप चाओ तो polyline का use कर सकते हो यहाँ पर polyline का किस तरह से use कर सकते हैं PL for polyline यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ इसका भी center draw कर लेता हूँ PL for polyline यहाँ से मैं start करूँगा उपर की तरफ एक line draw करूँगा तो इसके लिए हमें उपर से start करना होगा A for arc यहाँ पर arc ले लिए मैंने अब मैं यहाँ से एक first click और तो को off करना है आपको इसके लिए पहले तो इस तरह से फिर अगें A for arc यहाँ से शुरू करेंगे second arc ही हो गया again A for arc A space यहाँ से अगें मैं कुछ इस तरह से ले लेता हूँ space अगें आर्क यहाँ से तो और एक लिए लेते हैं तीन अब इसके नीचे जो है कुछ ऐसा शेप है तो पीलर के साथ तो इसको मैं explore कर लेता हूँ इसकी जरुरत नहीं है यह डिलीट कर लेता हूँ अब मैं यहाँ पर यह शेप ड्रॉ करने कोशिश करता हूँ यह फॉर आर्क यह छोटा छोटा पॉरिशन है अगें इस्पेस रिपीट अंदाजे मैंने बना लिया यह शेप क्योंकि उतना एक्क्यूरसी के साथ हम नहीं बना सकते कुछ लाइन्स भी डाल देते हैं इसमें अगें ए फॉर आर्क और यहाँ पर अगें लास्ट आर्क यह आ गया इसको थोड़ा सा हम एड्जेस्स कर लेते हैं इतना डीटेल में बनानी जुरत नहीं है मैंने कर दिया है इसको जोइन कर लेते हैं ज्येफ और अब मिरर कर देंगे एम आई फॉर मिरर और थो आन होना चाहिए मिरर करते वक्त और इस इसी को उल्टा मिरर कर देते हैं हम लोग इस सारी चीज़े जॉइन करना पड़ेगा हमें इन दोनों को यह हो नहीं रही है यह जो इसकेचे से जॉइन नहीं हो रहे हैं इन्हें ऐसे रहने देते हैं प्रॉब्लम नहीं है अब इसे क्या करेंगे देखिए थोड़ा से यहां पर प्रॉब्लम आ गया प्लें जो है वो पीछे की साइड हमारी चलीगी कुछ इसकेचे पीछे आए कुछ इसकेचे आगे तो यहां पर लास्ट में बस लास्ट का जो स्केच था वही हमारा यहां पर प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है और उसके बाद ऐसे ही हम लोग parallel view देखेंगे इस तरह से हमको यहाँ पर click नहीं करना है left, right इस पर click नहीं करना है directly यहाँ पर हम लोग sketch draw कर सकते हैं L for line कुछ line, polyline ले लेता हूँ इस तरह से कुछ line and then A for arc L for line okay, tr double enter तो यह हमने draw कर लिया, इसको mirror कर देते है, mi for mirror इसको भी mirror करेंगे, sorry इसको नीचे की तरफ mirror करेंगे, select mi enter यह आ गया अब इसे हम प्रेस पूल करेंगे, यह बीच का portion हमें प्रेस पूल करना है, इस तरह से कर देना है आपको प्रेस पूल, ठीक है? इस तरह से नजर आपको, इतना बड़ा करने की जुरत नहीं, थोड़ा कम भी रहेगा तब भी चलेगा, कोई problem नहीं, select करता हूँ, move करते हैं से, m for move, move करेंगे इसके corner से, और corner को रख देंगे, यहाँ पर जिस जहां से हमने उठाया था, यह वाले face पे parallel अब इसे हमें एक सिर्फ नहीं करना है, और भी चाहिए, मैं क्या करना है, solid subtract का यहाँ पर use करने वाला हूँ, solid subtract से क्या होता है, एक material से आप दूसरे का material रिमूव कर सकते हो, इस octagonal material से हम यह design वाला material रिमूव कर सकते हैं, कैसे? solid subtract, octagon पे click, enter, और यह 3D solid पे click, enter, देखें, यहाँ पर यह shape बन गया, इसी तरह से हम सब सारे sides में करनेंगे, तो इसलिए हम यहाँ पर पहले इसे mirror, array कर लेंगे, array, select करेंगे इसको, और यहाँ पर array ले लेंगे, यह देखें, array, तो यहाँ पर polar array का आपको use करना है, और उस से पहले, polar array करने से पहले याद रखिए, plane के बहुत importance से यहाँ पर plane जैसा रहेगा, वैसा array होगा, अगर हम अभी जैसा खड़ा plane है, उसमें array करते हैं, तो कैसा होगा, देखिए, polar array, center point अगर मैं देता हूँ, कोई भी, इस तरह का array हो जाएगा, जैसा plane होगा, अभी front view में plane है, तो इसी तरह का array होगा, तो top view में plane करना होगा, हमें, control z कर लेता हूँ, तो मैं यहाँ पर top view में कैसे करूँगा plane को, UCS double enter कर लिजे, UCS double enter, UCS double enter, आपका plane आपके default position पे चला जाए गया, जो की होता है top view, okay, top view पे चला गया plane, अब हम इसे array करेंगे, select polar array, center point दे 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 इसका, कोई भी mid point दे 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 दे, center point, यह हो गया, यह 8 रहने, 8 रहने चाहिए है, number of items, 8, 8 items आगे, अब हम यहाँ पर और बाकी कुछ नहीं करेंगे, associative को off कर दीजे, इससे एक group create हो जाता है, तो अब group create नहीं होगा, ठीक है, close आ रहे है, यह अलग अलग रहेंगे, यह अल quantity में आ गया, अब हम इसे solid subtract करेंगे, यह जो octagon है, इस पर click space, इन सब पर click, space, यह देखे, पहले तो हमने अंदर के octagon पर click किया, space, उसके बाद इन सारे object को select किया, space, यह हमारा ready हो गया, अब इसे, इसके हमें जरुरत नहीं delete कर सकते हैं, यह देखे, design किस तरह का ready हुआ है, ठीक है, अब हम इसे, इसका top का dome जो है, वो बनानी कोशिश करेंगे, तो उसके लिए हमें क्या करना है देखिए, plane तो front में चाहिए, front view में plane हमारा चाहिए, इस तरह से, तुसरा हम इसका dome, center पर बनानी कोशिश करेंगे, इसका dome की size देख ले देते हैं, पहले हम, यह जो octagon है, इसी के equal है, bottom के थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा सा छोटा, तो यह जो हमारा octagon है, इससे थोड़ा सा छोटा dome होगा, अगर आप image के साहरे बनाना चाहते हैं, image के साहरे बना सकते हैं, मगर image में क्या है कि, अभी हमने side में बनाया है, तो यह थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, इसमें थोड़ा perspective-ness की वज़ा से छोटा लग रहा है, तो हमें अपने sketch के हिसाब से बनाना होगा, तो हम यही पर बनाएंगे, सिर्फ इसके shape का reference ले सकते हो, तो देखे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर plane को टॉप में रखना मुश्किल है, तो हम directly draw करेंगे, directly कैसे, यहाँ पर हमारा इसी के उपर plane पीछे होगा, अंदाजे मैं ले लेता हूँ, यहाँ से तो अंदाजे, थोड़ा फिर से ले लेते हैं, यहाँ से तो यहाँ तक, यह हमारा dome के लिए एक base तैयर हो गया, अब इसके उपर 2D sketch हमें बनाना है, इसे भी revolve करके ही बनाना है हमें, तो एक center line बनाएंगे, इस तरह से, अब इसके उपर का portion बनाना है हमें, तो A for arc, तो arc से start करेंगे, first point, ortho off करना है, arc draw करते वक्त, ortho off, first point, second point, third point, यह उपर का हमने, छोटा सा बना लिया portion, थोड़ा सा इसे ऐसा बना लेते हैं, A for arc again, first point, second point, इस तरह से थोड़ा ज्यादा round हो रहा है, कि यह थोड़ा ठीक लग रहा है, image में देखते हैं, इसका भी reference ले सकते हैं हम लोग, यह जो dome है, तक बग हमारा ठीक ही लग रहा है, दो arc का, दो arc की मदद से हमने यह draw किया, थोड़ा सा यहाँ पर, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, यहाँ दोनों में tangency अच्छे से नजर आने चाहिए, smoothly यहाँ पर curve जाना चाहिए, smooth curve यह थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा अंदर करना है, इसको थोड़ा अंदर ले लेते हैं, बाद में आप बनाने के बाद इस तरह से थोड़ा सा adjust कर सकते हैं, थोड़ा से यहाँ पर हम इसे भी adjust करेंगे, थोड़ा इस तरह से, थोड़ा ज्यादा हो गया, यह अब perfectly देखे, tangent लग रहा है, यह हमारा dome रेडिय है, बस इतना ही करना था, trim, trim, इसे joint कर देंगे, j for joint, अब इसे revolve करना होगा, पूरी तरह से joint रहना जरूरी है, यह देखे, joint हो गया, अब इसे revolve करना है, select, यहाँ पर जाएंगे, revolve, axis देदेंगे, enter, यह देखे है हमारा dome यहाँ पर ready हो गया, plane पर बना है, हमने plane पर ही बनाया था, यह plane से side में है तो इस dome को अब हम copy करके यहाँ पर रख सकते हैं, फिर move कर देंगे, m for move, base का midpoint यह वाला है, midpoint ले लेंगे, और हम इसके center में रखने के कोशिश करेंगे, तो center, 3D object snap की वज़ा से हमें blue center नजर आ रहा है, तो blue center पर click कर देंगे, यह वाला button आपको on रखना है, 3D object snap, आपके computer में नजर नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर आप जाके 3D object snap on कर सकते हो, यह देखें, यहाँ से on कीज़े, तो 3D के भी centers आपको नजर आएंगे, 3D से के भी points आपको नजर आएंगे, थोड़ा सा curve में अगर आपको थोड़ा सा देखें, यहाँ पर lines नजर आ रहा है, curve में, अ यहाँ पर 1000 होगा, यहाँ पर 10,000 कर दीचे आप, ओके, ओके करते हैं, तो यहाँ पर 2D का हमने, यहाँ पर 3D में कोई भी changes दिखा नहीं हमें, तो 3D के लिए अलग smoothness change करना पड़ेगा हमें, यह 2D के लिए होता है, तो इसे भी हम यहाँ पर बढ़ा देते हैं, segments in polygon curve, render object smoothness इसको 0.5 की जगा 1 कर देते हैं, counter line surface इसको 10 कर देते हैं, तो यह settings कर दीजे, तब जाके आपका, यहाँ पर देखे, अब curve हमारा smooth नजर आ रहा है, जितना हो सारी चीज़े बढ़ाएंगे, उतना curve जो हमारा smooth नजर आएगा, यह हमारा dome ready हो गया, अब dome के उपर यह बनाया ह हुआ है, इस तरह का, तो इसे हम लोग बनाने के कुशिश करेंगे, अब, front view again, यहाँ से, base की वैसे अब हमें जरूरत नहीं है, इसे delete कर देते हैं, bottom का sketch हमने copy किया था, अब इसके उपर, इस पर click नहीं, उपर हम बनाएंगे, तो simply मैं एक line ले लेता हूँ, अंदाजे के इस तरह से, half ही बनाना है, उसको फिर हम, इतनी height ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, image की help ले सकते हैं, तो इसे अब हम यहाँ पर देखते हैं किस तरह का है, उसके लिए थोड़ा अलग है, कुछ इस तरह का circular portion है, इसमें, दो-तीन circles हैं, और top में इस तरह से arrow किया images का reference ले सकते हो आप, तो कितने circles हैं यहाँ पर, एक, दो और उपर एक, तो दो ही circles हैं, बाकी में यहाँ पर तीन है, यहाँ पर भी यह वाले सेम यहाँ पर, तो यह वाला हमें बनाना है अब, आपर दो ही नज़रा आ रहा है मुझे, तो मैं यहाँ पर c4 circle, एक बड़ा circle draw करूंगा, फिर एक छोड़ा circle, उसके बाद एक arrow type में, तो उसे में कैसे बनाते हूं, इसको थोड़ा सा और बढ़ा लना पड़ेगा, यह थोड़ा ज्यादा बढ़ा लग रहा है मुझे, select छोटा कर देंगे, थोड़ा सा बढ़ा, इसको और भी थोड़ा छोटा, अब उपर का, हम एक line ले लेते हैं, इस सब अंदाज़े ही बनाना है हमें, यहां से a for, a for arc, sorry, यह draw कर लिया, अब a for arc, first point, second point, and third point, ओके, अब इसमें क्या करना है देखिए, एक line लेना है आपको, और line यहां से, यहां तक, इस तरह से आपको draw करना है, यह देखिए, यहां पर trim कर दीजिए आप, अब यह half portion पूरी तरह से trim, यहां आ गया, अब इसे हम join करेंगे, जे for join, और revolve, revolve के लिए, यहां पर revolve, axis line, enter, तो यह हमने ready कर लिया है, बना लिया है, देखिए, थोड़ा सा beach का जो section है, वो थोड़ा सा मुझे मोटा नजर आ रहा है, तो हम इसे थोड़ा छोटा कर देंगे, control-z करता हूँ, again control-z, इसको explore करते है, control-z करते हैं, यह जो line थी, हाँ, यह जो line है, इसको ही हम, थोड़ा कम करेंगे, यह line थोड़ी problem दे रही है, again line draw करते हूँ, okay, okay now, अब यह हो सकता है, इस सही से बने, tr double enter, इसमें एक और चीज बनानी है, यह वाला portion थोड़ा सा ज्यादा उपर लग रहा है मुझे, इसको मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ, select m for move, यहां कर देता है, और फिर अब ही नहीं हमें, trim कर देता हूँ, तो यह तो हमने बना लिया, अगर bottom अगर देखो आप यहां पर, अगर इनका bottom देखो तो bottom में देखे, इस तरह का shape है, तो यह वाला हम shape बनाएंगे आपर bottom में, तो इसमें हम यह for arc ले लेंगे, थोड़ा सा उपर से, एफ़ार आर्क, अगें एफ़ार आर्क, अगें एफ़ार आर्क, इस तरह का, थोड़ा से लंबा हो गया ओके नो प्राब्लम हम इसे थोड़ा छोटा कर देंगे अब यहां से स्ट्रेट होरिजॉन्टल लाइन यह एक्स पर एक्स्टेंड यह वाला अच्छे से हम लोग कर लेते हैं ट्रिम ट्रिम डिलेट ओके जे फॉर जॉइन अब इसे रिवॉल्व यह होगी हमारा टॉप का पॉरिशन अब हमें क्या करना है कि यह जो नजर आ रहा है यह डिजाइन सभी पिलर्स के उपर इसी तरह की डिजाइन है यह हमें बनाना होगा तो यह थोड़ा सा कॉंप्लिक्रेट पॉर्शन है तो इसे ध्यान से देखिएगा हम किस तरह से इसे बनाते हैं तो इसे बनाने के लिए दो व्यूज में हमें काम करना होगा एक तो फ्रंट यू देन टॉप यू तो फ्रंट यू में आ जाता हूं मैं यह पर फिलाल तो फ्रंट यू में हूं यह आ गया फ्रंट यू अब इसके ऊपर हमें बनाना इस डॉम के ऊपर तो इसी का रेफ्रेंस लेंगे तो मैं क्या करता हूं यहां पर देखिए यह फर आर्क ले लेते हैं सेंटर लाइन एक ड्रॉ कर लेता हूं मैं यह पर इसको साइड कर देता हूं इसका टूडी स्केच हो सकता है हमारे बाद में काम आए तो उसे भी रख लेते हैं तो इसके लिए देखिए किस तरह से बनाएंगे हम यह तो इफ और आर्क लेंगे पहले तो लाइन ड्रॉ कर लिजिए इसमें सेंटर पर एक लाइन अंदाजे ड्रॉ कर लिजिए लंबी सी अब मैं एक आर्क ड्रॉ करूँगा यहां पर इफ और आर्क जिस तरह से हमारा यह डोम गया हुआ है उसी तरह का एक आर्क ड्रॉ करूँगा काश हमने इसी डॉम का शेप जो है टूडी स्केच रखा होता तो उसकी जरुरत पड़ती है हमें अभी ओके डॉम का शेप नहीं है तो हम आर्क से बना सकते जिली तो यहां से देखिए किस तरह से हमें बनाना है उपर का शेप बनाते हैं और तो आफ करके यह थोड़ा सा इस तरह से एफ और आर्क अगेन एक आर्क ओके इस तरह से तो तीन आर्क का इस्तावाल किया यह थोड़ा सा हमें एड्जस्स करना होगा थोड़ा सा इससे भी ठीक करना होगा तो कुछ इस तरह का बन रहा है यह ठीक है तो यह कर्व हमें मिल गया है इंटर्नल कर्व अभी फिलाल तो ज़रुरत नहीं है उपर लेते हैं इसको कॉपी करके सी यो एंटर यह हमारा सेंटर्पॉइंट है इसके साथ मैच करते हैं हम फर मूफ इस इंटर्पॉइंट के साथ मैच कर दिया अब इसी को हम लोग एफ और आर्क यहां से आर्क ड्रॉ करते हैं इस तरह से अगें आर्क अगें आर्क बस कुछ इस तरह से हमें बनाना है टिया डबल एंटर यह ट्रिम यह आगें यह जॉइन कर दीजें और इसे रिवाल्व कर दीजें थोड़ा सा उपर बहुत जादा राउंड कॉर्णर नजर आ रहा है यहां पर इसे रख के देखते हम इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है यह शायद सर्फेस में आया हुआ है देखें यह ठीक से जॉइंट नहीं हुआ था यह देखें यहां पर ओपन है तो यह ओपन रहने के विज़ासे ठीक से सॉलिड में नहीं आया है तो अगें इसे करना पड़ेगा में रिवाल्व देखते हैं अब सॉलिड में आया है अब ठीक से मुव होगा अब सॉलिड में नहीं आएगा तो प्रॉब्लम है प्रॉब्लम हो जाएगे अब इसे हम नीचे के तरफ लेते हैं आपके अभी भी यह नहीं आया है सॉलिड में फिर से सॉलिड में करने कुशिश करते हैं जे फॉर जॉइन एक्स फॉर एक्सप्लोड यह जो कर्व है हम लाइन ही बना देते हैं यह यह लाइन बना दी और कोई पॉइंट ओपन ट्राय करते हैं जॉइन करके जे फॉर जॉइन रिवाल्व ओके अभी भी नहीं है इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए क्या करेंगे एक लास्ट ऑप्शन हमारे पास बी ओ फॉर बाउंडरी बनता है बाउंडरी ले लिए पॉली लाइन यहां पॉली लाइन पिक पॉइंट इस रिजन पे क्लिक किजिए और एंटर किजिए यह जो है एक आपको मिल जाएगा देखिए दो मिल गए है तो एक फर्स्ट वाला होगा और अभी जो एक रेडी हुआ और यह वाला किस तरह से नज़र आते देखते हैं तो इसे मूफ करते हैं यह सॉलिड में है और यह हमारा प्रिवियस वाला है इसको मूफ करते हैं तो बाउंडरी का इस्तेमाल कर सकते हो अगर पॉली लाइन से जॉइन नहीं हो रहे ठीक से तो आप इस्तेमाल कर सकते हो इसको थोड़ा नीचे की तरफ एम फॉर मूफ और तो अन क्लिक नीचे की तरफ इस तरह से रख सकते हो ठीक ही लग रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसे उपर की तरफ मूव अब इसका शेप हमें ठीक से बनाना पड़ेगा यह पहले देख लिजी इस सर्फेस में आया है यह भी सर्फेस में आया है तो हमें इसे फिर से बनाना पड़ेगा इसको डिलीट कर देता हूँ मैं रिवॉल्व करेंगे बहुत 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 सर्फेस में आ जाता है कहीं न कहीं ओपन होनी की वज़ासे तो सबसे बेस्ट आप्शन है कि आप इसे बी ओ फर बांडरी कर लें बी ओ एंटर पिक पॉइंट क्लिक एंटर अब सेलेक्शन साइक्लिंग कौन कीजिए दो यहां पर लिए हैं पॉली लाइन पॉली लाइन ओके दो नों पॉली लाइन है तो अब देखते हैं ऐब रिवाल होने के बाद यह सर्फेस में आता है यह फिर सॉलिट यह सॉलिट आ गया तो अब हमारा सॉलेट आ चुका है तो यह फ्रेंट यू से बनाया मगर इसमें इसमें हमें इस तरह के बीच में gaps करने है तो ये कैसे होगा ये top view से करना पड़ेगा हमें तो top view से कैसे करेंगे देखिए आप क्या कीजिए z axis को ले लिजिए और इसके center पे रख दीजिए कहीं पर भी center कोई भी circle का center और उपर की तरफ axis करना है z axis इस उपर की तरफ ओके यहां से top view देखते हैं top view से आपको काम करना होगा अब यह यहां पर था sorry ओके top view से देखना है मैं इसे तो top view से देखिए अब मैं इसको कैसे बनाता हूं इसको थोड़ा side में कर लेता हूं उपर के portion को तो यहां पर अब side में मैं इसमें क्या करता हूं देखिए line, L4 line एक line बना लेता हूं यहां पर यहां से तो यहां तक कितनी बड़ी line हो रही है यह one का line, one की line है one, तो one, one की line मैंने draw कर दी यह distance center से one था तो आप देखिया मैं क्या करता हूं इसमें इसमें करना क्या है कि आपको एक लाइन लेना है सबसे पहले polyline ले लिए PL for polyline यहां से straight ortho off करके इस तरह से जाना है और फिर A for arc लेना है यहां से इस तरह का draw करना है आपको हो गया इसको mirror कर दीजिए MI for mirror अब एक line होगी तो line से इन दोनों को join कर दीजिए TR for trim कर दीजिए यह वाली line यह वाली delete ओके J for join जान हो गया यह हो हमरे का अब इसको extrude कर देंगे हम extrude इस तरह से height में और इसको move करके इसका जो यह point है वो यहां पर उपर top पर रख देंगे इसका top मिलेगा तब तो ओके उपर center मिला मुझे मैंने रख दिया बस इसी तरह से रखना है अब इसे array करके देखते हैं यह सही आ भी रहा है नहीं select array array के लिए plane top में चाहिए mid center point of array यह point देंगे number of items देखते हैं 15 और ज्यादा करने परेंगे 20 20 थोड़ा ज्यादा हो रहा है ओके ठीक है मुझे लग रहा है 20 से और बढ़ाना पड़ेगा थोड़ा 23 ओके नहीं ज्यादा हो रहा है 22 थोड़ा सा यह जो gap है मुझे ज्यादा लग रहा है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसमें changes करना चाहूंगा sketch में control z तो multiple time हो सकता है आपको यहाँ पर changes करने पड़े x4x flow यहाँ पर एक line ले लेता हूं L for line horizontal line perfectly थोड़ा सा इससे modify करते हैं नीचे की तरफ ओके इसको explode कर लेता हूं मैं x4 explode और थोग आफ कर दीजिए ओके इस तरह से रखेंगे एकदम minimal gap mi for mirror okay midpoint delete थोड़ा सा tangency रहती तो अच्छा होता tangency कुछ इस तरह से okay again delete करना होगा again इसका mirror करना होगा mi for mirror ortho on okay j for join अब यहां पर हम इसे extrude करके ले सकते हैं 21 करते हैं okay 21 हो गया skip associative को off रखना है 21 अब हम यहां पर solid subtract करेंगे solid solid subtract यहां पर भी है और यहां पर भी है solid subtract अंदर के solid को क्लिक enter और यह off कर दीजे selection solid selection cycling problem होगी अब यह सारे select करना है तो मैं क्या करता हूँ यह एसे view में यह सारे select कर लेता हूँ array center point any 24 करते हैं 25 कर देते हैं अब corner आएगा देखना solid subtract अंदर वाले पार्ट को select enter इन सभी को select करता हूँ मैं ऐसे अब देखिए एक corner आ गया perfectly done इसमें क्या कोई problem है थोड़ा solid यहां का remove नहीं हुआ है यह देख सकते हो तो इसके लिए हमें एक काम करना पड़ेगा control Z करता हूँ यह जो solids है थोड़ा सा इसे नीचे कर लिए यह सारे solids को select किजिए m4 move ortho on थोड़ा सा इस तरह से sorry ortho on रखिए इस अब सारा नीचे तक material remove हो जाएगा solid subtract space और यह सारी enter आप देख सकते हो तो यह complicated portion था हमने बना लिया है इतना अगर आप अच्छे से बना लेते हो तो बाकी का portion बनाने में आपको कोई भी problem नहीं आएगी तो अब हम यह portion अपने dome के उपर सजा सकते हैं select m4 move तो उपर का center ले लिजे कोई भी और यहां पर रख सकते हैं हम लोग इसका कोई point ओके यहां पर एक center मिल ला ठीक है अब इसी को हम थोड़ा move कर देंगे नीचे की और arrow select नीचे अंदाज इस तरह से रख देंगे ओके यह आ गया middle point और इसको भी इसको थोड़ा उपर करना पड़ेगा center में तो रख तो दिया है थोड़ा इसे मैनुली हम उपर की तरफ move कर देंगे कुछ इस तरह से तोप का portion हमारा complete हो चुका है अगर यह आपको छोटा लग है तो आप इसको scale भी कर सकते हैं select करके scale कर लीजे scale पे click midpoint पे click करना है उसके बाद थोड़ा सा आप इस तरह से आपको जितना भी बढ़ा चाहिए आप इसे बढ़ा सकते हैं कि बढ़ा कर दिया आप इसे हमें इसे और इसे उपर करना होगा एम फार मूव और थो आन होना चाहिए बस और थो आन उपर की तरफ यह हम अंदाजे रख देंगे इसको भी मूव करना पड़ेगा यह आ गया select select एम फार मूव और थोड़ा सा उपर दोनों को यह आ गया हमारा यह अब ठेक लग रहा है साइज में तो देख सकते हो किस तरह से हमने इसे बनाया है इसे डिलिट कर देते हैं बाद में हम लोग बना लेंगे इसे सेव करना ज़रूरी है कभी भी computer हैंग हो सकता इस लिए इस project को जल्दी से आप सेव कर लिजे इसके बाद आपका complicated portion होता है सारा सारी complicated चीज़े बनेंगी तो आप इसे जल्दी से सेव कर लिजे ताज महल इसको version सेलेक कर लेता हूं है 2010 ताके सभी लोग इसे open कर पाए easily तो यह उपर का portion बन गया है तो अब हम में थोड़ा सा इस pillar में और जो finishing की designs है वह हम डालेंगे यहां पर कुछ आपको नजर आ रहा होगा बीच में clear image आपको दिखा देता हूं मैं यहीं देखिए यह जो designs है यह हमें बनानी है अब तो इसमें इतना कर लेंगे pillar हमारा हो गया complete तो balcony में सबसे पहले देखिए मैं क्या बनाता हूं सबसे पहले तो एक box लेता हूं एक box box यहां पर है box ले लूँगा और यहां पर इस face पर कहीं पर भी quadrant में quadrant ढूंडा है मुझे quadrant देखिए quadrant point मिला quadrant से एक इस तरह से box ड्रॉ कर देंगे नीचे की तरफ height हम दे देंगे बस इस तरह से थोड़ा से नीचे रख देंगे 1.4 के असपस आ रहा है तो sorry इसको थोड़ा और उपर की तरफ भी चाहिए था हमें थोड़ा से यहां से arrow से भी होता है arrow से थोड़ा बढ़ा लेंगे 0.3 बढ़ा लेंगे ओके यह box थोड़ा बढ़ा लग रहा है मुझे छोटा कर देंगे थोड़ा box box quadrant point यह quadrant point आ गया sorry orbit कर दिया मैंने इस तरह से मैं ले लूँगा थोड़ा सा और नीचे की और नीचे की और थोड़ा ज्यादा रखेंगे ताके हम बनाने के बाद इससे select करके इस तरह से उपर उपर मूफ कर पाए थोड़ा कितना मूफ करेंगे उपर point two point two से उपर मूफ कर दिया ठीक है अब एक और काम करना होगा इससे center में रखना पड़ेगा select 3D solid selection cycling off कर दिया अभी काम नहीं है इसको तो पहले midpoint quadrant में रखिया इसका बॉक्स का midpoint quadrant में रख दिया अब इससे उपर कर सकते हो इससे उपर point two यह आ गया अमरा और बाकी इसमें यह वहला नीचे नहीं रहेगा तो चलेगा मैं प्रेस पूल कर लेता हूं इसको इसको reduce कर देता हूं यहां तक ठीक है अब इसके उपर जो है कुछ spherical type का portion है तो मैं यहां पर spare रख देता हूं यहां पर box में spare है तो midpoint यहां पर इस तरह से 0.15 का spare ले लेते हैं और इसे यहां पर रख देता है उपर लेंगे 0.15 इस तरह से आएगा अब इस तरह से अंदाजे मूफ कर सकते हो इसे ठीक से रख दीजे बस अब यह दोनों आ गए अब इन्हें array कर दीजे तो यह दोनों बना लिया है इन्हें हम union कर देते हैं ताकि यह joint हो जाए union लेंगे इसे और इसे सिलेक्ट एंटर यह दोनों union हो गया अब इसे array करेंगे हम UCS डबल एंटर plane सही होना चाहिए हमारा अब यह यह दोनों जो है यह सिलेक्ट करके array इसेंटर सिलेक्ट करेंगे यहां पर ले जाएंगे 20 ठीक है अब इसी में एक को मैं कॉपी कर लेता हूं co4 copy तो इसे अगेन मैं quadrant point से copy करता हूं सॉरी quadrant वाला object हमें copy करना होगा यह वाला है quadrant सॉरी यह भी नहीं है तो quadrant में जो है वही वाला हमें copy करना है टॉप से देखते हैं तब हमें quadrant का object मिलेगा यह copy करेंगे यह quadrant का object है तो यहां quadrant से copy करेंगे और नीचे भी रखना होगा हमें नीचे के quadrant में रख दीजिए एक यहां पर रख दीजिए एक यहां पर रख दीजिए पहले ही copy कर लेंगे तो अच्छा होगा मैंने array करने के बाद किया इसलिए मुझे मिल नहीं रहा था कि कौन सा object quadrant में है तो पहले ही quadrant का object आप copy करके रख लीचे इसमें आप इन्हें भी array कर सकते हैं इन दोनों को array एक साथ ही कर देते हैं यहां पर 20 ओके इसकिप तीनों में copy करके तीनों को एक साथ array करेंगे तो और भी अच्छा होगा तो यह हो गया अब नेक्स इसमें बीच का फिलर आपको ड्रा करना है तो बीच में कुछ डिजाइन है उसे ड्रा करना है कुछ इस टाइप का डिजाइन है मैं अंदाजे बना लेता हूं क्योंकि वह clearly नजर नहीं आ रहा है किस तरह का डिजाइन है तो मैं इसे front view से ड्राव कुरूंगा front फ्रेंट में जाएंगे यहां पर जाएंगे और यहां से मैं एक एक line ले लेता हूं सबसे पहले तो इस तरह की line ड्राव करूंगा उसके बाद एक arc ड्राव करूंगा एफ़ आर्क यहां पर थोड़ा सा line यह थोटी सी line यहां पर यह थोड़ा सा देखते हैं ओके एफ और आर्क ले लेता हूं और थो आफ यहां से एक आर्क ड्राव करेंगे उसके बाद यहां से एक line अगेन एक आर्क सॉरी यहां पर एक midpoint यहां पर एक अगेन एक line थोड़ा से यह आर्क को हम सई कर लेंगे ठीक है इस तरह का मैंने एक design बना लिया अंदाज है इसको join कर देंगे जे for join अब इसे हम extrude कर सकते हैं कुछ छोटे से distance पर टू कर शरी टू नहीं यह extrude सही से हो नहीं रहा है इस surface extrude हो रहा है मतलब कि इसका कोई ना कोई portion open है यहां पर देखिए यह open है तो line tr trim करेंगे इसको extend कर देता है ex extend अब join करें जे for join extrude अब आ रहा है solid तो इसे मैं कर देता हूँ यह point three point two five okay point two five और इसे move करेंगे m for move एक इसका quadrant यहां से copy move करता हूँ मैं midpoint अब quadrant में हमें रखना है इस circle के एक ही यहां पर आगया quadrant इसको भी copy करेंगे co enter okay total बना की copy करते हैं इसमें spare spare भी डालूँगा मैं spare और यहां पर एक spare डालते है point one five enter इसको नीचे लेंगे point one five enter यह एक spare आ गया यहां पर एक spare point one five enter और इसको select करके move करेंगे आगे की तरफ point one five enter इन दोनों को हम union कर देंगे union इसको हम copy करेंगे co enter midpoint यहां पर एक रख देंगे और quadrant यहां पर तीनों को मैंने रख दिया अब array करेंगे इसको select select and select array center point को यह भी circle का इस pillar का center दे दीजिए sorry यह array सही नहीं हो रहा है देखिए क्योंकि plane हमारा सही नहीं है controls head करते हैं और यहां पर UCS double enter तो plane हमारा default position में आ जाएगा अब इसे हम array कर सकते हैं select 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 array और यहां पर midpoint और यहां पर डाल दीजिए 25 sorry 20 skip देखिए हमारा एक pillar यहां पर completely ready हो चुका है तो अब इस तरह के चार पिलर्स हैं तो हम copy करके इनहें रख सकते हैं इन सब को select करके मैं काम करता हूं जी फॉर ग्रूप कर देता हूं यहां पर जी फॉर ग्रूप जी एंटर तो यह क्या होगा कि एक ग्रूप में आ जाएंगे क्योंकि इसमें अलग-अलग objects है अलग-अलग हमने बनाये हैं तो उनको कभी-कभी क्या हो सकता है अगर ग्रूप नहीं होगा तो हो सकता है कि मूव हो जाए कहीं पर जैसे यह वाला ऐसे मूव हो जाए सकता है अलग-अलग सारी चीज़े क्योंकि हमने इन्हें यूनियन नहीं किया यूनियन कर देंगे तो चलेगा वैसे सारी चीज़े सेम material की हैं जब material अलग-अलग डालना होता है तो हम अलग-अलग रखते हैं इन्हें अभी आप यूनियन कर सकते हो जैसे कि यह चोटी-चोटी चीज़ें हैं यह सब यूनियन कर सकते हो कर देता हूं मैं तो यूनियन इन सब को यह जो portion है प्लस यह सारा और यह सारा एंटर यह यूनियन हो गया हमारा तो यह एक हो गया उपर का portion तो मैं नहीं करूंगा उसको मैं रहने दूंगा थाकि हमें इस हो आगे ड्रॉइंग में तो मैं इन्हें गू ग्रूप कर दिते हूं अब जीक फोन ग्रूप । इस तरह घंप Ну । आप इन्हें 4 चाहिए थोड़ा सा slow चलने लगा है देखे computer क्योंकि यहां पर हमने complicated work किया है थोड़ा center इसका मिल नहीं रहा है हमें तो हम पहले इसका center ढूड़ेंगे एक line ड्रॉ करता हूँ मैं यहां से तो इसके midpoint तक इसका center जो होगा वही इसका center होगा तो मैं यहां पर भी draw कर लेता हूँ ताकि यहां पर भी हम easily इस पर रख पाएं ओके यहां पर भी और यहां पर भी select co enter copy midpoint में रखना होगा थोड़ा सा computer slow चल रहा है मैं थोड़ा यहां पर RAM को clear करता हूं ओके हम क्या करते हैं कि यहां पर जो वीज्वल स्टाइल है इसको कुछ ऐसे वीज्वल स्टाइल पर रखेंगे जिसमें हैंग ना हो यह शेड़ेट शेड़ेड में आइधिंक सई चल रहा है यहां पर रख देंगे शेड़ेड में यह हैंग नहीं हो रहा है शेड़ेड विद एज़ेस यस विद एज़ेस दिखाने में यह थोड़ा सा हैंग हो रहा है विद एज़ेश शेड़ेड में यह थोड़ा हैंग हो रहा है तो देख सकते हैं किस तरह का वर्क हमारा यह रेड नजर आ रहा है क्योंकि यह लिएर जो है वह रेड है तो हम इसे अलग-अलग कलर रख सकते हैं ब्लू या फिर नॉर्मल जो डिफॉल्ट कलर है वाइट वह रख सकते हों तो यह साइड के पिलर्स हमारे रेडियो हो चुके हैं पर्फेक्टली बन गए हमारे अब हम में जो हमारा बीच का जो बिल्डिंग है उसकी तरफ जाएंगे अब हमारे में जो यहाँ पर ताजमेल है उससे हम बनाएंगे उसकी जो साइज है यहाँ पर हमारे पास रेफरेंस तो है ही तो इसकी मदद से हम इसे करेंगे तो इसे टॉप यूव अब फ्रंट यूव में चल जाते हैं इमेज फ्रंट यूव में है तो हमें भी फ्रंट यूव में ही करना होगा ठीक है फ्रंट यूव में हमें इसका रेक्टेंगल बना लेता हूं तो यहां पर मैं एक rectangle लेता हूँ REC for rectangle अब यह red इसले ही किया था मैंने ताके हमें यह अभी भी 2D work है तो मैं ready रहने देता हूँ एक rectangle बनाना है यहां पर ठीक है तो यह rectangle मैं copy करूँगा सी ओ एंटर साइड में अब यह जो rectangle इसका dimension मेजर कर लेते हैं और exactly इसको rectangular बनाते हैं 76.3 76.8 तो दोनों तरफ से 76.5 तो एक rectangle बनाता हूँ 76.5 एंटर सॉरी आरे सी 76.5 टैब 76.5 एंटर यह डिलीट यह डिलीट यह आया हमारा में बिल्डिंग का rectangle अब इसमें चांफर्ड आपको नजर आ रहा होगा यह जो चांफर है चारो corners में तो इन चारो चांफर्स को हमें ड्रॉ करना है तो इसको distance हम थोड़ा मेजर कर लेते हैं देखते हैं कितना है तो एक line ले लेता हूं मैं line ड्रॉ करता हूं इस चांफर के distance पे तो यह मुझे मिल रहा है 10.1 फिर से फिर से देख लेते हैं 10 रख देते हैं 10 का चांफर c h a for chamfer c h a enter यहाँ पर distance पे क्लिक करना है और यहाँ पर 10 एंटर 10 एंटर और यहाँ पर इन दोनों पे क्लिक space इन दोनों पे क्लिक इन दोनों पे क्लिक इन दोनों पे क्लिक इन दोनों पे क्लिक यह हो गया हमारा चांफर अब बाकी की चीज़ें इसमें हमें तो पहले तो box shape बनाना है उसके बाद बाकी की चीज़े उसमें होंगी इसमें अगर आप ताज महल को देखते हैं इमेज दिखाता हूँ आपको तो ताज महल के देखें बीच का जो portion है वो उपर की तरफ उठा हुआ है यह वाला यहां पर भी है वैसा ही चारो तरफ है तो यह वाले portion भी हमें यहां पर बनाने पड़ेंगे तो इसका proportion हमें थोड़ा सा मालूम करना पड़ेगा कि यह कितना है इसके according तो image से हम लोग यह पता कर सकते है इमेज में देख लेते हैं यह जो distance है डिए फॉर distance यहां से यह जो sorry एल फॉर लाइन यह हमारे लाइन जो है यह लाइन बन रही है 55.6 56 ले लिजे यह 56 की है तो यह जो है हमारा यह आ रहा है 29 और 30 चलिए 30 ले ले लेते हैं यहां से इसके center से face से ले ले लेता हूँ ओके 30 30 आ रहा है यह 56 होगा तो 30 होगा ओके तो हम distance यहां पर भी देख लेते हैं यह देखे 56 तो यहां पर 30 mm का हमें बनाना है तो मैं एक line ले ले लेता हूँ लाइन इस तरह से center के लिए अंदर की तरफ मैं ले ले लेता हूँ इसे लग भग 3 एंटर 30 है तो 15 इस साइड में और 15 इस साइड में और इसे close कर देंगे delete कर देंगे और इसे आप mirror कर सकते हैं MI enter यह mirror हो गया किस तरह से mirror किया आपको आना चाहिए select object MI enter मिड़ पॉइंट यहां से यह एक और यह मिड़ पॉइंटर ठीक है क्लिक कर कर देना है बस अब इसको भी mirror करना है साइड में अब साइड में कैसे mirror कर देंगे देखिए select कर लिजे इन्हें MI for mirror MI enter यह वाला पॉइंट देना है तो center तक दे दीजे यह फिर 45 degree का अंगल होगा यह अब यह मिल गया mirror MI enter midpoint enter यह इस तरह से हमने चारो तरफ के लिए यह बना लिया है ठीक है तो अब हम इसे press pull करके इसे 3D में convert कर रखते हैं तो यह front view में बनाए है याद रखिए हमने front view में बनाया है इसको top view में कैसे करेंगे हम तो select करता हूँ मैं ctrl x करता हूँ ctrl x cut और यहाँ पर top view में जाता हूँ अब top view में आ गए यह देखिए plain top view ctrl plus v करते हैं ctrl plus v में यह top plane में आ गए देखिए तो अब यह top plane में आ गया हमरा front view से top plane में ctrl x cut and paste हमने कर दिया तो यह top plane में आ गया अब हम यहाँ पर press pull कर सकते हैं तो इसकी height कितनी देंगे तो हमें थोड़ा front view से again इसका height थोड़ा सा front view से हम चेक कर लेते हैं दिया फार distance measurement यहां से तो यहां तक यह जो distance है 30 यह भी 30 है ठीक है और यह वाला जो है यह 30 है और यह है 36 36 ओके 30 & 36 ओके तो हम इसी तरह से again UCS double enter करेंगे अब इसे press pull करेंगे यह वाला जो height होगा 30 का होगा और यह सब जो है छोटे छोटे इनके प्रेस हो 36 यह भी 36 36 36 36 देख लेते हैं सही लग भी रहा है यह नहीं थोड़ा समय अगेन मेजर कर लेता हूं इसे प्रेंट यू दिया फॉर डिस्टंस मेजरमेंट यहां बॉटम से लेकर तो यहां तक एक लाइन ड्रॉ करके देखते हैं ओके 30 और 36 परफेक्ट तो देखिए हमने बना लिया सब्सक्राइब करते हैं यहीं पर इसका पॉरियंटेशन पर आजाएगा अब यह लियर का कलर फिर से वाइट ही रखते हैं से यहां पर ग्रे ग्रे देखते हैं कैसा दिखता है अब कि ग्रे कर दिया मैंने अब इसे इस चार चीज़ें यहां पर तो हम एक काम करते हैं यही पर इसका पूरा वर्क करते हैं उसके बाद इसे हम मूव कर देंगे ठीक है इसके बीच में कंट्रोल एस करके मैं सेव कर लेता हूं इसे यही पर हम इसका पूरा work करेंगे उसके बाद उससे move करके यहां पर रख देंगे fast work के लिए आप एक काम कर सकते हैं इन दोनों को और इसे select कर सकते हो और right click isolate कर सकते हो isolation object कर सकते हो क्या होगा कि इन दोनों के अलावा सारी चीज़े आपकी hide हो जाएंगी और आपका computer भी hang नहीं होगा क्योंकि वह चीज़े heavy हैं तो वह रहेंगी display में तो hang करेंगी तो आप isolate कर लिजे ताकि हमारा computer अच्छे से fast चले और आपका काम हो जाने पर right click isolate and object isolation कर दीजे आपके सारे objects वापस आ जाएंगे यहां पर आ गए वापस तो अभी यहां पर right click isolate object isolate कर दीजे बस अब इनको work करने के बाद आप बाकी का काम कर सकते वाद में तो थोड़ा समय से front view से देखता हूं और इसे move करके अपने object के नस्दिक लेके आता हूं और थ्वाफ करके यह देखिए यह हमारा लगभग सही दिखा रहा है अब हमें इसमें डोर्स वगएरे डोर्स वगएरे की ओपनिंग बनानी है तो उसके लिए हमें इन सबको union करना होगा सबसे पहले union ले लिजे इन सबको select करके union कर लिजे यह union हो गया एक बन गया यह सालिड अब इसमें हमें यह यह shape create करना है और यह shape का यहाँ पर हमें opening करना है ठीक है तो हमने इसी के हिसाब से बनाया है तो इसी में हम देखिए कैसे बनाते हैं front इसी image की help से हम लोग यह shape बनाएंगे देखिए और dome का भी shape हम बना सकते हैं मगर यहाँ पर कुछ अच्छे से नजर नहीं आ रहा था यहाँ पर हम बना सकते हैं यह size बड़ा है तो ए for arc यह red कर लेते हैं हम लोग layer ताके lines हमारे red आ है ए for arc यहाँ से start होगा पहले तो एक center line draw कर लीजे और थो on ओके यह on हो गया इसको थोड़ा और उपर यहां तक अब इसमें हम curve draw करेंगे ए for arc यहां से ortho off, arc draw करते वक्त ortho को off करना होगा आपको यह यहां से तो यहां तक अब यहां से again second arc, a for arc, first point, second point, third point ओके देख सकते हैं थोड़ा सा आप arc अगर match नहीं हो रहा है तो थोड़ा सा आप adjust कर सकते हो यह ठीक लग रहा है इसको थोड़ा सा हम उपर की तरफ चड़ा देते हैं ठीक है आप यहां से हमें इसे straight लेना है और थो on यहां से थोड़ा extra portion trim यह हो गया हमारा इसी को mirror कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा mirror करना नहीं है हमें इसे revolve करना है क्योंकि select j for join यह आगया इसके साथ यह windows भी है तो इन्हें भी मैं बना लेता हूं साथ साथ a for arc फहले तो line draw करने पड़ेगी मीड की a for arc और थो off f8 अगें a for arc ओके यह नीचे तक आया हुआ है इसको मैं यहां तक ले लेता हूं थोड़ा सा curve इसको कम कर देता हूं lines जो है वो पहले आप draw करके रख सकते हो ताके यह आपको दिक्कत ना करें देखिए अब lines यह line जो है मैंने यहां तक draw कर ली okay आप arc draw करूंगा a for arc यहां से ortho off यह यहां तक और इसके बाद बीच का जो है थोड़ा सा manage कर लेंगे हम okay curvature थोड़ा सा इसको हमें कम करना पड़ेगा और थोड़ा कम यह line अच्छे से corner नजर नहीं आना अच्छी यह बस ठीक है यह बन चुका है हो सके तो आप यहां पर तीन आर्क यूज कर सकते हो तो तीन आर्क के से एक और आर्क यहां से थोड़ा सा छोटा कर एक दे देंगे तो अच्छा रहेगा अगेन आर्क यह वाला अब यहां पर आप तीनों को अच्छे से टेंजन्सी की तरह यूज किछे यह देखिए यह थोड़ा ठीक लग रहा है इसको थोड़ा कम कर सकते हैं दो की जगा तीन आर्क की यूज करेंगे तो और भी अच्छे से आपका काम होगा हो गया इसको भी जॉइन जे फॉर जॉइन तो यह दोनों कर्वस हमारे रेडी हो गए हैं तो यह जो दोनों कर्वस हैं इन्हें आपको कॉपी करके साइड में रख लेना है तो इन दोनों कर्वस को हमें यह उपर का पोर्शन जो नजर आ रहा है इसे बनाने के लिए आगे यूस करना पड़ेगा तो इसे अगर आप copy करके रख लेते हो तो वो portion आप easily बना सकते हो तो इसलिए आप इन दोनों को copy करके रख लीजिए इन दोनों को हम हर जगा यूज कर सकते हो अभी हम Dome का भी shape यहां पर ready कर सकते हैं तो A4 Arc ले ले लेता हो मैं यहां पर Dome का भी अभी draw कर लेते हैं तो यहां से तो यहां तक देखते कहां तक match होता है परफेक्ट यहां तक तो मैच हो गया एफ और आर्क अगें सेकंड पॉइंट थर्ड पॉइंट इसका सेंटर रो करना जुरुरी है और थो आउन यहां पर यहां पर एक और आर्क एफ और आर्क और थो आर्क और तो यह डोम के शेवस बड़े हैं तो हमें यहां पर बनाने में आसानी हो रही है हम इसके रेफरेंसे इसली बना पा रहे हैं यहां पर तो इसको थोड़ा सा यह जो है थोड़ा सक यहां पर यह सो सही है इसकी कोई ज़रत नहीं है इतनी यह थोड़ा ऐसा ही रहेगा चलेगा अब आप एल फोर लाइन पहले तो मैं एक यहां तक बना लेता हूँ उसके बागी का तो नीचे का पॉरिशन तो स्ट्रेट ही है बागी का तो हो जाएगा काम यहां तक अब इसके बाद यहां से कैसा है कि यहां से एक लाइन है यहां तक और उसके बाद फिर यहां से भी नीचे की तरफ पूरा वर्टिकल यहां तक यहां से ट्रैक करेंगे सॉरी इस तरह के तीन पार्ट में है यह ओके ठीक है तो यह सारी चीज़ें हमने लगभग ड्रॉ कर ली हैं यह सब हम बना लेंगे यहां पर हमने बनाया हुआ है पहले से उसी को यूस कर सकते हैं यहां पर हम तो अब हमें इसे बस रिवाल करना है ये ज़ॉइन है तो इसे हम अब सिलेक करेंगे यहां पर रिवॉल्फ dol इकसिस पॉइंट यहां से तो यहां तर इंटर फिर इसे सिलेक करेंगे रिवॉल्फ अब सेम इसी तरह हम इसी ओरिंटेशन में वहाँ पर रखेंगे तो इसको मैं यहाँ पर क्या करता हूं यह सिलेक्ट सी ओ एंटर और इसको क्लिक करके नीचे सेम इसी तरह यहाँ पर मैच कर देंगे अब इसी को मिरर कर देंगे एम आई फॉर मिरर सेंटर पॉइंट यहाँ पर है तो यह मिरर हो गया अब बाकी के साइड के चीज़ें हम ओर्येंट करेंगे आराम से तो इन सब को आप मैं कॉपी कर लेता हूं यह फिर मूफ करेंगे एम फॉर मूफ अब 3D में देखते है इनका सेंटर ले लेता हूं इसका सेंटर ले लेता हूं यहाँ और इसे रख देंगे यहाँ पर मिड़ अब यह हमें चारों तरफ चाहिए तो हमें इसे क्या करेंगे मिरर करना होगा यह फिर कॉपी कर सकते हैं सेलेक्ट सियो एंटर पीछे साइड तो आराम से हम लोग इसे कॉपी करके रख सकते हैं यहाँ पर मिड़ पॉइंट पर यहाँ पर भी आ गया अब साइड में कैसे मिरर करना पड़ेगा इसे तो मिरर करने के लिए प्लेन सही होना चाहिए आपका UCS डबल एंटर प्लेन टॉप में होना चाहिए अब टॉप में आ गया अब इसे सेलेक्ट कीजिए मिरर मीरर और ले लिजिए आप फोर्टि फाइव के लिए यह पॉइंट और यह पॉइंट पर पर पेंटिकूलर एंटर यह आगे साइड में भी अब इनको भी आप कॉपी कर लिजिए या फिर और और यहाँ पर मिड़ पर रख देता हूं तो यह चारो आगे तो यह जो हमने बनाया है, यहाँ पर side में भी हमें चाहिए, तो यहाँ पर भी हमें चाहिए, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, और इसको copy करता हूँ, co enter, और just midpoint को ले के इसके, इसके midpoint में रखतूंगा, और इसी तरह चारो तरफ, इसके midpoint में, यहाँ पर भी midpoint में, और यहाँ पर भी, तो इस चारो तरफ हो गया, एक side में अगर हम काम करते हैं, तो सभी side का हमारा काम हो जाएगा, तो सिर्फ एक side हमें बनाना है, इसकी, एक corner बना लेते हो, तो सारा आपका काम हो जाएगा, तो यहाँ पर मैं अब इन्हें solid subtract करता हूँ, पहले वो रिमूव कर दिया हमने, उसके बाद यह सारे, एंटर, तो अब यह हमारा ताजमेल का सारा corners रेडी हो गए, ठीक है, अब हमें क्या करना है, कि बाकी की चीज़ें यहाँ पर बनानी है, बस आगे या फिर एक corner पर हम काम करेंगे, उससे हमारा चार तरफ mirror या फिर copy करके हम use कर पाएंगे, अब यहाँ पर again front view, बाकी की चीज़ें करते हैं, इसके उपर का dome हमें बनाना है, तो dome के लिए मैं, यह एक, दो, तीन, चार, पाच, इसको पहले मैं copy कर लेता हूं, यूज आएगा, side में copy कर लिया, हाँ इसी को revolve कर देते हैं, इनको join कर लेते हैं, जे for join, अब join करने के बाद इन्हें revolve, ओके यही से ले लेते हैं, revolve, यहाँ से axis, enter, ओके यह सारी चीज़ें भी करने थी revolve हमें, तो यह तो हो गया, इसको side में कर लेते हैं, अब यहाँ पर एक line draw करके, इन दोनों को भी revolve करना है, मैं इन design के लिए इन्हें अलग-अलग बना रहा हूं, यह design अगर हमें डालनी है, material, इसलिए मैं इन्हें अलग-अलग portion में बना रहा हूं, तागे हम वो design भी डाल पाएं, इसलिए मैंने इसे अलग-अलग बना रहा है, इन दोनों इसे भी join कर लेते हैं, जे for join, इसे भी revolve करेंगे, axis, और फिर अब इसको मैं इसके साथ मैच कर देता हूं, m for move, इसे join करेंगे, जे for join, join करना ज़रूरी है, revolve, axis, अब इसे remove, इसके नीचे है, तो इसका फाइदा, अलग-अलग बनाने का फाइदा हां, बाद में आपको पता चलेगा, अभी तो फिलाल हम ने ये अलग-अलग बना लिए, आपके ये surface में तो नहीं आया ना, आपके solid में है, कोई प्राब्लम ने, आपके, तीन portion में हमने इसका उपर का portion बना लिया है, अब इन्हें move करके हम रख देते हैं, इन्हें group कर सकते हैं, g for group, g enter, एक group हो गया, m for move, midpoint, अब इस face का midpoint, इस face का mid, देखी हैं, blue में दिखा रहा है, ये benefit होता है, 3D snap का, इसमें हमने mid center face on किया है, तो हमें वो मिल रहा है center of face, तो ये हमने mid का लगा दिया, अब next, ये जो pillars हैं, ये vertical pillars, वो बनाने हैं, और इस dome के उपर का भी हमें work करना है, और ये जो बीच में लिखे हुआ है, ये सारी चीज़ है, तो इसके लिए हमें अलग-अलग layers बनानी पड़ेंगी, image देख लेते हैं, यहाँ पर देखी, यहाँ पर ये सारे designs के लिए, अलग-अलग इस सब press pull हमें करना पड़ेगा, इस सब के लिए, ठीक है, तो इन्हें मैं press pull करना है, विंडो में भी है, देखी, तो हम इसी का reference लेके, front view में, ये सारी चीज़े ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर हमारे पास ये curves है, जो मैंने आपको वीडियो में रखने के लिए बोला था, तो इसे आप delete मत किजिए, इसे रहने दीजिए, अब हम इसका use कर सकते हैं, उपर का portion बनाने के लिए, तो ये जो curve है, ये join किया हुआ है, तो हम इसका mirror करेंगे, तीनों को मैं select कर लेता हूँ, mirror कर देता हूँ इन्हे, ये line भी mirror, m, i, enter, और ये center point, ये line से हम mirror कर देंगे, same इसको भी explode, इसे भी हम mirror कर देंगे, m, i, enter, ये हमने mirror कर लिया, अब हम क्या करेंगे, देखी ये boundary यहाँ पर नजर आ रही है, तो इससे थोड़ा सा offset हमें रखना पड़ेगा, इन curves को अब हम join कर लेते हैं, इन सभी curves को join कर लेते हैं, J for join, ये हो गया, अब इस curve, एक curve देखे, पूरा join हो गया, अब offset direct कीजिए, O double enter कीजिए, O double enter, click और अंदाजे इस तरह से, आप यहां तक design को ले लीचे, सेम इसको भी करना है, तो इसको भी join कर लेते हैं, J for join, O for offset, double enter, यहां से थोड़ा सबस है, ये आ गया, तो सेम curve उपर की तरफ हमने offset कर लिया है, अब ये जो rectangular section नजर आ रहा है, ये rectangle हम बनाएंगे इसका, तो एक line ले लेता हूँ मैं, और यहां से ऐसे, ortho on, यहां से ऐसे straight, यहां तक, आदा ही बनाते हैं, यहां यहां तक बनाएंगे, यह center आ गया, तो एक center line रहने देंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि हम अब mirror करने वाले हैं, एक line हम यहां पर रहने देते हैं, और यह जो है, इसको हम इस तरह से, curve ऐसे, यहां पर trim कर देंगे, जो extra आ रहा है, यह trim हो जाएगा, तो एक side का ही हम बनाएंगे, और उसे mirror कर देंगे, तो ज्यादा अच्छा होगा, दूसरे side की हमें जरूरत अब नहीं है, इसको trim कर देता हूँ मैं, अब next, again, polyline ही ले ले जाए, PL for polyline, यहां से इस line को थोड़ा सा हम आगे तक ले लेते हैं, ओके, ठीक है, sorry, PL for polyline, इस line से इस तरह से जाना है, यहां से आपको नीचे तक आना है, कहां तक देखी, यहां पर अलग section है, तो यहीं तक आपको line draw करनी है, फिर मैं ऐसे चला जाता हूँ, यहां से यह, जो है, main portion, इसे पहले बना लेते हैं, तो यह polyline की help से मैंने यहां पर बना लिया, perpendicular बिल्कुल क्लिक कर देना है, तो यह बन गए हमारा, अब इसके बीच में भी एक tile है, मैं आपको image दिखा देता हूँ, एक step है यहां पर, तो यहां पर देख सकते हो, यह दो दिख रहे हैं यहां पर, दो step, यहां पर एक है, और इसके बाद एक है, ठीक है, यह वाला, यह वाला, यह वाला, यह वाला, ओके, चलिए, तो हम अगेन polyline ले लेते हैं, इसके बीच में एक draw करना है हमें, तो यहां से इस तरह से line, polyline है यह, यहां तक, यहां से नीचे, straight, इसके line तक लेना है, ठीक है, इससे track कर लीजे, point आप, बिल्कुल यह दोनों equal होने चाहिए, ठीक है, मैं यहां पर join कर देता, दोनों equal, ओके, नाव इसके उपर एक polyline, PL for polyline, यहां से एक ले लेता हूं, तो इससे मैं बिल्कुल ले लेता हूं, यहां तक, यहां से नीचे, अब इसको mirror कर सकते हैं, ताकि दूसरे side का भी हमारा ready हो जाए, तो इसको हम select करेंगे, curve के साथ, और MI for mirror, यहां से तो यहां तक, enter, यह हो गया, ओके, तो दोनों side का ready है, और same window के लिए भी करेंगे, तो एक line पहले draw कर लेता हैं, यह center line, उपर तक, इसी line को मैं नीचे तक बढ़ा देता हूँ, और यह curve जो है, वो उपर का half portion चाहिए, तो मैं इसे trim कर देता हूँ, ओके, again polyline यूज़ करूँगा, मैं यहां से, यह वाला एक, first, इसको tr double enter, trim, again PL for polyline, यहां से एक और step दिखाई दे रही है, थोड़ी image clear नहीं है, तो आप थोड़ा adjust कर लीजिए, ओके, तो यह वाला तो नीचे तक जा रहा है, तो यहां तक ले लेंगे, हम इसे, इसी के line में रहेगा, तो अच्छी बात है, इसी के line तक रखिये, और फिर यहां से, same इसी तरह का हम, बनाने की कोशिश करेंगे, यह आ गया, तो यह हमारा one step, यहां पर एक step, यहां पर एक step, और एक चाहो तो एक और बना सकते हो, यहां पर, इस तरह से polyline, इसी के straight line में, तो यह भी हमारा हो गया, अब इन्हे mirror कर दीजिए, एक, दो, तीन, चार, म, आई, enter, center line, enter, ओके, अब यह center line आप, डिलीट कर सकते हो, इसे भी, डिलीट कर सकते हो, याद रहें कि, एक्जैक्ट सेंटर में चाहिए, यह आगे हमारा बन चुका है, अब यह जो नीचे आपको, rectangles नजर आ रहे हैं, इन्हें बनाना है, तो, REC for rectangle, अब इन rectangles को हम, देखे किस तरह से, इसके बराबर में बनाएंगे, इसे track करेंगे, इस तरह से, यह हमारा, यहां तक, bottom तक आ गया, again इसमें, offset कर देते हैं, O for offset, double enter करेंगे, O double enter, double enter करने के बाद, अंदाजे हम इस तरह से, छोटा यहां पर, rectangle बना देंगे, इसी को mirror करेंगे, एक side बना के, mirror करना है हमें, यहां पर भी एक, rectangle है, इसी equal बनाएंगे हम, और इसी, इसी से track करेंगे, यहां पर, यहां से तो यहां तक, O double enter, यहां से अंदर के तरफ, यह हो गया, इसी को यहां पर हम, इधर side का बनाना चाहिए था, ठीक है, इसको mirror कर देते हैं, select, M, I, enter, और इस center line हमने, delete कर दी, ठीक है, इसका तो यह midpoint है ना, हमेरे पास, यह midpoint यहां से यहां तक, enter, तो देखते हैं सही आया भी नहीं, आया या नहीं, यहां पर थोड़ा सा, offset लग रहा है, ठीक है, इसको भी हम, copy कर लेते हैं, ठीक है, यहां पर थोड़ा सा, इसको हम, move करके, सही position करते हैं, इसको भी थोड़ा सा, move करके, अंदर ले लेते हैं और बाखी के यहां पर ढालने की जुरत नहीं है ऐसी को कौपी करके रख सकते हो फिर अभी कापी कराना थो अभी कौपी करके रख सकते cache 3D बताने के बाद भी कौपी कर सकते आप तो दोनों मिधर्स हैं आपके पास उधर साइड भी चाहिए आपको तो उधर साइड भी M I Enter मिरर कर लीजिए इसी से अरे यहां पर डबल डबल आ गया है यह डिलीट कर देता हूं मैं इसको मिरर करना है सिर्फ M I Enter Center Line, Enter यह portion इदर आ गया है 3D में बनाने के बाद भी मिरर कर सकते हो नहीं तो यहां पर काम हमारा बढ़ जाएगा 3D में बनाने के बाद इसे हम मिरर करेंगे एक साइड का सिर्फ हम बनाएंगे यहां पर तो यह दोनों हो गया अब हमें इसे 3D में कनवर्ट करना है तो 3D में कनवर्ट करने से पहले अगर आप यह चीज़े डिलीट कर देते हो तो कोई प्रावलम नहीं यह कर आप डिलीट कर दीजिए यहां से अब यह जो portion है इसे आप प्रेस पूल कर सकते हो तो मैं इसे shift प्लस middle mouse से और्बिट कर लेता हूँ आप प्रेस पूल करूंगा इसे करेंगे हम 0.1 यह 0.1 पर प्रेस पूल यह वाला आएगा यह portion थोड़ा capture नहीं हो रहा है कोशिश करते हैं फिर से अगर नहीं हो रहा है तो आप पिक बॉस को छोटा भी कर सकते हो ठीक है तो op for option आप जाएए यहाँ पर selection pick box छोटा कर लीजिए ओके अब प्रेस पूल करके देखिए प्रेस पूल और यह section हो गई नहीं क्यूंकि यहाँ पर तो कोई line ही नहीं है ओके इससे हम प्रेस पूल नहीं करते हैं यह वाला अलग से प्रेस पूल करते हैं इसको इसको हम point 2 कर देंगे ठीक है यह point 2 आ गया फिर यह वाला portion यह वाला करेंगे again point 1 ओके और यह वाला portion again point 2 कुछ इस तरह का यह दिखेगा अब यहाँ पर भी करेंगे same point इसी तरह का नीचे भी है तो नीचे भी हम अगर इसे copy कर लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा select co enter तो यहाँ पर मैं इसे रख देता हूँ चलिए अब हम इसे press pull कर लेते हैं point 1 enter point 1 enter फिर यह बीच का section यह वाला यह वाले point 1 ही कर लेते हैं और यह उपर का point 2 कर लेते हैं ओके अब यह सब चीज़े हैं इन्हे point 2 कर दिजिए इन्हें भी point 2 sorry यह शाई से नहीं आया point 2 enter यह वाला भी point 2 enter आप अंदर भी एक point 1 rectangle रख सकते हो ठीक है ताकि इसमें भी आप कुछ material डाल सको तो वैसे जरुरत नहीं है आप रखते हो तब भी चलेगा नहीं रखेगे तब भी चलेगा point 2 point 1 ओके यह आ गया देखिए यह बन चुका है हमारा अब सेम यह वाला portion हमें इधर side में भी mirror करना है या फिर आप 3D जब direct उसमें रखोगे तब आप उसे copy कर सकते हो सेम इधर भी चाहिए हमें तो हम front view से यहां पर copy कर लेंगे co enter copy कर रहा हूं ताके मैं exactly सेम रख पाऊं यहां पर अब इनको move करके हमें यहां रखना है और mirror कर देना है तो इन्हें हम copy करेंगे अब यहां पर बहुत सारे portions हैं यहां पर line अल्रेड़ी है तो हम co for copy इसी line को use करते है इस line के midpoint को यहां पर midpoint आएगा यहां पर रख देंगे अब यह perfect आया अब mirror करेंगे पीछे side और side में भी तो mirror करने के लिए UCS double enter सबसे पहले UCS double enter plane को top में रखना है उसके बाद इन सब को mirror करना है तो यहां पर हमें select करना कैसे है इसे select करना है left to right left to right इस तरह से यह select हो गया देखिए कुछ lines भी select हो रही है ठीक है कोई problem नहीं MI for mirror मिड़ पॉइंट लीजे इसका चली यही मिड़ पॉइंट चलेगा पीछे देखिए अब यह आगे आगे पीछे का काम हो गया आप side में चाहिए हमें select MI मिड़ पॉइंट से यहां तक मिड़ पॉइंट कर देखिए एंटर यह आगे यहां पर अब इससे मिरर करना है दूसरे साइड में मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट में इससे देना होगा इससे कैसे लाएंगे 45 डिग्री में हम लोग तो इससे 45 डिग्री में मीरर करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं इससे करते हैं कॉपी करते हैं बाहर इससब टूडी पॉशिन डिलेट कर देते हैं तो यहां पर मैंने इससे कॉपी कर लिया है अब मैं इससे क्या करूंगा रूटेट करूंगा 45 डिग्री में क्यूंकि यह हमारा 45 डिग्री है जो वाल है वो 45 डिग्री में तो इसके लिए मैं इससे सेलेक करूंगा और 45 डिग्री रोटेट करूंगा टॉप यू से रोटेट करेंगा तो ज्यादा अच्छा होगा टॉप यू अब इसससे सेलेक करेंगा आर वो डायरेक्ट टूडी वला रोटे को आफ कर देते हैं तो 45 इस डिरेक्शन में चाहिए हमें यह मतलब हमें यह clockwise चाहिए तो माइनस 45 माइनस 45 माइनस 45 clockwise के लिए माइनस 45 यह आ गया ओके अब इसे हम मैच कर सकते हैं यहां पर हो गया हमरा का सियो फॉर कॉपी इसका मिड़ पॉइंट रहे मिड़ पॉइंट तक हम आपने डिलीट कर दिया है लाइन जरुरत थी यहां पर अब क्या करते हैं एक लाइन रॉग करतें इस पॉइंट से इस पॉइंट तक अब हम इस से करते हैं एंपर मूफ फिर कॉपी मेंड़ पॉइंट यहां पर रख देंगे बस हो गया साइड का फेस भी हमार रेडी है अब इसको मिरर कर देंगे अब मिरर करने के लिए एक दो तीन चार पांच छे चीजे इनको ग्रूप कर देता हूं मैं जी फॉर ग्रूप जी एंटर एक ग्रूप हो गया इसको भी इनको भी ग्रूप करता तो अच्छा रहता पहर रही बार-बार किसी को सिलेक करने की ज़रत नहीं पड़ती जी फॉर ग्रूप ठी जाने दो इसे मिरर कर देते हैं मिरर एंटर मिड़ पॉइंट कोई भी मिड़ पॉइंट ले लिजे और थो आन यह दोनों हो पीछे साइड भी आ गए तो चारो कॉर्नस में अबर हमारा आ चुका है है ओके नाओ कि नाओ अब हमें क्या करना है इसके जो पिलर्स है वो और यह बीच का जो पॉर्शन है बीच में जी डॉम है यह सारे चार हमें यहाँ पर लूप है को लगाने है तो यह वाला मैं बनाने नहीं हाला हूँ यहाँ पर हमारे पास रेडि है आल रेड़ी तो उसी को मैं स्केल करके यहाँ पर यूज करूंगा तो कैसे यूज करता हूँ देखिए इसको मैं mentalalsoिक कर देता हूँ Raptal साव зах addresses यह वाला हम यू एन जी कर देते हैं अन ग्रूप, यू एन जी फॉर अन ग्रूप, अन ग्रूप हो गया, अब यह वाला, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे चीज़ें, कॉपी कर लेता हूं, इनका एक ग्रूप प्रेडी कर देता हूं, यह अलग से ग्रूप हो गया, अब इन्हें आप रख सकते एक ग्रूप में, अब अगें मैं यह वाली चीज़ें, को वापत से ग्रूप कर देता हूं, जी फॉर ग्रूप, जी एंटर, यह तो हुआ ही नहीं, जी फॉर ग्रूप, अब यह हमारा आ गया है अब इसको हमें स्केल करके बड़ा करना है और उसको हम अपने ताजमेल में यूज करेंगे ठीक है तो कैसे बड़ा करेंगे देखिए इसको अगेन में हाइड कर देता हूं यह इसके विज़े से थोड़ा कम्प्यूटर है स्लो चलने लगता है राइट क्लिक राइट क्लिक राइट क्लिक राइट क्लिक राइट क्लिक राइट क्लिक राइट कर देता हूं राइट कर देता हूं है इसको स्केल करेंगे स्केल भी करेंगे तो हम इमेज का इस्तमाल करके करेंगे एंप फॉर मूफ यह पॉर्चन था हमने वैसे से स्केल में बनाया नहीं था तो थोड़ा बड़ा चोटा होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है सेलेक्ट स्केल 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 डायरेक्ट हम कमांड टाइप करते हैं यह 2D स्केल कोई भी मिड़ पॉइंट देजिए और यह तो जादा बड़ा दिखा रहा है मैं 2 डाल देता हूं डबल हो गया नाई यह कुछ जादा ही बड़ा हो गया 3D स्केल लेते हैं इसको कर देते 0.6 एंटर और बड़ाच करना पड़ेगा स्केल चलेगा स्केल 1.2 कर देते हैं और बड़ा इसको मूव करके हम इसके बॉटम में रख देते हैं यहां से थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं अगें 1.2 एंटर ठीक है यह जो है अमने लगभग इक्वल कर दिया है इतना बड़ा हमारा होना चाहिए है थोड़ा ज्यादा है हमने स्केल के हिसाब से काम नहीं किया था तो यह थोड़ा सा हैट में ज्यादा है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं इसको हम यहां पर फिक्स कर देते हैं हाइट में हम इसको नीचे से कम कर सकते हैं नीचे से इसको press pull करके इसको कम कर देंगे प्रेस पूल यह जो हैइट है इ ओके नाव फ्रेंट यू से देखिए अब इसकी हाइट सही आती है या नहीं अगर लग भग यह ठीक है अभी भी हाइट ज्यादा है चलेगा कोई प्रॉब्लम नहीं हम इसको तो ऐसे हमें टॉप यू से थोड़ा सा रखना पड़ेगा टॉप यू मिलेने के बाद यहांपर सिलेक्ट सी ओ इंटर कि एक मिदょzeniu नोग कि और इसको हम पाल कि इसको यहां रखते हैं कि इसको उपर करना पड़ेगा ठोड़ा और यह नज़र नहीं उपर कर देते हैं हमारे ताज मेहल से ऊपर पूर्ट यू में जाता हूँ देखें मैं किस तरह से पूजिशन कर रहा हूं इसे क्योगी यहां पर हमारे पॉइंट नहीं है कोई इससलिए बागी कुछ नहीं इसको मैं पहले प्रण्ट यू से बराबर कर लेता हूँ इमेज भी देखते हैं इसी तरह का है या नहीं ठीक है इन दोनों के पीच में इन दोनों के पीच में रखूँगा अब इसे मैं कॉपी सियो एंटर सारी मिरर कर देंगे इसे सारी उपर से पोजिशन करना है हमें इसे अब उपर से टॉप यू देखेंगे और टॉप यू से यह यहां पर है तो इसको अंदर ले लेंगे ओके ठीक है यह आगे अब इसे हम मिरर कर सकते हैं एम आई फॉर मिरर एम आई एंडर मिड़ पॉइंट यहां से तो यहां तक अब दोनों को सेलेक किजिए एम आई एंटर और थो आउन एंटर तो यह चार रख दिया है एमने चारों चीज़ें कि अंके हाइट वगेर देख लेते हैं फ्रेंड से अंदर जाना चाहिए या नहीं हाइट थोड़ी ज्यादा लग रही है हाइट थोड़ी नीचे जाना चाहिए तो अब हमें एक काम करना होगा यहां पर यह जो हुआ है नीचे हमारा बेश जो है इसको औफसेट करना होगा ऑफ़ ऑफसेट डबल एंटर कर देते हैं इसको औफसेट अंदर की तरफ कुछ 3 का offset कर देते हैं ठीक है यह जो rectangle है इसको copy करते है co for copy और कोई भी एक corner से copy कर लिजे और इसको यहाँ पर रख दीजे यहाँ पर match कर दीजे अब यह वाला जो है हमने rectangle दिया है इससे हम solid अब प्रेस पूल करेंगे से इस portion को नीचे की तरफ इसको हम करेंगे 3 units नीचे की तरफ प्रेस पूल ठीक है 3 unit नीचे की तरफ तो यह railing टाइप में बन गया देखिए अंदर की तरफ railing टाइप में material रिमू हो गया और railing बन गया अब हम इन चारों को front view से नीचे की तरफ मूफ कर देंगे सिलेक्ट सिलेक्ट एम फॉर मूफ यहां से और थौन होना चाहिए त्री यूनिट थ्री एंटर त्री यूनिट मूफ कर दिया हमने अब यह ठीक लग रहा है प्रपोर्शन में अब देखिए यह हमने तो यह शेप बनाया हुआ है डूम का अपर पार्ट तो इसी को स्केल करके बढ़ा करेंगे और हम इसमें यूस कर सकते हैं टॉप में तो सेम उसी को यूस करेंगे हम लोग उपर वहां रखने के लिए ठीक है तो इसी को हम कॉपी क करेंगे तो इसको यू एन जी यू एन जी फॉर अन ग्रूप यह जो है इसको कॉपी करेंगे सी ओक पॉर कॉपी सेंटर कोई भी सेंटर यहां पर मिले तो ले लिए यह सेंटर मिल रहा है उपर कई ले लेता हूं उपर का सेंटर ले लिया यहां पर रख देंगे यहां पर जो भी सेंटर मिलेगा अब यहां पर नीचे का सेंटर मिल रहा है अब यह कहां चला गिया नीचे इसको थोड़ा उपर करना पड़ेगा ठीक ही यह उपर आ गया अब इसको पहले स्केल कर लेते हैं ठीक से स्केल इसका प्रपोर्शन देखते हैं यह इतना ठीक लग रहा है हुझे तो अंदाजे मैंने इसको स्केल कर दिये क्लिक करके यह तो वहाँ पर प्लेस ही नहीं हुआ अगेन मूफ करता हूँ इसे यहाँ से इसको उपर करेंगे ओके ताज मेहल में देखिए प्रपोर्शन सही लग रहा है मुझे यहाँ पर और यहाँ पर तोनों का प्रपोर्शन सही है अब उपर का बस हमें यह जो चांद बनाया हुआ है यह प्रपोर्शन बनाना है इसका स्केज तो हमने रखा हुआ था बट पता नहीं अब कहां चला गया हम फिर से बना लेंगे उसे डिलीट कर दिया तो शायद मैंने तो बस अब उपर का बनाना है और इसमें मटेरियल वगेरे हमें डालना है बागी काम हमारा हो गया इसको अगेन ग्रूप कर देता हू अब यहीं से बना लेते हैं हम लोग यहीं से हम बना सकते हैं बॉटम से उपर तक अब यहां से एक लाइन अगेन यहान आ गयी यहां से A for Arc और तो आफ कर दीजे इधर का शेप नजर नहीं आ रहा इधर का शेप नजर आ रहा रहा इधर करते हैं फिर A for Arc फर्सट पॉइंट सेंड पॉइंट थर्ड पॉइंट लाइन यहां तक अगेन A for Arc यहां से यहां तक मिड़ पॉइंट यहां से मिड़ और फिर लास्ट अगें एल फॉर लाइन यहां से उपर यहां से अगें ए फॉर आर्क फिर अगें एल फॉर लाइन यहां से इस तरह से यहां से उपर अगें ए फॉर आर्क यहां से तो यहां तक फिर अगें एल फॉर लाइन यहां से इसे फिर उपर यहां से ए फॉर आर्क अगें एल फॉर लाइन ए फॉर आर्क बाहर बाहर आना है पहले लाइन से उसके बाद ए फॉर आर्क फिर यहां से अगें इसको मैं पूरा ही ले लेता हूँ और ए फॉर लाइन अब यहां पर ए फॉर आर्क चांद के लिए फॉरस्ट पॉइंट अर्ड पॉइंट फॉर्ड फॉर आर्क फॉर्स्ट पॉइंट फॉर्ड पॉइंट थर्ड पॉइंट अब इसके बाद भी एक शेप है यहां से ऐसे A for Arc अगर आप द्यान से देखेंगे तो यह एक इस तरह का नजर आता है TR double enter यहां पर एक trim अच्छे से कीजिए यहां पर एक trim कीजिए और यहां पर एक अच्छे से trim कीजिए यहां पर line होगी तो यहां पर भी अच्छे से यह trim कर लेज़े इनकी ज़रत नहीं है हमें half portion चाहिए only यह हमारा ड्रॉव हो चुका है half portion यह delete ओके इनको j for join यह तो चांद तो flat ही होगा यह चांद flat है तो चांद को हम draw नहीं करेंगे चांद को flat बनाएंगे हम लोग बाद में बनाएंगे उसको उसको रहने देते हैं बाकि सब select करके join कर देते हैं j for join और इसको revolve axis यह center line यह आ गई अब यह जो है चांद इसको mirror इसको फिर से बनाता हूं मैं यह for arc first point second point third point space first point second point and third point तो यह दोनों आ गया इसको join कर देते हैं अब इसे extrude करना है बस थोड़ा सा extrude point 0.03 enter तो यह top का portion बन गये इन दोनों को union कर दीजिए union इसको और चांद को enter यह आ गया अब इसे move करके m4 move midpoint इसको top में रख दीजिए इसको कहां पर center मिलेगा दो तीन मिल रहे हैं यहां पर एक मिल रहे हैं तो इसको थोड़ा नीचे कर लेते हैं एंपर मूव और थो आन ओके यह आ गया यह टॉप का पार्ट थोड़ा आप अच्छा से बना पाएंगे तो और भी अच्छा होगा शेडिड में देखते हैं ठीक है अच्छा लग रहा है यह देख सकते हूं तो लगबग हमारा रेड़ी कंप्लीट होने वाला है तो जितना मैंने आपको दिखाया था उससे ज्यादा डिटेल में मैंने इसमें बनाया है इसलिए हमें यहाँ पर टाइम भी ज्यादा लग रहा है कंट्रोल एस करके सेव कर देता हूं ताके हैंग होने पर हमारा डिलीट न हो जाए अब बचा क्या तो यह पिलर्स यह जो वर्टिकल पिलर्स यहाँ पर नज़र आ रहा है वह इमेज में दिखा देता हूं मैं आपको यहाँ पर जो पिलर्स हैं यह वाले हमें बनाने बस लास्ट पॉर्शन तो इसके लिए हम लोग डोम हमारे पास है उपर का पॉर्शन भी हमारे पास है बस हमें यह वाला पॉर्शन बनाना होगा और नीचे का ओक्टेगॉन हमें बनाना होगा ठीक है तो यह ओक्टेगॉन और उपर का यह जो पॉर्शन है वो हमें यहाँ पर बनाना है ठीक है त तो देखिए मैं कैसे बनाता हूँ, पहले तो मैं AutoCAD में आ जाता हूँ, यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है यह सारी चीज़ें, यहाँ पर है, इसका Size हमें यहाँ से मिल जाएगा Scale, अब यहाँ पर मैं 2D Sketch draw करता हूँ, छोड़ा सा, एक Line draw करूँगा, सेंटर से मुझे Height की जरुरत है, तो मुझे Height मिल जाएगी, यहाँ से तो यहाँ तक, और इसकी Width यहाँ पर, यह Top की Width मिल जाएगी, अब आप इसमें अपने According इसको Shape को बना सकते हैं, जैसा हमने बनाया था पिछली बार वैसे यह बनाना है, जैसा कि हमने Dome का बनाया था उस तरह से, तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, A for Arc यहाँ से, यहाँ थोड़ा छोटा कर देता हूँ, इस Line को, A for Arc, Ortho Off, थोड़ा सा इस तरह से मैं इसको कम कर देता हूँ, इस तरह से, यहाँ से, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं, और उसके बाद यहाँ से, A for Arc अगेन, पॉस्स पॉइंट, सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, इस तरह से, यह आर्क हमने बनाया, आप इसके अंदर का भी आर्क बना लेते हैं, फॉस्स पॉइंट, सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, एल फॉर लाइन, यहाँ से लाइन आएगी, और यहाँ से हम इस तरह सिधा सिधा क्लोज कर देंगे, ओके, इस लाइन को अब में डिलेट कर देता हूँ, यह हमारा रेडी है, इसको ट्रिम, तो इतना ही बनाना है, अब यह बना के इसको रिवाल्व, रिवाल्व कर देंगे, सॉरी, जॉइन करना जोरी पहले है, जे फॉर जॉइन, अब इसे हम रिवाल्व करेंगे, रिवाल्व से एक्सेस ही यह वाला, सॉरी, यह नहीं हुआ, सिलेक्ट revolve axis कुछ तो problem है इसमें means इसमें हो सकता है कि कुछ कहीं पर distance हो gap हो और अगर gap का पता नहीं चल रहा है तो हम क्या करते हैं पिछले बार किया था bo for boundary bo enter पॉली लाइन या फिर पिक पॉइंट क्लिक एंटर यहां पर दो पॉली लाइन्स आया होंगे यह वाला और एक यह वाला ठीक देखते कौन सा रिवाल्व होता है ठीक यह हो गया अब इसमें हमें टॉप यू से भी वर्क करना पड़ेगा तो इसे में साइड में ले लेता हूं अब इसमें हमें टॉप यू से भी एक शेप ड्रॉप करना पड़ेगा जैसा हमने डॉम के उपर के पोर्शन में किया था वैसा है से अब यहां पर अब यहां पर हम ड्रॉप करेंगे साइड में एलफ और लाइन पहले तो इसका लेंथ हम मेजर कर लेंगे वन पॉइंट यह वन है एक्चुली है टोटल डिस्टन्स जो है वो वन है लफ और लाइन एल एंटर लाइन कर देंगे वन एम होरिजॉंटल दैन इसके स्ट्रेट लाइन द्रॉब करेंगे ऐल पॉर लाइन जैसे हमने बनाया था वैसे ऐल फॉर लाइन ओर थो ओफ सेम यहां पर प्तला सी लाइन ऐल एफ़ और आर्क फस़पांट सेंड पंट एंड थर्ड पॉंट का अंदाज ले लिया दोनों को मेरर कर देंगे M I for mirror, enter, L for line, ये complete हो गया है, अब middle delete, join, J for join, ये हो गया complete, अब इसे extrude करेंगे हम, इसको extrude, बस कुछ ही distance पे, ज्यादा बड़ा तो है नहीं, तो ये ले ले लेते हैं, अब इसको move करेंगे, midpoint से move करते हैं, कहाँ पर है वो, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है तो इसके midpoint पर यहाँ पर रख देंगे हम लोग, पूरा उपर से नीचे तरह यह intersect होना चाहिए, एंपर move, ortho on, उपर की तरफ यह इस तरह से intersect, अब array करेंगे, array करने से पहले, UCS, double enter, अब इसे select, array, midpoint, 6 की जगह यहाँ पर, देखते कितने feet आते हैं, 20 कर दिये हम इने, ओके, perfect, 20 feet आ रहे हैं, skip कर देंगे, solid, subtract, solid में जाएंगे, यहाँ पर भी है, solid, subtract, बस अंदर का पहले portion select कीजिए, enter, अब बाहर के सभी, यहाँ पर इस तरह से, enter, यह complete हो गया, देखें, यह थोड़ा से बाहर क्या रहा है, ओके, थोड़ा से यहाँ पर, बाहर में, material रहे गया है, तो इसके लिए अब क्या उपाया है, अब देखें, यहाँ पर पूरी तरह से intersect नहीं हो पा रहा है, इसको थोड़ा समय क्या करता हूँ, प्रेस पूल कर लेता हूँ, यह जो फेस है, इसको थोड़ा सा extend कर देता हूँ, अब देखते हैं, क्या होता है, select array, midpoint, 20, solid subtract, अंदर का portion select कीजिए, enter, और इन सब को select कर लिजिए, enter, यह होगे, देखें, perfectly done, अब जो इसके उपर जो dome shape का बना हुआ है, उसके लिए तो मैं यहाँ पर बना बनाया ही इस्तेमाल करूँगा, हमारा dome, ung for ungroup, इसको ungroup करने के लिए, क्योंकि हमने group करके रख़ा हुआ है, तो इसमें अब यह वाला use होगा, और इसके उपर का portion use होगा, यह वाला और यह वाला बस, दोनों ही चीज़ है, see you for copy, तो यहाँ से मैं ले लूँगा इसे, और इसके midpoint पर कहीं पर तो रख दूँगा, और यह बहुत ही बड़ा है, तो इसे हम scale करेंगे, select scale, तो scale करेंगे, midpoint, तो यहाँ पर मैं कर दूँगा, 0.2, enter, 0.2 से भी छोटा होना चाहिए, select, select, scale, अब यहाँ पर मैं 0.7 करता हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा सा इसके अंदर कर देंगे, sorry, ओके, यह बाला, इस तरह से अब इसको move करेंगे सब को, ओके, आ गया, यह मरा हो गया, ठीक है, इसको थोड़ा और बड़ा होना चाहिए, इसमें, इसमें 1, 2, 3, 4, इस तरह के हैं, ठीक है, एक और मैं बना लेता हूँ, जिसमें हम बड़ा यूज़ कर पाएंगे, इसको front view में जाते हैं, एक और हम बनाने वाले हैं, इसमें, सबसे पहले तरह सेंटर लाइन, हाइट के लिए, उसके पाथ, see for circle, यहाँ पर first circle, यहाँ पर second circle, यहाँ पर third circle, इसके बीच बीच में भी circles हैं, दिखाए दे रहे हैं वाँ पर, और कैसे हैं, उपर arrow shape है, यहाँ पर भी एक circle है, इसको हम क्या करते हैं, यह वाला, यहाँ पर touch कर देते हैं, M for move, यह वाला यहाँ पर, इस दोनों को M for move, इस तरह का कुछ portion है यह, M for move, M for move, आब इसके उपर हम क्या करेंगे, एक पॉली लाइन लेता हूँ, PL for polyline, और थो off, and then A for arc, polyline से arc भी draw कर पाएंगे, यहाँ से थोड़ा से thickness रखना जुरूरी है, यहाँ पर मैं join कर देता है, अब यह वाला trim करना, यहाँ से जुरूरी है, यह तो trim होना चाहिए था, इसके लिए हम, हमें थोड़ा से यहाँ पर, यह कुछ इस तरह से करना होगा, वरना यह ठीक से, revolve नहीं होगा, थिकनेस होनी चाहिए, A for arc, L for line, TR double enter, trim trim, यह trim इस तरह से, थोड़ी से thickness के साथ, इन्हें बना दीजिए, मैं यहाँ पर भी एक line डाल लेता हूँ, ताकि यह अच्छे से trim हो पाए, इस तरह से, यह बन गया, यह line trim extra, उपर तो हो गया काम, तो यह height देखते हैं, इसकी सही आई भी या नहीं, तो यहाँ से height, total उपर तक, अभी भी थोड़ी कामी है, मगर इससे ज़्यादा है या नहीं देखते हैं, यह तो इससे भी छोटी होगी, इसको join करके, revolve करके देखते हैं, join, इस join नहीं हो, अटीक से, दोनों को select, j for join, okay, revolve, revolve नहीं हो रहा है, type, bo for boundary, pick point, enter, तो अगर revolve नहीं होता है, कोई portion, तो आप boundary कर लीजिए, उसको revolve कीजिया, यह नहीं हो रहा है, इसको try करते हैं, यह हो रहा है, यह boundary ready होई, इसको try करते हैं, यहाँ पर रख कर, इसको scale कर देंगे, scale, base point, यहाँ से छोटा कर देंगे, इसे, m for move, ortho on करके, move करना है, ठीक कोई बात नहीं, यह हो गया हमारा, अब इन्हें हम, g for group करेंगे, और इसे, अब हमें, पिलर बनाना है, hexagonal, यह जो hexagonal pillars है, इसे बनाना है, और यहाँ पर हमें, 6 type के पिलर हमें, लगने वाले हैं, तो, अब मैं इसे, UCS double enter, तो यहाँ पर मैंने, कुछ extra चीज़े, hide कर दी हैं, ताकि हमें clear, यहाँ पर नज़र आए, तो आपको पता ही है, hide कैसे करते हैं, तो बहुत सर चीज़े, मैंने hide कर दी है, अब यहाँ पर हमें clear image नज़र आ रही है, तो इसमें अब हमें क्या करना है, यहाँ से आ जाना है, टॉप यूँ में, टॉप यूँ में आने के बाद, यहाँ पर हमें क्या करना है, इसके एक polygon बनाना है, polygon के लिए मैं type करता हूँ, pol, enter, यहाँ पर मैं shades of grey रख देता हूँ, pol for polygon, अब यहाँ पर number of sides, 8 रखना है, क्योंकि हमें octagon बनाना है, तो 8 number of sides, अब यहाँ पर click करता हूँ, circumscribed और अंदाजे बनाना है, छोटा सा इन दोनों के बीच, यहाँ पर corner पर जितना आपको gap मिल रहा है, उसी के according में बनाना है, इसमें हमें छोटा सा gap है, तो हमारा लगभग इतना अगर हम बनाते हैं, इतना छोटा octagon तो यहाँ पर fit आ जाएगा, तो यहाँ पर हमारा main इतने portion में fit आना चाहिएगी है, तो इतने portion में fit आने के लिए इतना समय ने octagon बना दिया, distance मैं बता देता हूँ आपको, यह लगभग मेरा है 1.36, 1.36 का है तो अंदाजे बना दिया, और इसको एक नहीं दो बनाना है आपको, तो मैं move करके इसको यहाँ पर place करके देख लेता हूँ, कितना बड़ा हो रहा है, तो यह थोड़ा इसके अंदर भी आ रहा है, देखें यहाँ पर जा रहा है, तो इसको हम थोड़ा again control Z कर देता हूँ, इसको offset करूँगा मैं, O double enter, और इस पर click और अंदर की तरफ थोड़ा offset कर दूँगा, तो दो polygon हमें जरूरत है, अब दो polygon क्यों लगने वाले हैं, यह मैं आपको बाद में बताऊँगा, तो यह दो polygon, यहाँ पर white की जगह आप red कर सकते हो, ताकि आपको अच्छे से नजर आए, तो यह अब हमने दो polygon बना दिये, अब इसमें से देखिए हम कैसे काम करेंगे, याद रखिए 1.36 और यह अंदर वाला छोटा है, distance में बता देता हूँ, इसका भी आपको, यह 1 क्या सपस है, वन एम या फिर वन यूनिट जो भी होगा, तो यह हमने बना लिया है, अब इसकी इसे हमें प्रेस फूल करना है, तो इसकी हाइट हमें पता होनी चाहिए, पिलर्स की हाइट अब हम पता लगाते हैं, तो शेड्स ओफ ग्रे में हैंग हो रहा है, यहाँ पर हम फ्रेंट व्यू फ्रेंट यह देखिए, यह पिलर्स हैं यहाँ पर, तो मैं L4 लेता हूँ यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, तो इसकी हाइट हमें पता लग जाएगी, तो यह जो हाइट है लगबग 33 ले लेना है आपको, यहाँ पर अगर आप मेजर करते हो, तो यह आपको मिलेगी 33 ओके 33 ले लेना है, और यह जो बीच में यहाँ पर में डॉर पर दिया हुआ है, वो है लगबग 30, 9, लगबग 40 ले लिजे इसको, तो यह 33 और दूसरा वाला 40, तो 40 और 33 के हिसाब से हम यहाँ पर इसको प्रेस पूल करेंगे, तो यह देखिए, प्रेस पूल या फिर एक्स्टूड भी कर सकते हो, इसको मैं पहले कॉपी कर लूँगा, दो चाहिए हमें, एक 33 के लिए, एक 44 के लिए, तो दो हमने ले लिया, अब इसको मैं अंदर वाले को सिलेक करूँगा, एक्स्टूड इसको करूँगा, मैं 33, एंटर और उसके बाद फिर, इसको अंदर वाले को एंटर, 40, एंटर, तो यह दोनों हो गए, अगेन इसको मैं एक्स्टूड करूँगा, इसको करेंगे कितना करेंगे देखते हैं यहां पर अंदाजे यहां पर मैं 0.3 कर लेता हूं इसको भी 0.3 एक्स्टूड प्रेस पुल नहीं होगा याद रखे 0.3 अब यह दोनों हमने रेडी कर लिया है फ्रेंट यू में जाता हूं मैं अब इन सब को मूफ करके और्थो आफ यहां पर रख देता हूं इसके इक्वल में हमारे ताजमेल के इक्वल में यह थोड़ा सा शेडेड रेड कलर में नज़र आ रहा है ठीक है तो अब करना क्या है देखिए इसमें हमें अब मेजर करना है इसमें कितने मैं आपको एक इमेज दिखा देता हूं तो यहां पर आप देख सकते हो बीच में आपको यह सारी चीज़े नजर आ रही है यहां पर भी है तो यह इसके लिए हमने इसमें इसमें और इसमें इसमें फॉर तो इस तरह से हम कॉपी करके इसको पांच और चार डाल देंगे इसमें ओके हैज तो यहां पर मैं कि जो बॉटम में हमारा इन दोनों को सेलेक्क करोंगा और सी ओं एंटर एंटर क्लिक तो direct मैं यहां पर first एक रख देता हूं यह देखिए हमने रख दिया यह दोनों आपको नजर नहीं आ रहा होगा realistic shades with edges कर दियो ताकि आपको नजर आये co for copy अगेन अब नीचे की तरफ चार रखने हमें इसके नीचे तो यहां से मैं नीचे रख देता हूं चार तो यह हो गया एक यह दो ज्यादा हो गया यहां पर एक रखता हूं अब थोड़ा सा मुझे इन्हें adjust करना होगा M for move नीचे कर देता हूं थोड़ा इसको भी थोड़ा सा M for move तो equal equal दिखना चाहिए सारे दोनों का इसलिए हम एक साथ कर रहे है तो हो तो एक दो तीन चार और इसमें एक और जो यह लंबा वाला मीनार है उसमें एक और आएगा तो इसमें एक और हम डाल देते हैं यह आ गया तो यह बन गया हमारा अब हम यहां पर realistic में आ जाएंगे ठीक है और इसमें यह वाला जो है यह वाला रख देंगे थोड़ा सा इसका color जो है इन मीनार के उपर रख देना है आपको center में यहां पर एक और यहां पर एक center में दोनों के center में हमने रख दिया कि जो octagon है अमने लिया था octagon वह थोड़ा सा diameter में ज्यादा हो गया थोड़ा सा कम लेते हैं तो ज्यादा अच्छा होगा अब इसे हमें बस place करना है तो इन्हें group कर सकते हो इन दोनों को आप ग्रूप करने से आपको selection में तो फाइदा होगा मगर material के वक्त हमें थोड़ा सा problem face करनी पड़ेगी अब इन्हें आप रख सकते हो पहले इनको रख के देखता हूं मैं co for copy midpoint अब midpoint में यहां पर देखिए कहां रखना है इसके बिल्कुल सीधा मतलब यहां पर यहां पर मिड़े रख देता हूं ठीक है इन दोनों के बीच में रखेंगे हम ओके आगे रख देते बाकी कब mirror कर देंगे वैसे भी रखने में ज्यादा मैं fastly रख देता हूं इन्हें रखने से पहले ortho off कर लीजिएगा थोड़ी आसानी होगी तो चारों मैंने यहां पर pillars रख दिये हैं अब last यहां पर corners के pillars यह वाले co enter co for copy यहां से base point अब बस इन्हें corners में रखना है थोड़ा से यह hang हो रहा है इस corner पे एक इस corner पे एक और इस corner पे एक और इस कलर चेंज अब टूडी की तो जरुरत नहीं है हमें तो हम इसे ग्रे कर देते हैं ओके अब इन्हें क्या करें इन्हें मिरर कर देते हैं इन दों को और इन दोनों को M पहले तो UCS डेवल एंटर उसके बाद इनको मिरर करना ठीक रहता है मिड़ पॉइंटर मिड़ पॉइंट इस फेस का मिड़ और थो अन तो सारे पिलर्स मैंने यहां पर लगा दिया देखिए हो गया कंट्रोल प्लस एस सेव और एक कॉपी इसकी सेव कर लेता हूं ताके कोई करप्ट वगेरे हो जाए फाइल तो हमारी ताजमहल टू कर देता हूं ओके यह फाइल्स आपको मिल जाएंगी इस वीडियो के साथ आप डाउनलोड कर सकते हों अब यह वाली जरूरत नहीं है तो मैं इसे डिलीट कर देता हूं इनकी भी जरूरत नहीं है ताके हमारा पीसी थोड़ा सा फास्ट हो सके इसकी भी जरूरत नहीं है तो ताजमहल का maximum proportion हमारा हो गया है अब इसमें हमें बस क्या करना है कि दोर सेसे बड़ी जहां कि दोर्यस बनाने हैं इसमें बहुत संवीड ज dolls from the front size में THE बना बाकी के है बाकी चार दुब अन रहों सायड में बनाणा सायड में है नहीं सायड में है अनहीं सायड में यर नहीं है लक्तुस हर जगा o विंडोस तो हर जगा है डॉर हो नहो तो अब डॉर देखे कैसे बनाते हैं हम सबसे पहले फ्रेंट व्यू में जाएंगे अब यहां पर डॉर तो हमारे पास सामने ही है तो इसमें हमें इसका शेप बनाना होगा अलफॉर लाइन और ग्रे रेड कर लेते हैं इसे ताकि आपको नजेर आये लफॉर लाइन सेंटर पॉइंट बना लेते हैं डॉर का यह हो गया डॉर का सेंटर पॉइंट यह विड्थ यहां से तो यहां तक अब आर्क, एफ और आर्क, और थो आफ, यहां से इस तरह से, अब एफ और आर्क अगेन, थोड़ा से इसको manage कर लेंगे, इसको भी हम, इस तरह से, थोड़ा से ज़्यादा curve लग रहा है, ओके यह हो गया है, तो इसको मैं mirror कर लेता हूँ, बीच का portion delete, join कर लेंगे तो अच्छे बात है, J for join, यह जो है, बन गया, अब सेम देखते हैं, अगर उपर की तरफ भी सेम है, CO for copy, ortho on, सेम ही है, बट इसकी height जो है, वो कम है, तो हम यहां पर एक line draw कर देंगे, और बाकी का trim कर देंगे, इसको अब join कर देंगे, J for join, यह हो गया, यह उपर का, बाकी के यह जो rectangles है, यह window के लिए है, तो अब देखें किस तरह से मैं इनका use करता हूं, यह आ गया, यह आ गया, इनको copy कीजिए, अब मैं इन्हें extrude करने वाला हूं, इन सब को एक साथ ही कर देते हैं, extrude, extrude कर लेते हैं, इसको 3, ओके, इन दोनों को select, M for move, पीछे का midpoint लेते हैं, पीछे का midpoint, आप देखें, आप यहां पर रखेंगे, यह आ गया, अब इन दोनों को select करके, अंदर की तरफ move कर देंगे, इन्हें, अंदर की तरफ हम दाल देंगे, इन्हें 1, 2.5, ओके, यह चला गया, 2.5 अंदर की तरफ, यह box हम रखेंगे, M for move, पीछे का midpoint, पीछे side का midpoint लेंगे, और इसे हम वहां पर रख देंगे, पिलकुल midpoint पर, यह आ गया, तो यह वाला भी हमें अंदर करना होगा, तो इसे मैं अंदर की तरफ, और थो on होना चाहिए, बस, 2.5, enter, 2.5 मैंने अंदर की तरफ इसे कर दिया, ठीक है, अब नीचे भी हमें चाहिए, तो नीचे मैं कैसे रखता हूँ, देखिए, select C, O, enter, कोई भी एक corner का point ले लिजिए, और यहां पर रख दीजिए, sorry, यह सही नहीं हुआ, यह हमने सही तो रखा है न, okay, C, O, for copy, base point, यहां पर, और इसे रख देंगे, यहां पर, okay, यह देखिए, यहां पर भी एक door आ गया है, तो यहां पर और यहां पर हमने ले लिया है, अब हम लोग यहां पर भी करेंगे, यह दोनों और यह दोनों, मैं क्या करता हूँ, यह दोनों, जो है, इनको मिरर कर देता हूँ, सबसे पहले, M, I, Enter, यहां से 45 डिगरी मिरर करेंगे, ठीक है, तो 45 डिगरी का एक्सेस लेना होगा, तो 45 डिगरी का जो एक्सेस है, वो यहां से मिलेगा आपको, थोड़ा इसमें नजर नहीं आ रहा है, मैं यहां पर Shades of Gray कर देता हूँ, अब थोड़ा नजर आएगा, तो अब इन दोनों बॉक्सेस को सेलेक करेंगे, M, I for Mirror, और Mirror लाइन देखें, कौन सी लेनी है आपको, यहां पर यह वाली लेनी है, इसके उपर वाली, इसका मिड़ पॉइंट, यहां से यहां तक Perpendicular या फिर मिड़ पॉइंट, इंटर, तो यह मिड़ पॉइंट देते ही, दूसरे साइड भी Mirror हो जाएगा, देखिए, यह देख सकते हो, यहां पर भी आ गया, तो यह दोनों बॉक्सेस जो थे, वो भी आ चुके हैं, यहां, अब बचा यह 45 डिग्री वाला बस, बस वही बचा है, तो हम क्या करेंगे, स इसे बाहर कॉपी कर लेते पहले, C, O, Enter, Copy, बाहर की तरफ, और थो आउन, बाहर की तरफ, कॉपी कर लेते पहले, उसके बाद Top View, और Top View से हम इसे सिलेक करेंगे, R, O, For Rotate, Base Point दे देंगे, कोई भी Midpoint, और 45, Enter, तो यह आ जाएगा हमारा 45 डिग्री में, ओके, अब इसे हमें यहां पर Place करना है, तो इन दोनों को मैं सिलेक करूंगा, M, For Move, अब हम कैसे Move करेंगे, इन्हें, यह Midpoint लेते हैं, ठीक है, और पहले यहां पर, ओ, Actually, यहां यहां पर रखना है, सही Corner पर रखिए, ओके, Shades of Gray में दिखा देता हूं, तो यहां पर हमने इन दोनों को रख लिया है, मगर इन्हें अंदर भी डालना होगा, यह बाहर है दोनों, तो दोनों को Select करके देखें कैसे मैं अंदर डालता हूं, यह मैं X-Axis में Move करता हूं पहले, इन दोनों को, Select करता हूं, X-Axis, 1.5, Enter, इस Direction में, then Red Axis, 1.5, Enter, तो 1.5, 1.5, दोनों Direction में में Move किया, X-Axis and Red Axis, क्योंकि यह 45 Degree में है, इसलिए 2 Axis में Move करना पड़ा, तो यह Corners में आ गया हमारा, अब इन्हें हमें Mirror करना है, तो इन्हें सब को Select करके हमें Mirror करना होगा, तो हम Shaded कर देंगे, क्योंकि Realistic में काम करना थोड़ा, Shades of Gray में काम करना थोड़ा मुश्किल है, अब Selection करना है हमें, तो ऐसे Select कर लेता हूं, यह Select हो गया, फिर Orbit करेंगे, यहां से यह Select करेंगे, फिर यहां से यह Select करेंगे, अब इसमें जरूरी नहीं है कि आप इसी तरह से Select करो, आप अपना, क्लिक करके भी Select कर सकते हो, ठीक है, इसारे आगे, अब Mirror करेंगे हम इने, एम आई, एंटर, एम आई, एंटर, यह Midpoint यहां से उस Direction में, यह आ गया, यह देखो, आ गया, अब इन सब को हम Select करेंगे, फिर से Select करना होगा हमें, तो यह Select, यह Select हो गए, थोड़ा Select नहीं हो रहा है, क्लिक करके भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, फिर यहां से इस तरह से यह भी, और फिर यहां से यह भी, फिर इन दोनों को भी Select कर लिजे, और फिर इने भी, क्लिक भी कर सकते हो, सेलेक्शन के लिए, ओके, अब लास्ट यह दोनों, अगर गलत सेलेक्ट हो जाता है, तो Shift, Press and Hold, एंड क्लिक, यह गलत सेलेक्ट हुआ, यह अनसेलेक्ट हो गया, अब इसे हम सेलेक्ट कर लाते हो, ओके, सारे सेलेक्ट हो गए, अब हम इसे भी, मिरर, कोई फेस का मिड़ पॉइंट ले लिजए, और इस तरह से आप मिरर करते हैं, मिरर लाइन देकर, यह इधर भी आ गया, अब बस इन्हें, यह दोनों सेलेक्ट कीजए, यह वाला और यह वाला, पिछे साइड वाला भी सेलेक्ट कर लिजए, यह और यह, अब मिरर इन्हें भी कर लिजए, यह सारे इस साइड में नहीं है, तो हम इन्हें भी इस तरह से, यहा से, मिड़ पॉइंट से, मिरर कर ले ऒबेंगे इन्हीं चारों तरफ हमने सारे बॉक्स में और इन पहले तो यह main body select करना होगा, sorry, solid subtract main body select, main body, अच्छे से select कीजिए, main body, enter, उसके बाद यह जो छोटे-छोटे हैं, इन सब को select कीजिए, गलती से अगर गलत हो जाता है, shift, press and hold, shift, press and hold, इसको unselect कर दीजिए, यह वाला, यह वाला, एक-एक करके select करना होगा, दीरे-दीरे, ताकि गलत select ना हो जाए, यह हो गए सारे select, अब enter, press कर दीजिए, इस सारे जो materials हैं, वो remove हो जाएंगे, देख सकते हो, सभी का यहाँ पर, opening और doors यहाँ पर, बन चुके हैं, ओके, तो यह सारे openings हमारे बन गए, इतना याद रखिए, कि यहाँ पर जो हम curve बनाएंगे, इन्हें हमें रखना होगा, क्योंकि इनके लिए door वापस से हमें बनाना है, अब front view से इनके doors बनाने पड़ेंगे, हमें, इनके doors भी हैं, तो यह doors जो हैं, वो भी हमें बनाने पड़ेंगे, तो मैं layers से color red कर देता हूँ, ताके lines हमें नजर आए, अब यह doors बनाने हैं, और windows के लिए grills बनानी है, तो मैं line यहाँ से, यह देखिए, थोड़ा सा hang हो रहा है, I think, 2D wireframe करके देखते हैं, 2D work के लिए, 2D work करते हैं, तो हम 2D wireframe में रख सकते हैं, कोई problem नहीं है, ex for extend, यह हो गया, यहाँ से copy, c o enter, यहाँ पर आ गया, again line यहाँ से, ea, c o for copy, line, co for copy, ex for extend, extend यह ट्रिम, इनको भी trim करना ही पड़ेगा हमें, बाद में, extend, trim, इसको भी copy, एक और line है, यहाँ पर c o for copy, यह हो गया हम रख हम, इस सारे बीच के lines आप trim कर दीजे सबसे पहले, इस तरह का sketch देखना चाहिए, okay, now नीचे के लिए, यह height हमने जो लीवी है, उसी को रखना पड़ेगा, थोड़ा सा बड़ा height हो गया नीचे, ठीक है, इसी को consider करते हैं, c o for copy, okay, l for line, c o for copy, यहां से यहां, यहां, फिर यहां और यहां, अब extra lines trim कर दिजे, यहां पर नहीं चाहिए, यहां पर नहीं चाहिए, यहां पर नहीं चाहिए, अगें ट्रेम यह सारी चीज़े, small grills भी हैं यहां पर, उन्हें भी अगर आप बनाना चाहो, तो वह सारे चीज़े भी बना सकते हो, तो उसके लिए आपको पारिक lines इस तरह से बनानी पड़ेंगी, चलिए, main door के लिए हम बनाई लेते हैं, से पूर्पर लेते हैं, पापका लेते हैं, कर दो हम वेते हैं, वीकिन आपको थारी आपको पारिक गापको भी से बनानी पालर था कर दाने अलाई रेते हैं, बीच के लाइन्स ये सारे ट्रेम ये हो गया अब इसे कॉपी कर सकते हैं और इस तरह से मैं रख देता हूं और बाद में हम ट्रिम कर देंगे एक्स्ट्रा जो भी यहां पर पहराया हुआ है उसे हम यहां पर ट्रिम कर देंगे बीच कर देंगे लाद में वाद में पर लाद आप देंगे आपके यह हो गया हमारा यह तीनो हमने ready किया अब इन्हें press pull करेंगे ctrl plus s save करेंगे इन्हें अब इन्हें हम press pull first frame यह वाली इसमें नजर नहीं आएगी shaded shaded में हम इसे press pull करेंगे इसे हम करेंगे 0.2 तेन इन सब को करेंगे 0.1 0.1 space 0.1 में 0.1 0.1 अच्छे से बनाया होगा तो capture जरूर होगा यह होगा अब यहाँ पर इसको करेंगे सबसे पहले 0.2 enter तेन यह चोड़े-चोड़े sections 0.1 0.1 0.1 0.1 तेन यूनियन इन सब को यूनियन कर देंगे यह वाला यूनियन हो गया अब इसको अलग से यूनियन इसको प्रेस पूल करते हैं 0.1 यह यूनियन है इन दोनों को पहले रखते हैं यहाँ से shades gray कर देते हैं co enter copy कर लिया यहाँ पर रख दिया इसको और इसको और इसको इसके डोर का पॉर्शन का गया इसको अंदर कर देंगे हम लोग 0.2 से और भी करना पड़ेगा 0.5 से कर देते हैं अंदर इसको भी 0.3 0.3 इनफ है अब इसके लिए यहाँ पर हमने बनाया है window के लिए co for copy corner ले लेंगे corner से यहाँ पर रख देंगे इसको भी 0.3 से अंदर कर देंगे हम लोग c o for copy यहाँ से यहाँ यहाँ पर भी और यहाँ पर भी एक corner ready कर लेते हैं हम लोग उसके बाद हम सब तरफ इसको mirror कर देंगे यहाँ पर तो होगा rectangle ओके यह जो rectangle है इसी के साथ हम इसको copy करेंगे तॉप यूँ यह रहा हमारा इसको 45 डिग्री रोटेट और तो ओन 45 एंटर यह आ गया अब इसको रखना आसान हो जाएगा क्यूंकि इसके साथ हमारा rectangle है तो rectangle को पकड़ के हम यहाँ पर रख सकते हैं उपर भी रखना है तो select co enter point उपर भी रख दिया अब बचा सिर्फ यहाँ पर इसके लिए मैं select करूंगा इन दोनों को MI for mirror यह 45 डिग्री यह पर हो जाएगा देखिए आगया यहाँ पर भी अब इन इस corner को हम mirror कर सकते हैं MI enter UCS कर लेते हैं front view top view UCS double enter अब select करेंगे इन है select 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 sorry select MI for mirror यहाँ से कर देंगे mirror यह आगया हमारा अब इन सब को हम mirror कर सकते हैं एक साथ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11, 11 12, 13, 14, इन सब को MI, enter, midpoint, sorry हमारा plane या पर गड़बड होगे, selection में गड़बड हुआ, MI, enter, और यहां पर midpoint देना है, देखिए, यहां पर बहुत सारे midpoints आते हैं, यह face देदेजे, यह आ गया, इस side में आ गया, यह दोनों बच गए, यहां पर, यह दोनों select नहीं हो गया होंगे, इसको copy कर लेते हैं, बाकी के सारे fit हो गए, बस अब इनके भी doors, side में जो doors है, इनको भी हम, यह वाला और यह दोनों, चारो select कर लेता हूँ, और mirror करते हैं, M, I, enter, 45 degree में, यह वाला, यहां से तो, यहां तक, enter, बस 45 degree का line दे दी हमने, यह mirror हो जाएगा, हो गया हमरा, shaded with gray, control plus save, अब थोड़ा सा यह hang हो रहा है, shades of gray में, तो मैं इसमें एक काम करने वाला हूँ, कुछ और portions को hide करने वाला हूँ, shaded में रखता हूँ, यह जो portions हैं, इनको hide करते हैं, यह सारे pillars भी हम लोग hide कर सकते हैं, यह सारी चीज़े hide कर देंगे तो हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा, hang नहीं होगा हमारा main computer, right click isolate hide object, या तो फिर आप एक काम कर सकते हो, जो भी portion में आपको काम करना है उसको isolate कर सकते हो, select, right click, select isolate कर सकते हो, isolate कर दीजिए, वही object सिर्फ नजर आएगा बाकी सारी चीज़े hide हो जाएगे, तो यह लगबग हमारा ताज महल तो ready हो गया है, और भी कुछ होगा तो बाद में देखेंगे, इसे अब हम fit करने के कुशिश करते हैं, इसको हम shades of grey में देखने कुशिश करते हैं, अब hang होता है या नहीं देखते हैं, अब थोड़ा सा pan में, अभी भी थोड़ा सा इसमें problem है, तो हम चली इसको realistic में ही काम करेंगे हम लोग, white color realistic तो यह सारी चीज़े हो गई है, अब देखते हमारा क्या बचा हुआ है, थोड़ा सा visualize में दाके मैं इसका darkness बढ़ा देता हूँ, एक काम करना है हमें यहाँ पर, यह जो यहाँ पर design नजर आ रही है, स्विप किया हुआ है, इमेज में दिखाता हूँ मैं आपको, यह स्विप हमें ready करना यह यहाँ पर जो नजर आ रहा है, इस स्विप को हमें करना है, तो यह स्विप कैसे होगा, चली दिखाता हूँ मैं आपको, तो हमें इसका यूज करना होगा, और इसमें हमें बीच का कुछ portion रिमूव करना होगा, डॉर का, डी आइफर डिस्टन्स यह जो है 30 का है, तो हम 30 की line यहाँ पर रिमूव करेंगे, sorry, top में जाते है, top view, midpoint है यहाँ पर और offset कर देते हैं, midpoint से 15, 15 दिस साइड, 15 दिस साइड, अब यह जो line है, इसको trim करना है, trim नहीं हो रहा है, ओके, 3D में trim हो गया, इसको हम और भी किसी चीज़ के लिए रख सकते हैं, use हो सकता है अभी, तो यह हो गया, अब यहाँ पर एक profile हम ready करेंगे, top से ही एक profile हम यहाँ पर बनाएंगे, देखिए किस तरह से, pl for polyline, polyline से बनाऊंगा मैं, यहाँ से कुछ इस तरह का profile रहेगा, और थो off, ओके, यह आ गया, यह इस तरह का profile, अब इसे मैं select करता हूँ, हम sweep करेंगे, sweep और इस पर click, यह आ गया, sweep, देख सकते हो कि shape का sweep आया है, जैसा हमने draw किया था, इसी को हमें आप उहाँ पर रखना है, m for move, अंदर का point ले ले लेंगे, pick point और पहले तो यहाँ रखेंगे, हम देख सकते हो, यह आया, अब उससे हम लोग थोड़ा नीचे लेंगे, m for move नीचे की तरफ, ortho on नीचे की तरफ, 3, sorry 3 ज्यादा हो रहा है, one उपर की तरफ लेंगे, यह window जहाँ खतम हो रहा है, और एक one से उपर यह वाला आ जाएगा, ठीक है, यह एक sweep आ गया, अब उपर एक sweep है, यहाँ पर एक line है, तो same profile हम लोग यहाँ पर एक simple सा rectangle बनाके उसी को extrude कर देते हैं, box ले लेते हैं, इस face पर, box यह box आ गया आपको नजर आ रहा होगा कि नहीं, पताने, shaded, यहाँ पर एक box बनाया हमने, इसमें chamfer कर देते हैं, चांफर एज, और distance, 0.1, enter, 0.1, enter, distance set किया, हमने 0.1, और इन दोनों को chamfer कर दिया, यह देखे किस तरह का shape ready वह हो यहाँ पर, हो गया, तो यह वला हमें, चारों तरफ डालना है, तो इसको mirror कर देंगे, red में ही इसके ठीक से नजर आ रहा है, तो देखते हैं कुछ से color में ठीक नजर आ रहा है, blue नहीं, orange रखते हैं, अब मैं क्या करता हूँ, यह वाला जो मैंने बनाया है, इसको mirror करेंगे, mi एंटर, midpoint, अब यह वाला और पिछे जो आमने mirror किया, यह दोनों select करेंगे, mi एंटर, 45 degree यहां पर यह वाला, यहां से तो यहां पर एंटर, यह हो गया, यह lines हमने बना ली, straight, अब और के, इससे ज़्यदा details के add करेंगे, इसमें और ज़्यादा details ऐड़ करने की ज़रत भी नहीं है, हो गये इतना ही काम काफी है, अब ज़्यादा ज़्यादा bottom पर यह सारी चीज़े बना सकते हूँ, यहां पर देख सकते हूँ यह, यह सारी चीज़े बॉटम पर बना सकते हो तो अब सारी चीज़े तो हो गई है तो मैं अब ताजमेल को सही position में place कर दूँगा और बचा हुआ काम अगर होगा तो हम कर सकते हैं तो मैं right click करता हूँ isolate end object isolation ओके यह हमारा isolation end हो गया अब मैं अपने ताजमेल को सेंटर पर रखने कोशिश करूँगा तो यह इसको मैं select करूँगा इस तरह से M for move और यह face का center बिल्कुल यहां पर blue face का center दिखाएगा blue में इसको click कीजिए और उसके बाद इसको आप move करके इसके face के center में आप रख दीजिए यह center to center हमारा match हो गया यह 2D sketches आप side में move कर लीजिए अब इसके अंदर बहुत सारे 2D sketches हैं तो हम delete कर देंगे save as करेंगे third file third file as corrupt बगए होगी तो हम इनका यूज कर सकते हैं तो लगबग हमारा देखिए यहां पर ताज महल रेडी हो चुका है अब यहां पर हमें material करना है material करना है और last texturing और हमारा काम end हो जाएगा यहां पर अगर आप थोड़ा कुछ काम करना चाते हो तो इसको सेलेक करके right click isolate isolate object कर लिजिए तो सिर्फ यही दिखेगा आपको और यहां पर shades of gray shades of gray में रखते हैं इसे hang नहीं होगा अभी सिर्फ एक यह object निज़र आ रहा है डिस्पले में isolate कर लिया हमने तो front view अब यहां पर कुछ देखिए कुछ इस तरह का design दिया हुआ है तो यह design हम बनाने वाले हैं कैसे बनाते देखिए तो यहां पर थोड़ी हाइट मुझे अपने base की कम लग रही है तो मैं यहां पर इसमें थोड़ से height add कर देता हूं प्रेस पूल करते हैं नीचे की तरफ से add करूंगा मैं उपर नहीं कि ओपर हमने position कर चुके हैं तो इसे मैं और तीन बढ़ा देता हूं त्री यूनिट्स चलिए अब ठीक है अब फ्रेंट व्यू से हम इसका जो है कुछ और डिजाइन से यहां पर इन्हें add कर देंगे कि इस तरह का डिजाइन है सिंपल सा डिजाइन है कि एक रेक्टेंगल पहले बनाते हैं कि एक रेक्टेंगल बनाएंगे सबसे पहले इस फेस पे काम करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है कि 3D object snap off rectangle तो 3D object snap off कर दीजिए अगर इस तरह से काम करने में दिक्कत आए तो और इसके अंदर जो है हम यह शेप बना देंगे L for line पहले तो मैं इसका center line draw कर देता हूं उसके बाद यहां से उपर की तरफ इस तरह से उसके बाद a for arc और थो आफ यहां तक फिर एक आर्क यहां से तो अब इन तोनों को mirror कर देंगे selection में दिक्कत आ रहे तो selection cycling की उसकी कीजिए arc select करना है arc select करना है और यहां पर line select करनी है MI for mirror उपर से नीचे की तरफ यह हो गया line delete अब उपर क्या है एक rectangle जैसा कुछ नज़र आ रहा है rec for rectangle ओके एक rectangle तूसरा rectangle offset करते हैं इसमें से पॉइंट्री पॉइंट्री पॉइंट्र क्लिक पॉइंट्र अंदर की तरफ पॉइंट्री से उपसेट हो गया है अके बस इतना ही काफी है इतना ही हम लोग 3D में बनाएंगे इसको अब क्या करें हम इसमें यह जो internal का polygon है इसको extrude करेंगे इसको करेंगे one sorry 1.1 sorry ctrl z polyline extrude 0.1 on a hopper extrude 0.2 0.2 oh sorry 0.1 और इस polyline को 0.05 कर देज़े इस तरह से दो boxes देखेंगे यह आपर और इसको अब कैसे करेंगे extrude इसमें हम यह अंदर वाले part को अरे यह joint ही नहीं है extrude नहीं होगा तो इसे हम join करेंगे सबसे पहले नीचे भी एक line चाहिए join करने के लिए polyline line okay then line arc okay j for join यह हो गया अब इसे extrude कर देंगे 0.2 और यह जो polyline है इसको extrude करेंगे 0.1 okay हो गया अब इन्हें मैं g for group कर देता हूं g for group और इन्हें array कर देंगे array यहां पर rectangular array है यहां से rectangular array अब इसमें करना क्या है रोज 3 वन कर देंगे और 4 को यहां पर बढ़ाएंगे हम 20 अब इसके बीच का distance जो है वो कम करेंगे हम 5 की जगा 3 कर देते है distance कम हो गया 4 करेंगे 4.5 ठीक है ओके 4.5 20 की जगा 26 नहीं 25 ओके यह हो गया 25 अब इन सब को थोड़ा सा मिडल में लेने के कोशिश करते हैं और थो on रहना रखना पड़ेगा यह हो गया अब इनको भी mirror कर देंगे MI for mirror UCS पहले करना जुरूरी है UCS double enter select MI enter यह हो गया यह side भी और यह side भी अब इन सब को mirror करेंगे 45 डिग्री में MI enter यह जो पॉइंट है यह वाला इसको मैच करते हैं अब यह फाइल बहुत ही ज्यादा है भी हो गई है realistic में दिखाई यह नहीं देगा तो यह देख सकते हो आप चारो तरफ यह बन गया है अब हम इसे shaded करते हैं और फिर realistic करते हैं क्योंकि हमें material करना है अब ctrl plus s save और इसमें isolate में हम end object isolation कर देंगे अब isolation हमने बंद कर दिया है अब यह जो 2D lines है इन्हें हमें delete करना है सारे 2D lines हमें delete करना है तो हम एक line को select करेंगे polyline था है right click select similar delete एक line को select करेंगे right click select similar delete एक arc को select करेंगे arc right click select similar सारे arc select हो जाएंगे delete तो polyline line और arc तीन चीज़े हमने use की वही थी तीन चीज़े हमने delete कर दी यह क्यों है यहां देख सकते हो हमारा बहुत ही अच्छा model तयार हुआ यहां पर जितने हो सके हमने उतने details इसमें add करने के कोशिश की है तो यहां पर हमने ताजमेहल की modeling complete कर ली है आप देख सकते हैं अब हमें इसमें ताजमेहल नजर आएगा तो AutoCAD में texturing के बहुत ही कम options हैं हम उन्ही options का use करेंगे और इसे हम अच्छे से अच्छा बनाने के कोशिश करेंगे बाकि आप 3ds Max में इस model को ले जा सकते हो और इसे वीरे के साथ texture और rendering कर सकते हो जिससे यह बिलकुल real नजर आएगा और बहुत ही जादा अच्छा नजर आएगा मगर AutoCAD में भी हम बहुत ही अच्छा इसे texture कर सकते हैं तो चलिए कैसे करते हैं texture हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं तो texture करने के लिए सबसे पहले तो आपको visual style यहाँ पर realistic में चले आना है realistic में आने के बाद आपको क्या होगा जो भी material आप apply करोगे वह आपको real texture यहाँ पर नजर आएगा ठीक है तो अब हमें क्या करना है material browser को open करना है mat shortcut है material browser के लिए mat enter इस material browser का use करके हम easily material कर सकते हैं बहुत सारे settings यहाँ पर मिलते हैं तो इसे अगर आप shortcut से इसे open करना चाहते हो तो mat shortcut है या फिर आप visualize में जाते हो visualize में आपको option मिलेगा material का इसे मैं close कर देता हूं तो visualize में यहाँ पर आप यहाँ पर material option है material browser तो इसे आप यहाँ से open कर सकते हो देखिए open हो गया यहाँ पर एक आपको global material मिलेगा जो कि यह जो gray color का आपको नजर आ रहा है वो global material होता है यही material फिलहाल इसमें applied किया हुआ है default में और भी बहुत सारे home में यहाँ पर material है autodex library ceramic concrete वगेरे तो सारे material आपने 3D use किया होगा तो यह सब आपको पता होगा आप directly क्या कर सकते हो drag and drop कर सकते हो क्रिसी भी material को apply करने के लिए just यहां से drag and drop कर सकते हो ctrl z करता हूँ मैं तो यहां से कोई material अगर आपको ठीक लगता है तो यहां से drag and drop कर सकते हो यह देखिए glass का material भी है यहां तो अलग-अलग material है paint है stone है अलग-अलग design के तो इस तरह के materials है plus यहां पर आपको metals भी मिलेंगे golden वगेरे जो भी है तो आप यहां से तो apply कर ही सकते हो मगर फिलाल हम इनका use नहीं करेंगे क्योंकि ताज महल में जो material है वो बिलकुल अलग है और इस material को मैंने Photoshop की मदद से तयार किया हुआ है Google से download करके तो उन materials को हम use करेंगे ताकि हमारा ताज महल यहां पर real नजर आए तो कैसे हम material बना सकते हैं देखिए तो यहां पर आपको क्या करना है नीचे जाना इसको छोटा कर लेता हूं मैं थोड़ा सा यहां पर आपको एक icon नजर आ रहोगा create new material इस पर click करना है new generic material पर click करना है आपको यहां पर new generic material अब generic material यहां पर देखिए एक यहां पर open हो जाएगा यहाँ पर करना क्या है आपको image select करना है सारा material जो create करते हैं हम लोग वो image की help से करते हैं तो अगर आपके पास material की image है जिसे कि यहाँ पर image तो इसको आपको square form में यहाँ पर cut करना होगा इस material को तो उस तरह से आप बना सकते हो material तो कैसा मैंने create किये दिखाता हूं मैं तो image मुझे apply करना है सबसे पहले हम लोग जो है इस गुम्बत को तयार करेंगे गुम्बत के material को और body का material हम लोग यहाँ पर तयार करेंगे तो body में जो भी material हमें डालना है तो वो हम सबसे पहले बनाएंगे तो यहाँ पर मैं no image selected की जगा क्लिक करता हूँ और हमने जहाँ पर भी अपना texture का file रखा हुआ है तो वहाँ पर मुझे जाना है textures और texture में देखिए इतने सारे files है मेरे पास तो इन में से जो body के लिए हम लोग use करने वाले यह वाला texture है देखिए यह texture यहाँ पर तो इसको click करके open कर लेना है तो यहाँ पर आपको texture नजर आएगा अब देखिए हमारा यहाँ पर material ready हो चुका है अब आप इसे close कर सकते हो यहाँ पर देख सकते हो एक global material और यह एक material हाग गया हमारा अब इसको आपको apply कैसे करना है drag and drop करना है इसको drag करना है यहाँ पर drop करना है तो इस तरह से यहाँ से drag करना है drop करना है तो अब इतने सारे material यहाँ पर इतने सारी चीज़े हैं तो सब में एक एक करके अगर हम apply करेंगे तो हमें इस तरह से drag करने में बहुत ज़्यादा time लग जाएगा बहुत सारी चीजे हैं हमारी यहाँ पर तो सब में अगर हम apply करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा time लग सकता है तो इसलिए हम क्या करेंगे इन सब को select करेंगे सब से पहले सब को select करेंगे उसके बाद इस पर right click करेंगे और assign to selection करेंगे यहाँ पर right click करके assign to selection तो सारी चीजे हमने यहाँ पर select की हुई है यहाँ पर सभी model में यहाँ पर यह वाला जो material है वो apply हो जाएगा ठीक है थोड़ा सा हमें wait करना होगा यहाँ पर तो देखिए यह हमारा जो texture है पूरे हमारे ताजमेहल में apply हो गया है metallic चाहिए golden और यहाँ सारी चीज़ों में अलग तो हम उचसे change कर सकते हैं ठीक है तो फिलाल हमने तो material apply किया है मगर यह bricks की तरह नजर आना चाहिए जैसा हमारा material था यहाँ पर bricks की तरह नजर आना चाहिए यह चोटे-चोटे bricks है तो हमारा material तो bricks का यह देखिए यहाँ पर अगर मैं double click करता हूं तो bricks का material double click इस image पर किजिए आप इस image पर जब क्लिक करेंगे तो image की settings open हो जाएंगे देखिए यहाँ पर bricks type का material आपको नजर आ रहा है मगर हमें यहाँ पर drawing में नजर नहीं आ रहा है तो इसे क्या करना होगा image बहुत ही बड़ी है यहाँ पर देखिए 304 mm की है उसे open करने के लिए image पर double click करना है ठीक है याद रखिए 304 304 तो इसे हमें image की size को reduce करना होगा तो image की size देखिए यहाँ पर नीचे है scale scale sample size 304 है तो मैं इसे कम कर देता हूँ 10 कर देता हूँ यहाँ पर देखिए 10 करने के बाद यहाँ पर हमें bricks का यहाँ पर मिल रहा है कुछ shape और भी छोड़ा कर देता हूँ मैं 5 कर देता हूँ अब मुझे तोड़ा यह ठीक लग रहा है देखते हैं 5 की जगह अगर मैं 4 करता हूँ या फिर 3 देखते हैं ठीक है 3 मुझे ठीक लग रहा है इसके लिए देख सकते हो यहाँ पर तो हमने इसमें material apply कर दिया है scale हमने रखा है फिलाल 3 आपके computer में जो भी ठीक नजर आ रहा हो वो आप रख सकते हो ठीक है तो यह हमने पहला material तो apply कर दिया है जो के सबसे ज़्यादा हमने यहाँ पर use किया हुआ है अब एक एक करके हम गुमबद को ready करेंगे तो गुमबद हमें ready करना है तो गुमबद मे अब हमारा use होगा देखिए हमने यह वाला part अलग बनाया यह वाला part अलग बनाया तो इसका use अभी होगा material डालने के लिए इन सब को अलग क्यों रखा है हमने ताकि हम अलग-अलग material इन सब में apply कर पाए ठीक है तो अब हम एक और material बनाएंगे यहाँ पर new generic material अब यहाँ प यह वाला मैं select करता हूँ open करता हूँ ठीक है अब इसको मुझे यहाँ पर apply करना है तो मैं इसे थोड़ा side में करके यह जो है second वाला इसको मैं apply करूंगा यहाँ पर drag and drop थोड़ा सा इसे मैं यहाँ से बढ़ा कर लेता हूँ icon और 24 by 24 और थोड़ा बढ़ा करूंगा ताकि हम हमें material अच्छे से नज़र आ है 32 32 ठीक है 32 by 32 यह वाला material हमें नज़र आ रहा है अब यह वाला ठीक है मगर यहाँ पर कोई design दिखनी रहे क्योंकि image की size बड़ी है तो हम छोटी कैसे करते हैं इस image पर double click अब double click करने के बाद sample size यहाँ पर छोटा करते हैं तो 5 करता हूँ मैं देखिए आ गया और भी छोटा करेंगे 3 करेंगे ओके 2 करके देखते हैं 2.5 ओके 3 ठीक है तो मेरे साब से यहाँ पर 3 ठीक था तो देखिए हमारा 3 में यह material अच्छे से fit आ गया है तो इसी तरह से आपको भी apply करना है scale अच्छे से set करना इसे तभी यह अच्छा नजर आए ठीक है यह हो गया अब इसके नीचे हम यहाँ पर भी एक material apply करना है तो इसके लिए new material create करेंगे इसको close करता हूँ एक new material यहाँ पर generic new generic material नो इमें selected में यहाँ पर क्लिक करता हूँ आप मैं यह वाला material apply करूंगा देखिए कौन सा यह वाला material इस पर double click करेंगे यह material create हो गया अब यहां से ड्राइगन सॉरी यह फिट हो गए आपर अब हम इस मट्रियल को जो क्रिएट गया इसमें अप्लाय करेंगे ओके तो यहां पर देखिए यह जो है बड़ा नज़र आ रहा है इसकी भी इमेज हमें चोटी करनी पड़ेगी डबल क्लिक इमेज पर डबल क्लिक इसकेल 5 ओके ज्यादा हो गया 10 करेंगे तो देखे कुछ इस तरह का यह टेक्श्चर आपका अप्लाय होगा तो एक गुमबद का लगवग हमने अप्लाय करी लिया है अब नीचे अगर यहां पर यह तो टेरेस है इसकी ज़ुरत नहीं है इसमें हम लोग वही रहने देंगे तो यह टेरेस में यहां पर गुमबद में हमने अप्लाय कर लिया है यह हो गया हमारा अब ये जो हमें चार गुम्बद नजर आ रहे हैं ये सारे इनमें भी apply करेंगे ये सब तो इनके बीच के portion में हमें apply करना है ठीक है तो ये group किया हुआ है आप ungroup करके भी इसमें material apply कर सकते हो ungroup करने से आपका fast हो सकता ये वगर आप ungroup नहीं करेंगे यहाँ पर तो मैं इसमें कौन सा material apply करने वाला हूँ ये वाला जो है इसमें same यही material में एक बार और create करूँगा ये material अगर हम यहाँ पर apply करते हैं तो ये ठीक नजर आ रहा है ये भी ठीक नजर आ रहा है देखिए यही वाला material हमने apply किया तब भी मगर अगर आप new material लेना चाहते हो अलग scale में तो यहाँ पर अलग size में हम अगर आपको apply करना है तो यहाँ पर ले लिजे अब इसके image की size आप और कम कर दीजे फाइव ओके 5 में देखते हैं अभी हम नया same उसी तरह का material एक new create किया देखे 5 भी नहीं इसमें और ज्यादा चोटा करेंगे 3 करते हैं 3 enter 2 enter 2.5 enter 2.3 enter 2.2 enter 2.2 scale में देखे अलग scale में हमें apply करना था इसलिए हमने यहाँ पर अलग material create किया तो अब इसमें 2.2 के हिसाब से मैं ने apply किया तो यह मुझे यहाँ पर fit आ गया है अब हमें दूसरे गुमबच जो हैं उनमें भी apply करना है same material तो मैं इसे close कर देता हूँ close कर देता हूँ अब हमें बस drag करके drop करना है इसमें group है तो drag करके drop इसमें भी drag करके drop पीछे एक बच्चा यहाँ पर drag करके drop यह हो गया तो चारों यहाँ पर जगह apply कर दिया है हमने इनमें भी apply करना है same इसी को apply कर देंगे ठीक है इनके लिए भी अलग material create कर सकते हो मगर इतने ज़्यादा materials की ज़रूरत नहीं है तो मैं इसी को apply कर देता हूँ इसमें आप चाहो तो उसके लिए भी एक अलग scale में material ready कर सकते हो या तो same इसी को देखिए इसी को आप duplicate यहाँ पर कर सकते हो duplicate material same उसी तरह का duplicate material यहाँ पर आ जाएगा इसको double click किजिए इसको apply किजिए इसमें और इसके scale को double click इसके image की जो scale है उसको आप कम कर सकते हो 1,1.2,1.3 ओके इसको भी duplicate करके भी हम save material उस तरह का रख सकते हैं तो यहाँ पर आ गया और हम इसमें भी वही apply कर देते हैं जो हमने duplicate करके ready किया है तो जितनी बारी किसे आप काम करोगे उतना अच्छा आपका यहाँ पर ताजमहल नजर आएगा तो यहाँ पर मैं apply करते हैं तो same type के तीन material हमें यहाँ पर ready करने पड़े एक तो गुमबत के लिए अलग size में दूसरा इस गुमबत के लिए अलग size में उसके बाद इस गुमबत के लिए अलग size में याद रखिए यह सब हमने union नहीं किया है union कर देंगे तो आप अलग-अलग material apply नहीं कर पाएंगे हमने इन्हे group रखा था उसे हम you and g ungroup कर सकते हैं कभी भी ungroup करके हम उसका अलग-अलग कर सकते हैं यह यह you and g मगर अगर आप यहाँ पर solid union कर देते हो तो यह कभी भी अलग नहीं होगा देखिए यह union नहीं किया हुआ हमने पहले ही बताया था इनको हमने क्यों यूनियन नहीं किया था ताके हम यह material अपलाई कर पाएं ठीक है तो अगें मैं इनका यूनियन कर देता हूं यू जी फॉर गूप स्वरी गूप कर देता हूं यूनियन ने एक गूप हो गया है तो यह material हमने डाल दिया है थोड़ा सा इस साइड में आप ले सकते हो देखिए यहां पर इसकी brightness जो है अच्छी हो गए तो ब्राइट कर दीजिए जाके आपके यहां पर materials जो है अच्छे नज़र आए यहां पर ओके नाओ अब हमें क्या करना है अब इन metals में हमें apply करना है देखिए यह जो arrows नज़र आ रही है इन में हमें कुछ golden color का करना है इसमें भी है यह golden color के हैं तो golden metal हम apply करेंगे इसमें अब गोल्डन यहां पर देखिए golden हमें मिल रहा है तो हम apply करके देखते कौन सा अच्छा गोल्डन नज़र आएगा यह सही नहीं लग रहा control z कर देता हूं मैं और नीचे देखते हैं यहां पर है देखिए यह इसमें से मैं यह वला apply कर देता हूं यह अच्छे से नज़र आ रहा है एक बार अगर आप material apply करते हो तो इस लिस्ट में वह आ जाता है देखिए अब इस लिस्ट में एक बार आ गया है उसके बाद आप इसे drag and drop यहां से कर सकते हो यहां से बार बार मत किजिए अगर यहां से बार बार drag and drop करेंगे तो यहां पर आपका क्या होगा list बड़ी हो जाएगी ओके यह material आगे यहां पर यहां से आप drag and drop कर लिजिए यहां से drag and drop select करके भी आप कर सकते हो, मगर हमने क्योंकि group कर रखा इन है, ये वाला अलग है, तो क्योंकि इन्हें कर रखा तो ये उपर का portion select नहीं होगा, तो इसलिए हमें इन है manually इस सरह से करना पूढ़ेगा, आप ungroup कर सकते हो, ungroup करने के बाद apply कर सकते हो, यहां पर सारे metallic portion हमने यहां पर डाल दिया है देख सकते हो तो आप इसको अच्छे से बनाईए तो यहां पर हमने metal भी apply कर दिया है अब हमें क्या करना है कि यह जो यह जो vertical pillars है मीनार बोल सकते हो इन्हें आप तो इन मीनार में हमें material apply करना है तो कैसे करेंगे तो एक new material मैं create करता हूँ इनके लिए new generic material और select image इनके लिए यह वाला zigzag pattern हमें लेना है यह वाला material actual ताज महल में है तो इसे मैंने ले लिया हमारा create हो गए यहाँ पर material अब मैं क्या कर सकता हूँ इन दोनों को इस तरह से select कर सकता हूँ इसमें right click assign to selection अब यहाँ पर नजर नहीं आ रहा क्यूंकि material का जो image है वो बड़ा है तो double click यहाँ पर आ जाएगा अब इस पर double click image पर इसकी size 5 कर देते हैं 4 कर देते हैं 3 2 ठीक है 2 मुझे ठीक लग रहा है तो मैंने यहाँ पर 2 रहने दिया ओके तो इन सब में भी apply करना है इन्हें हमने group कर रखा है तो इन्हें हमें एक एक करके apply करना होगा group का फायदा होता है किसी भी object को select करने में या फिर move करना है तो selection में बहुत फायदा होता है क्योंकि हम तुरंट एक दो इस तरह से click करके select कर सकते हैं मगर material के लिए आपको फिर यहाँ पर एक एक करके apply करना पड़ेगा तो मैं सिर्फ आगे का portion में ही material करूँगा आप चारों तरफ यहाँ पर material कीजिएगा मैं सिर्फ आगे का portion यहाँ पर create करने वाला हूं material के साथ last में आपको final result दिखा दूँगा तो यहाँ पर मैंने जो मीनार है उनको भी material कर दिया है अब यहाँ पर जो यह नजर आ रहा है हमें gate तो gate को लिए भी हम यह metallic ही apply कर देते हैं sorry gate के लिए sorry okay मैं क्या करता हूँ gate को select करता हूँ selection cycling से gate के जो भी है इन सब को पहले select करता हूँ मैं इसके list में okay यहाँ आया पिर यहाँ पर भी यह वाला यहाँ पर यह वाला यहाँ पर यह वाला यह एक एक करके select कर लिजे तो यह हमने आगे के portion के जितने भी doors थे उन्हें select कर लिया है यह वाला extra select हो गया तो shift press hold click तो यह unselect हो जाएगा यह metal पर right click assign to selection इस तरह से एक बार में ही आप apply कर सकते हो पहले सब को select कर लिजे उसके बाद material पर right click assign to selection तो यह काम हो गया हमारा अब next और किसमें देना है तो हम देख लेते image में ओके यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा यह design front के gate की design अब हम यह front के portion को बनाने की कोशिश करेंगे यहाँ पर top में भी है यहाँ पर कुछ यहाँ पर top में भी दिया हुआ design तो उन्हें भी आप बना सकते हो तो front gate और यह windows में same material दिया हुआ है तो उन्हें हम डालने की कोशिश करते हैं यहाँ पर आपको मिलेगा देखिए यह वाला यह वाला material तो हम create करते हैं new material new generic material इस पर double click यह open हो जाएगा पर new select image और image इसके लिए हम use करेंगे यह वाला तो यह वाला आपको दिया हुआ है file आप वहां से use कर लिजे इसको मैंने बना लिया अब मैं drag and drop करूंगा यहाँ पर ओके इमेज बहुत ही जादा बड़ी है तो double click यहाँ पर image पर click फिर यहाँ पर आप कर दीजे 5 scale 5 उससे भी कम करना है 3 कर देते हैं 2 कर देते हैं इससे ओके तो ठीक लग रहा है 2 थोड़ा 3 ठीक है I think हाँ 3 ठीक है तो हमने इसे 3 कर दिया ओके आप चाहो तो इससे offset भी कर सकते हो x y direction में जैसे कि हाँ पर मैं 1 कर देता हूं तो यह थोड़ा से उपर चला जाएगा 2 कर देंगे तो और उपर चला जाएगा यह मुझे ठीक लग रहा है तो इसी तरह से मैं इन सब में भी apply कर देता हूं जो डोर के window के पास है same material को तो मैं क्या करता हूं इन window के parts को select कर लेता हूं एक बार में यह तो union किया हुआ तो मैं यहां से drag and drop करूंगा इस तरह से इसको भी देखते हैं ओके यह group किया हुआ हुआ है sorry एक group किया हुआ है तो मैं इस तरह से drag and drop करूंगा group होगा तो इस तरह से आपको dragon drop करना होगा एक एक करके simply आप ungroup करने के बाद भी apply कर सकते हूं कि इसको मैं ungroup कर देता हूं यू एन जी एंटर यह ungroup हो गए सारे यह वाला यू यू एन जी तो जो जो group किया होगा वह ungroup कर सकते हो आप तो यह हमने window के लिए भी यह material apply कर दिया है अब next यह जो front में आपको नजर आ रहा है यह वाला solid यहां पर भी होगा इन सब में भी तो इन में हमें यहां पर देखे किस तरह का material है तो इसमें तो Arabic लिखा हुआ है तो यह Arabic texture भी मैंने ready किया हुआ है तो इस Arabic को भी हम apply करेंगे और bottom में यहां पर कुछ black design है तो यहां पर हम bottom वाला first material डाल देते हैं bottom के लिए मैं material ready करूँगा new generic material image selection यह वाली यह वाली image हम डालेंगे या फिर यह वाली image दोनमें से कोई भी ले सकते हो यह वाला ज्यादा अच्छा नजर आ रहा है यह अच्छा दिख रहा है तो वह लह रहने देंगे अब इसमें भी इस यह तो group किया हुआ है तो group किया हुआ है तो drag and drop drag and drop तो महनत तो आपको इसमें करनी पड़ेगी या तो सारी चीज़ें ungroup कर लीजें ungroup करते हो तो direct single click में select करके assign to selection कर सकते हैं इसी तरह से आप चारो तरफ apply किजिए मैं फिलाल friend का ही ready करने वाला हूँ बाखी मैं end में आपको final result दिखा दूँगा आप चारो तरफ यहाँ पर material किजिए अब next यहाँ पर last में मुझे एक ही चीज़ करनी है बस actually दो चीज़े करनी है मैं यहाँ पर एक और material ready करता हूँ इमेज यह वाली material एक में apply करूँगा मैं यह वाली simple यह bricks है यह without brick संगे मरमर की design stone संगे मरमर stone यहां से मैं five कर देता हूँ okay इसको apply करूँगा मैं कहा इन सब में यह वाला पिर यह वाला यह वाला तो इन में मैं sorry control z गलती से अगर किसी और में apply हो जाए तो control z आप कर सकते हो यहां पर भी हम sorry control z गलत apply हो गया इसमें और इसमें only friend में मैंने जो हमने बनाया था यह सारी चीज़े है उन्हें भी हमने यहां पर apply कर दिया है ठीक है तो अब हमें क्या करना है यहां पर जो यह लिखा हुआ है Arabic में फोटो में दिखा देता हूँ आपको यहां पर देख सकते हो तो यह Arabic लिखा हुआ यहां पर तो इसे हम कैसे ready करेंगे तो यह इसका भी material मैंने दिया हुआ है उपर भी हमें चाहिए design यहां पर यहां पर इसको भी आप बना सकते हो मगर ज़्यादा भी detail में मैंने नहीं बनाया है यह सारी चीज़े तो डालनी है मैं तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं यह हम देखते हैं यहां पर तो उसे बनाने के लिए पहले मुझे तोड़ा सा इसमें काम करना पड़ेगा तो मैं क्या करता हूँ इस solid को right click करके isolate object कर लेता हूँ ताके मैं इसमें कुछ काम कर सकूँ इसमें क्या करना है देखिए हमें तो इसमें हमने बनाया थो था press pull तो किया था मगर यह union हो चुका है एक material इसमें Union नहीं होना के था अगर यह union नहीं होता तो हमारा काम आसान हो जाता मगर यह union हो चुका है तो इसमें material अगर कोई भी apply करेंगे तो इसमें हर जगा अपलाय हो जाएगा मगर यह जो अंदर का ग्रूव हमने बनाया है यह वला तो इसी में हमें वह जो रिखा हुआ है Arabic में तो वह हमें इसमें अपलाय करना है इस पोर्शन में तो इसके लिए हमें एक अलग से इसमें मटेरियल बनाना पड़ेगा इसमें तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि के सिंपल एक लाइन डायनमिक स्फ्यस तो रहे हैं इस फेसपे हमें बनाना है तो एक्चरी स्फेस हाइलाइट नहीं हो रही है तो sandwich जोछटा है इंड टथा वह मैं एंड फार एंड यहां लिद्पोइन्प क्लिक किये यहां पर nap團 से तो यहां तक आप एक line create किजिए, यह line create होगी नजर नहीं आ रही होगी, click करेंगे तो list आएगी, selection cycling on रखिए, आप line या फिर box भी बना सकते हो, कोई problem नहीं है, अगर box बनाते हो तब भी चलेगा, तो इस line को मैं extrude करूँगा, आप extrude, नीचे की तरफ यहां तक, इस point तक, ओके, तो यह एक हमारा line से हमने surface ready किया, यह बाहर हम लोग निकाल सकते हैं, continue, यह देखिए, simple सा surface हमने बना लिया है, यह पर एक surface आ गया, और हम मेरे 2 surface हमें ready करने हैं, तो again L for line, अब मैं एक और line बनाऊंगा, इस corner से देखिए, यहां पर end type किजिए, end point के लिए, अगर show नहीं कर रहा है तो, यहां पर मिल गया एक line, यहां से तो हमें यहां तक, एक line बनानी है, अब show ने और यह line क्लिक किजिए, line पर यहां पर आगया line, इसको भी extrude, इस direction में यहां तक ही करना है मैं, ओके, यह वाला surface, यहां पर भी एक surface आगया हमारा, और इसी को हम copy कर सकते हैं, actually, यहां पर भी एक बना सकते हैं, L for line, end type किजिए, end point, अगर नहीं मिल रहा है, तो click, यहां से नीचे की तरफ, यह तो angle में आ रहा है, तो कुछ ना कुछ, UCS करते हैं, UCS double enter, L for line, यहां पर देखते हैं, तो कि यहां से लेते हैं, आके मिल गया, इस पर end type करते हैं, end, enter, end point, यह आ गया, click, line, extrude, इस line को भी इस point तक हम extrude करतेंगे, तो यहां पर तीन surfaces हमारे बने, इस तरह के तीन surfaces हमें चाहिए, actually अगर हमारा यह union नहीं होता, पिछे का portion, तो हमारा इसी से काम हो जाता, बीच का solid, सिर्फ आपको तीन boxes यहां पर चाहिए, एक यह box, एक यह box, और यह एक box, surface रहेगा तब भी चलेगा, box रहेगा तब भी चलेगा, तो surface मैंने बनाया है, simple, इन surface में देखिए, अलग-अलग होने चाहिए, उपर का अलग पार्ट, यह side के दो अलग पार्ट, ठीक है, अब इन में हमें material apply करना है, तो मैं यहाँ पर आगें realistic में आ जाता हूँ, तो यह तो मैंने बता दिया कैसे बनाना है, mat करेंगे, अब mat, enter, अब new material create करेंगे, new generic material, इसमें image select करेंगे, देखिए, vertical का मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, vertical के लिए यह Arabic writing, इस पर click किजिए, यह material create हो गया, अब select करके drag and, sorry, इसमें, इस surface में apply करना है, surface में apply हो गया, फिर again इसको, इस surface में, तो इनकी अब size, image की size जो है, वो देखिए कैसे करना है, इसके size के लिए आप इसे 5 कर दोगे, 4 कर दोगे, तो इसे नहीं चलेगा, इस surface रहने के वज़ासे नजर नहीं आ रहा है, एक काम करना होगा, इस surface रहने के वज़ासे देखिए material नजर नहीं आ रहा है, तो हो सकता है, आपका भी ऐसा हो, तो surface जनरली नजर नहीं आता, आप इसे box की तरह बनाओगे तो अच्छा होगा, मैं थोड़ा सा इसे आगे की तरफ move कर देता हूँ, इसको आगे की तरफ continue, आगे की तरफ 0.02, 0.02 से आगे move कर देता हूँ, देखिए अब यह नजर आने लगा, इसको भी मैं आगे कर देता हूँ, इस surface को भी continue, 0.02, enter, तो इस surface को भी आगे कर देता हूँ, तो overlap हो जाता है, वो overlap होने के जैसे इस तरह से होता है, तो इस, अब मैं, mat, enter, यह जो है, writing, double click, double click, 5, 4 कर देते हैं, फिर भी यह साई से नजर नहीं आएगा, यहाँ पर क्या करना है, देखिए, इस link को हमें cut करना है, क्योंकि यह हमारा square material नहीं है, यह square नहीं है, हमारा लंबा material था, image अगर आप देखोगे इसकी, तो height में ज्यादा थी, यह image, height में ज्यादा थी, और width में कम, तो उसी तरह से हमें इसे set करना होगा, height में ज्यादा, तो यह link जो है, इसको बंद कर दीजिए, आफ कर दीजिए, यहाँ पर आपको डालना है, इसको width कम रखनी है आपको, तो मैं यहाँ पर width 1 करता हूँ, और यह height 10 कर देता हूँ, अब थोड़ा सा देखिए, नज़र आने लगा हमें Arabic writing, मगर दो line नज़र आ रहे हैं, मैं एक चाहिए, तो width को मैं 2 कर देता हूँ, यह देखिए, अब ठीक से हमें नज़र आ रहा है, मगर अभी भी थोड़ा सा width कम पढ़ रही है यहाँ पर, तो हम 2 की जगा, धाई कर देंगे हाँ पर, 2.5, height को और थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, 15 कर देंगे, तो यह हमें ठीक से अब नज़र आने लगा देखिए, 2.5 की जगा, 2.4 करके देखते हैं, 2.3, 2.2, ओके यह थोड़ा सा हमें ठीक लग रहा है, देखिए, अब उपर एक horizontal वाला apply करना है, इसमें तो हो गया, 2.1, as to 15, width 2.1 and height, अलग-अलग डालना है, तो link अगर आप यहाँ पर off करते हो, तभी यह इस तरह से आप डाल सकते हो, ओके इसको cancel कर देते हैं, यह हो गया हमारा, अब उपर की तरफ एक चाहिए हमें, तो इसमें material, हम new material ready करते हैं, new generic material, और यहाँ पर image select, horizontal वाला यहाँ पर है, अब इस horizontal वाले को हम drag and drop करेंगे, यहाँ पर, okay, इसमें skill set करेंगे, double click, sorry, और यहाँ पर link को off कर देंगे, इसको भी same हम 2.1, sorry, यह horizontal है, तो horizontal में width ज्यादा होगी, तो width 15 कर देता हूँ, यहाँ पर 2 करते हैं, ठीक है, देखिए, थोड़ा सा height थोड़ा सा और मुझे यहाँ पर देना होगा, 16 करते हैं, height 17 करके देखते हैं, थोड़ा सा width भी हम, यहाँ पर 3, okay, width, sorry, height इसकी increase करनी है न, तो 2.5 enter, 2.1 enter, 2.2 enter, okay, 2.2 ठीक नज़र आ रहा है, देखिए, 2.2, 2.3, okay, यह ठीक है, अब width को हम जादा करेंगे, आपर width को 20 करके देखते हैं, और भी थोड़ा सा, 25, 35, 30 करते हैं, अब थोड़ा हमें यह ठीक नज़र आ रहा है, देखिए, Arabic writing जो थी, उसके लिए हमने यहाँ पर material ready किया है, तो surface की जगा, यहाँ पर हमने surface ready किया, आप rectangle बना के वहाँ पर box भी बना सकते हो, तो यह हो गया, अब इसमें 2D lines कुछ है, lines पर select, right click, select similar, delete, तो यह हो गया, अब इसी को हम move तो करना नहीं है इसे, हमें right click, isolate, end object isolation करेंगे, object isolation को end करेंगे यहाँ पर, save करते रहिए, ताकि आपका hang होने पर आपको मिल जाए file, यहाँ पर देखिए हो गया, अब हर जगा आपको करने ज़रत नहीं है, इसी को आप mirror कर सकते हो, आपको पताए हमने अभी तक जिस तरह से mirror किया है, same उसी तरह से इस surface को आप mirror कर सकते हो, तो यह surface आप mirror कर दीजे, चारो तरह मैं फिलाल front का ही यहाँ पर create कर रहा हूँ, तो देखिए लगबग हमारा ready है, और भी कोई चीज यहाँ पर अगर हमें डालनी है, तो यह वाला जो हमने पट्टा बनाया थे यह यह बनाया था, तो इसको भी हम क कुछ apply कर देते हैं, M80, तो try करते हैं, कोई यह वाला देखते हैं, इस तरह से रख सकते हो, यह वाला नहीं, तो दूसरा देखिए, try करके, और भी हमारे पास, जो भी आपको ठीक लगे, यह वाला ठीक लग रहा है, ठीक है, तो उसे भी हमने apply कर दिया, और भी आप यहाँ पर अलग-अलग material डाल सकते हो, जैसे कि इसके top में जो design है, देखिए, यहाँ पर design है, यहाँ पर यह वाला portion, तो इसके लिए भी आप यहाँ पर एक box बना सकते हो, और उस box को, यह फिस surface बना सकते हो, उस surface को आप material texture कर सकते हो, तो यहाँ पर मैं आपको एक बना की दिखा देता हूँ यहाँ पर, जैसे कि अगर मुझे, यहाँ पर है हमारा material तो इसे मैं 1.5, 0.5, तो नीचे कर दिया, 0.5, 1.5 से, यहाँ पर मुझे कुछ बनाना है, तो मैं यहाँ पर box ले लूँगा, और यहाँ पर box लेके, इसको मैं एक काम करता हूँ, इसको और इसको, दोनों को isolate कर लेता हूँ, राइट क्लिक, isolate object, isolate, तो isolate करने से हमें यह इस तरह से मिल जाएगा, तो अब उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले layer का color यहाँ पर red कर देते हैं, ताकि 2D lines हमें यहाँ पर नज़र आए, उसके बाद हम यहाँ पर L for line ले लेते हैं बस एक line create करना है, इस point से लेकर इस point तक हमें, यह देखिए बस यह line create हो गई, अब इस line को हमें extrude कर देना है, extrude, यह देखिए, एक line अगर extrude करते हैं, तो surface में extrude होता है, तो नीचे की तरफ हमें करना है, तो हमने नीचे की तरफ यहाँ पर point पर click कर दीजिए, या फिर 1. 1.5 डाल देचे, क्योंकि यह 1.5 हमने नीचे किया था, 1.5 enter, यह आ गया, अब देखिए थोड़ा सा यह blur नजर आ रहा होगा, क्योंकि यह surface है, और surface को थोड़ा सा हमें आगे करना पड़ता है, तो हम इस surface को select करेंगे, और इसको move कर देंगे, continue, आगे की तरफ 0.01, 0.001 भी करते हैं, तब भी चलेगा, थोड़ा सा आगे इसे करना पड़ेगा, 0.001, तो थोड़ा सा आगे कर दिया, यह देखिए हमारा, यह आगे, इसमें आप material डाल सकते हैं, mat enter, इसमें material create कर देते हैं, new generic material, image select करते हैं, यह वाला मैं apply करने वाला हूँ यहाँ यहाँ पर, इसको select okay, अब इसको apply कर देते हैं, यहाँ पर, देखते हैं, यह तो बड़ा हो गया, अब इसको हम scale में छोटा कर देते हैं, 5, तो देखिए 5 रखिएगा, तो इस तरह से नज़र आएगा design, और अगर इसको 2 कर देते हैं, 2 में इस तरह से, 1 करते हैं, तो छोटा हो जाएगा, 1.2, 1.2 में इस तरह से नज़र आएगा, और 1.5 इस तरह से ने, तो 1.5 मैं रखने वाला हूँ, यह हमारा काम यहाँ पर हो गया है, अब side में भी यहाँ पर हमें डालना है, इसे close कर देता हूँ, यह sides में भी हमें डालना है, यहाँ पर image दिखा देता हूँ मैं, isolate and object isolation, तो image के साथ ही हम इसको isolate करेंगे, ताके हमें ज्यादा problem ना आए, isolate, isolate कर दिया है, image में देखिए, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी designs है, तो इन्हें कैसे बनाएंगे, देखिए, same method use करेंगे, यहाँ पर हम polyline लेंगे सबसे पहले, तो, pl for polyline, pl for polyline, करना क्या है, कि top plane को highlight करना है, देखिए, top plane highlight हो गया, या फिर आप अगर यहाँ पर dynamic uses फिलाल off कर दोगे, तब भी कोई problem नहीं है, dynamic uses of, pl for polyline, enter, sorry, pl for polyline, इस point से लेना है, देखिए, अगर आपको नजर नहीं आ रहा है, तो मैं यहाँ पर shaded कर देता हूँ, या फिर shades of grey कर देता हूँ, pl for polyline, इस corner से लेना है, यहाँ पर, फिर यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, बस, इतना ही create करना है, तीन lines, बाकी हम mirror कर देंगे, तो यह जो polyline हमें मिली है, इसको पहले offset करना बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है, इसको पहले आप offset कर लीजी, o for offset, o enter, 0.01, 0.01 से offset कर देंगे, बाहर की तरफ करना है offset, click, अब अगर zoom करके देखते हो, तो यह थोड़ा सा offset हुआ होगा, देखिए, अंदर की तरफ भी एक polyline होगा, अंदर वाले को delete कर दीजे, कोई काम का नहीं है, तो अंदर जो हमने बनाया था, वो delete, और जो offset किया रख लिया, अब इसे हम, तो इसे offset क्यों किया है मैंने, ताके हम, हमारा surface जो है नजर आये, ठीक है, surface क्यों के नजर नहीं आता, हम थोड़ा सा उसे आगे करते हैं, तब नजर आता है, तो इसलिए मैंने offset कर लिया, अब मैं इसे क्या करता हूँ, select करके इसको polyline को 3D में extrude क तो यह जितना भी distance में आपने इसको move किया होगा नीचे की तरफ, उतना ही distance में इसे आपको extrude करना है, surface 1.5 रखा है मैंने 1.5 पर कर दिया, अब यही वाला 4 तरफ apply होगा, तो मैं इसमें पहले material भी apply कर देता हूँ, realistic, mat, enter, अब यह जो मैंने हमने लिया है, इसको apply कर तो यह नजर आने लगा देखिए, ओके तो इसे अब हम mirror कर सकते हैं, एक corner का हो गया, mirror कर देंगे इसे, select mi for mirror, तो mirror कर देंगे midpoint, कोई point अगर नजर नहीं आ रहा है, तो आप type कर सकते हो, जैसे कि midpoint मिलने लगेगा, खिलाल तो नजर नहीं आ रहा, dynamic UCS को on करते हैं हम लोग, और 3D object snap को भी on करेंगा, object snap on होना चाहिए, 3D वाला, तो surface को mi, enter mirror, यह तक यह center मिल रहा है, center of face, click करेंगे, इस direction में click, enter, तो यह दोनों side में बन गया होगा, अब इन दोनों को select करेंगे, और mirror, mi, enter, यहां mid से, यहां तक, enter, तो यह चारो direction में हमारा देखिए, और इसको भी mirror करना है, sorry इसको नहीं किया हमने, यह वाला, यह वाला, mi, enter, mid, ओके, अब इन दोनों को select करेंगे, यह वाला और इसके back side वाला, अब यहाँ पर, mi for mirror, यहां से आप mid point, 45 degree में लेना है, थोड़ा सा यह, ठीक से center point select नहीं हुआ, तो दोनों को हमने select कर दिया, अब इसको mirror कर देंगे, mi, enter, और देखिए, मैं इस surface को, का mid select करूँगा, यहां से तो बस यहां तक कर देना है, बस, enter, तो यह सारा, यहां पर, चार directions में यह आ चुका है, देख सकते हो, ओके, तो यह simple से steps है, अब आप end object isolation भी यहां से कर सकते हो, isolate, end object isolation, hang हो सकता है, इसलिए आप इसको save कर लिजिए, save करना बूलना नहीं है, तो यह हमारा आप ready हो चुका है, पूरी तरह से हमने सारे materials जो थे, वो apply कर दिया है, जो materials बाकी है, वो आप बना लिजिए, अब इसमें हमें background set करना है, जैसा कि आपने image में देखा होगा, हमने background के साथ इसको ready किया था, तो background में कुछ अच्छे सी image लगा दीजिए आप, ताकि यह हमें अच्छे से नज़र आप, आपको दिखाता हूँ मैं, example, जी कुछ इस तरह का हमें result चाहिए, तो background में हमें AutoCAD के image चाहिए, तो आप बस image यहाँ पर लगा सकते हो, हम image लगाते हैं, तो image लगाने के लिए क्या करता हूँ मैं, सबसे पहले तो इसको front view में आ जाता हूँ, front view, अब यह images delete कर दीजिए आप, इनकी ज़रूरत नहीं है, तो यह आ गया, front view हमारा, अब यहाँ से perspective view करना है, मुझे से perspective में देखना है, तो यहाँ पर आप right click कीजिए, तो perspective view अब हुआ यह, अब देखिए, यह आ गया हमारा, जूम आउट कर लेता हूँ, जूम command use करेंगे, जूम एंटर, यह इस तरह से selection करेंगे, ओके यह जूम हो गया, चलो यह हमने बना लिया, brightness कम जादा करनी है, visualize में मैंने बता दिया है, lights में जाना है, exposure कम करेंगे, तो यहाँ पर यह बड़ेगा brightness, और कम भी होगा, यहाँ पर मैंने, 8, 7.9, 7.9 कर दिया, wide balance भी है यहाँ पर, 65,100 है अभी, इस तरह से आप इसको भी कम जादा कर सकते हो, तो 65,100 ही रहने देता हूँ मैं, ओके, sky वगरे आपको चाहिए इसमें, तो sky वगरे यहाँ से sky off, sky background on कर सकते हो, देखिए sky background आगे हमारा background में, और sun की location भी on कर सकते हो, मगर यहाँ पर आपको sun status on करना पड़ेगा, मगर हम अभी sun status on नहीं करेंगे, हम background में image set करने वाले, जिससे हमें इसमें क्या होगा, कि image अच्छी मिलेगी इसमें, तो हमको background command यहाँ पर डालना है, background, back, back लिखेंगे तो background आजाएगा, command में, तो background ले लिया मैंने, background में यहाँ पर sun and sky, gradient, अलग-अलग चीज़ें हैं, solid color, कुछ भी नहीं, तो यहाँ पर sun and sky, अभी तो जो है, वो sun है, sun के settings भी यहाँ पर आपको मिलेंगे, सारे settings आपको इसमें दिखेंगे, background में यहाँ पर आपको जाना है image में, image में जाएए, अब image हम select करेंगे, browse करेंगे, और हमने जहाँ पर भी image रखी हुई है, तो वहाँ पर हमें जाना है, तो यह image मैंने दे दी है, आप दूसरा कोई भी image लगा सकते है, ऐसा नहीं है कि यही लगाना है, तो यहाँ पर तो हमने image ले लिया है, मगर यहाँ पर दीखेंगे, page में कुछ बड़ा नजर आ रहा ही है, ठीक से set नहीं हुआ, तो adjust image करेंगे, और यहाँ पर कर देंगे stretch, stretch करके perfectly fit कर देंगे stretch offset, scale करके भी बड़ा चोटा भी कर सकते हैं, आप OK करता हूँ मैं, तो background में आप क्या होगा, कि हमारा इमेज सेट हो गया, ठीक है, अगर मैं इसमें background में setting करना चाहूँ, stretch नहीं करेंगे, तो अगर हम center या फिर tile रखेंगे, center कर देंगे और इसको फिर इस तरह से आप image को scale कर सकते हो, scale करना होगा, scale में click, और फिर ये, ये ऐसे, और ये कुछ ऐसे, reset, reset करते हैं, maintain aspect ratio, हाँ इस पर click कीजिए, maintain aspect ratio उसके बाद आप यहाँ पर काम कीजिए, तो image जो है stretch आउट नहीं होगी, इसमें, इसमें पहले हम center पर इसको करने के कोशिश करेंगे, reset to center, okay करके देखते हैं, ये तो नीचे आ रहा है, background, adjust, offset, sorry, offset कर दिया है हमने इसको थोड़ा, reset करेंगे again, reset करेंगे और scale करेंगे again, reset करने के बाद, okay करके देखते हैं कैसा नज़र आए रहा है, हाँ चलो, ये ठीक है, ये फिर थोड़ा सा आपको और setting करनी है इसमें, तो image को थोड़ा बड़ा कर लेंगे, scale, okay इतना रखेंगे, okay, okay, ये ठीक नज़र आ रहा है, और full चाहिए, background फूल में चाहिए, तो और इसको scale करके, zoom out कर देंगे, इस तरह से, तोड़ा ज़्यादा ही हो गया बड़ा, थोड़ा सा छोड़ा करेंगे, इसमें, okay, तो ये हमने background यहाँ पर set कर दिया है, अब अगर इसमें आपको rendering होगे रेक करना है, तो आप यहाँ पर render, जिस तरह का quality चाहिए, medium, high render, जिस तरह से भी आपको चाहिए, वो select कीजिए, यहाँ से आप resolution कर लीजिए, full HD या फिर उससे भी ज्यादा, और यहाँ पर आपको directly render पर click करना है, और देखते हैं इसका render फिलाल किस तरह कार है, bottom का portion आप crop कर सकते हो बाद में, side में जो black नज़र आ रहा है, उससे crop कर सकते हो, ठीक है, यह देखे हमारा render है, इसको save कर सकते हो आप, ज्यादा clear नहीं है, क्योंकि हमने यहाँ पर high resolution का यहाँ पर नहीं किया, तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ, उससे save, jpg, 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 save, ओके, और अच्छा render अगर आपको चाहिए, तो high quality coffee break, यह वाला उससे ज्यादा resolution, यह वाला करते हैं, इसके लिए time लगेगा, तो इसके लिए आपको time देना पड़ेगा, ओके मैं off करने जा रहा हूँ, इसे off कर देते हैं, क्योंकि इमेज जो है, छोटी नजर आ रही है, इसको भी save कर लेते हैं, save कर देंगे direct, ओके, close, तो high quality select किया, हमने आप resolution ज्यादा कर दिया, ठीक है, हम normal resolution रखते हैं, ताकि हमारा image पर यहाँ पर ज्यादा effect ना पड़े, ओके यह image ठीक लग रही है, थोड़ा सा हम इसे bottom पर कर देते हैं, इसे close करके, front view पर direct आई है, front view, यह देखे, इस तरह से हम करते हैं, यह bottom पर आ गया देखे, पूरा, आप देखते हैं, इसका bottom पर आने के बाद, यह थोड़ा ठीक लग रहा है, तो इसे render होने देते हैं, तो इसे मैंने 40% render होने दिया है, अब मैं close कर देता हूँ इसे, और save कर लेता हूँ इस image को, आपके पास ज़्यादा time होगा, तो आप रूख सकते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह हमारा सारा material अपलाई करने के बाद, फाइनल रिजल्ट है, देख सकते हो, इस सभी textures हमने अपलाई कर दिये हैं, देखे कितना खुबसूरत यह नजर आ रहा है, तो इसे आप भी बना सकते हो, अगर आप इसमें अच्छे से वीडियो देखकर practice करो, तो आप भी यह easily बना सकते हो, देखे कितनी details में हमने इसे बनाया है, तो यह हमारा final view है, इसे हम perspective view में भी देख सकते हैं, तो इसे right click करेंगे, perspective, और perspective में देखिए इसे, बना सकते हैं, आप टो अगर 11 जाप नहाँ नहाँ, क्यूंछ, एसकते हैं, क्यों जादिएए बना 분들은 MikT-D कर education सक्ते हैं, उन हैं बनाया करेंगे, चदोंकर झाहते हैं,